प्रसका दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, BPSC 67th की एक्जाम डेट आ चुकी है, अगस्त के अंतिम सब्ता में एक्जाम होगा, जनरली BPSC में एक साल तक के करेंट अफेर पूछे जाते हैं अगर एक्जाम डेट ना हुआ हो तो, इसी को ध्यान में रखते हुए, मै और तीस से पैंतिस सवार के आते हैं, आपसे एक भी नहीं चूट है, दोस्तों, मैं सब्टिमबर दोहजार इकी से एक करेंट अट एगर इसे चूरत पार कर लेंगे, जो एक साल से किसी भी ऒाएँखे में प्टिमारो पहले में सारे अँरन चान बन्जागे, ऐथा को कि श फोड़ा नहीं है तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं हमारी जो सिप्टंबर माहा की करेंट अफेर हैं उनको सबसे पहले देख लेते हैं हमारी नेशनल नियूज में जो पहली करेंट अफेर की नियूज है दोस्तों वह यह है कि पस्चिम बंगाल में बिधान परिशत के कर देंगे तो बिवान दाफास्टबक भीष्ट की अनिमधित है कि लेकिन बिहार में अंधर परिशत पयोद्गाना भी एक छैन जो नंगाल में ब्यान परिशतों हो जाता है विदानर सोगी लेकिन अंतिकिन इस्थिजिश बंगाल में पहले विदान से लिकीं 1969 1969 में इसको खतम कर दिया गया अब दुबारा से विधान परश्चत के गठन का प्रस्ता विधान सवा में लाया गया है पस्चि मंगाल में गठित होते ही साथ राज्यों में विधान परश्चत हो जाएगी कहां कहां है अभी यूपी में बिहार में आंदर परदेश में महार जागे का प्रस्तित लगदाकि हाइग कोड अब इसका नया नाम क्या फिर से चेंज गर दिया गया है जम्मू कश्मीर एवश्चत हाइग कोड इसमें से हटाग दिया गया है अब भारत में टूटल हाइग की जुसंख्या है दू वह 25 बना है वह आंद्र प्रदेश में 2019 मे बना हुआ है अगली इंफरमेशन इंफरमेशन है रास्टी होमोपेफिक आयोग का घठन ये किस वजा जाए गया है देखते हैं अगली नियूज युनिस्को की विस्विरासद सुची अब जुलाई 2021 में भारत के दो जो इस्थल है एक काक्ती रुद्देश्वर मंदिर और दूसरा धोला वीरा इनको विनुस्को की विस्विरासद सुची में शामिल किया गया है दिटेल में दे ब्लवासर की सर्ट से गुजराथ के कछ्षिर्श्वरिष्टिक में और इसके सामिल होते हैं फुर्च नमर का मतब चौति ऐसी सूची होगा टोनों को सामिल करते हैं भारत के कि तो टोटल मिलाके 40 भारती इस्थल जो है वो उनस्के की वर्ड लिस्ट में सामिल हो जाएंगे इन दोनों को शामिल करने के बार 40 इस्थल हो गए है बारत के अब देखते हैं अगली इंफॉर्मिशन जाजियो गांधी खेल दत्म पुरसकार इस पुरसकार का नाम चेंज करके और अब क्या हुआ है राजी गांधी खेल दत्म पुरसकार कर दिया और ये खेल के चेत में भारत का सब्सकार है अगली इंफॉर्मिशन देखते हैं पेगासस इसको विक्सित किसने किया है दोस्तों इसको इसको इज्राइल की साईवे सुरच्छा कमपनी है इसने विक्सि जो आपकी smart phone से कोई hacker उसके microphone, camera, audio, text message, email, internet, इत्यास और location तक को तक की जानकारी आपकी हासिल कर सकता है लेकिन इसने ये कहा है NSO group ने कि हमने जो ये बनाया है Pregasas Spyware ये हमकी होल सरकारी मानिता प्राप एजनसी हैं उनको बेचेंगे और हमारा जो इसका उद्देश से बनाने का आतंकवाद के विरुद लड़ना है इसके खिलाप लड़ना है इसका उद्देश जो बनाने का है Pregasas Spyware का तो मेन आपको याद रखना है कहां की है इसके द्वारा ये प्रिगास स्पाइवेर बनाया गया है इसमें कंट्रोवर्सी क्या होगी दोस्तों न्यूज संगठन जो बहुत सारे हैं उन्होंने एक लिस्ट बनाई जिसमें 50,000 से अधिक फोन नंबर है जो इसका प्रिगास स नंबर जो प्राप्त हुए भारत अजरबेजान बहरीन कजाकिस्तान इन सब देशों के प्राप्त हुए है तो इसी को लोग के सुप्रीम कोट में याच्चिका दायर हुई और कहा गया कि इस मामले के लिए मतलब की करवाई की जाए लेकिन भारत सरकार ने भी कुछ बहु के लिए बनाया गया यह उसका कहना है ठीक है अगली इंफर्मेशन आइटी एक 66 एका दुरुपयोग यह हो मिनिस्ट्रे ने एक सरकुला जारी किया और कहा कि जो राज है और यूटी है वो आईटी एक 66 एका दुरुपयोग अभी भी वहाँ पर हो रहा है तो इसके लिए लोने कहा है कि इसके तहट जो दर्ज मामने उनको तुरंत वापस यूटी और राज तुरंत वापस लें अभी इस आईटी एक के बारे में देख लेते हैं दोस्तों यह आईटी एक जो 2000 में पारित हुआ इसके था कंप्यूटर या किसी अंसंचार करण के माध्यन से अक्र सिंगल बनां भारत संग मामने में इसको रद्द कर दिया गया लेकिन अभी देखा गया जो कि कुछ राज और यूटी इसका दुर्पयोग कर रहे हैं तभी हो मिनिस्ट्री ने एक सर्कूलर जारी गया कि इसके ताहट जो दर्ज मामने उनको वापस लिया जाए तो आइट सिंगल बनां भारत संग मामने में आगे देखते हैं अगला जो हमारा निपुड भारत में निपुड का फुल फॉर्म क्या है नेशनल इनिशेटिव फॉर प्रोफियंसी इन रीडिंग रीडिंग विट अंडर्स्टेंडिंग एन नुमरेसी यह पांच जुलाई को है इनमें गणित की और जो समझने की संख्या है या कल्कुलेशन की शम्ता उनको विक्सित करना है इससे लग्ष क्या है कि 2627 तक देश का प्रतेग बच्चा ग्रेड 3 के समाप्त होने तक मूल भूस साच्छता और संख्या गणना आवस्ते क्रूप से यह सीख सके इससे क्य है और गणना करने की शम्ता है वो भीख्सित हो रही यह नहीं हो रही है मूल उद्देश इसका निपुल भारत मिशन का यह है अगली जो योजना है इस्समाई लोजना यह किसके द्वारा जारी की गई दोस्तों यह समाजिक न्याएव अधिकारता मंत्राल है द्वारा जा कि उनकी जरूरतों को पूरा किया जाए गया उनकी जरूरतों को पूरा करना है कि देखते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन दा हंगर होट इस्पॉर्ट रिपोर्ट एक इसके द्वारा जारी की गई यह 30 जुलाई 2021 को एफे ओ यून का एफे ओ संग्टन और डबलू एफपी मतलब यूएन फूड एंड अग्री कल्चर ओर्गनाईजेशन यूएन मतलब संयुक्त राष्ट खाद यूम क्रिसी संग्टन और डबलू एफपी मतलब वर्ड फूड प्रोग्राम मतलब विश्व खाद संग्टन इन दोनों के दौरा यह जारी किया इसमें यह कहा गया मैं दोप से कि कुल तेज देश ऐसे हैं जहां खाद असुरच्छा में गिरावट आ रही है मतलब कि वहां पर जो खाद सुरच्छा हो थी वह अब धीरे-धीरे कम हो रही है उसके इस सिते में गिरावट आ रही है अगली जो इंफॉर्मेशन वह देखते हैं ग्लोबल साइबर सेक्यूर्टी इंडेक्स 2020 यह किसके दौरा जारी किया गया यह आईटी यू लेकिन आपको याद यही रखना है कि भारत की रैंकिंग ग्लोबल साइबर सेक्यूर्टी इंडेक्स 2020 में कितनी है तो यह तेंथ नंबर है चीन और पाकिस्तान हम साइबर सेक्यूर्टी के मामले में बहतर है देखते हैं अगली हमारी नियों जो 55 चैलेंज चौदा जॉलाई को यूरूपी आयोग ने जलवाईव और उर्जा परस्ताहों का पेकेज जारी किया इसी पेकेज को 2030 तक EU क्या करेंगा यूरूपी आयोग के लच्छ को प्राप्त करेगा यह कहां से तुलना कर गार्ट के इस तर्फ जो उनका जीएजी का इमिशन था जो ग्रीन हाउस गैस का इमिशन था वह दोजाइज तुलना में दोजाइज तक यह 55% की कमी लाएगा और अर्थात दोजार पैंतिस तक पंजी की सभी जो नई का रहे हैं सुने उस्साजन वाली हो जाएंगे दुनिया के पहले कारबन सीमा कर की योजना किसने की है यह यू के द्वारा की गई यह यू की द्वारा की यह कारबन टेक्स लगाएंगे आने जाने पर इनका एक्टार के और के 2030 तक नविकर्णी शोतर से उर्जा का 40 परसें उत्पादन का इन्होंने लच्छ रखका है तो यह यूरूपी यूनियन का 55 चैलेंग पैकेज है इसको अगला औस ऐसा अध्यच बनने का कब राप्त होगा दिसंबद 2022 में प्राप्त होगा तो अगस्त तो 2021 में भारत अध्य प्रत्ने दिकों है तो यह यूरू मूर्ति है यूनियन भारत के इस्थाई प्रत्ने दिए कि देखते हैं अगली इंफर्मेशन चीनी कम्यूनिस्ट पार्टी की स्थापना के सवर्स पूरे हुए तब हुए एक जुलाइट 2021 को इसके सवर्स पूरे हो गए इसको इस्थापना जो चेन दुश्यू बली जहजाओ द्वारा 1921 में की गई है तो सवर्स किस पार्टी के पूरे हुए अगली इंफर्मेशन अंत्र चुडान कंपनी वर्जिन गयलेक्टिक वा ब्लू और इन इनके द्वारा जो स्पेस का टूरिजम है वो बढ़ाने के लिए प्रियास किया जाता है और फिर इसी कड़ी में क्या किया है कि 11 जुलाई को यह जो दो कंपनिया है इस सिर्शाबानला भी थी आंधर प्रदेश की है इस वर्जिन गयलेक्टिक में भारती मूल की थर्ड मतलब की महिला है जो स्पेस में गई इसके पहले भारत की महिला आ जा चुकी है कलतना चाहुला और सुनीता बिलियंस भारती मूल की यूसे की नाग दिखें तो भारत में जन्वी नागरिक है यह से बान्दा दूसरी इस पहले कलतना चाहुला दूसरी लेकिन तोड भारती महिलाओं के अगर बात करें तो बारती मूल की तो कलतना चाहुला स्थैज्वा webs SSD नहीं गर सामिल है जो ब्लू और जन 20 झौनाय को यह 106 किल ISS dur की उसमें जेंुपर और भ यह भी इन्ट करें जब भरी गए तो उसमें यह भी थे अगली इंफॉर्मेशन ग्रीश मकालीर ओलम्पिक दो जार बीस जो चुछ जुनाइटिसवा ओलम्पिक तोकियो में हुआ आप देखते हैं अग्रेंट फर्मिशन क्या है शेर बहादूर देउबा यह पाच्चवी बार नेपाल के पीएम बने आये यहां के राश्टपति के विद्या देवी भंडारी हैं देखते दोस्तों अगली जो हमारी information है एक उन में से रिल्टर इंफोर्मेशन है ग्लोबल स्टार्टप एको सिस्टम इंडेक्स में से रखंट होकbling को ड्यक्राइब कोले करने होना मातरा गुलबाता और वहां की वहां मामले में वह सहर को रंकिंग प्राप्त हुई जो पहला सहर वो सेंट फ्रांसिस को है भारत की रंक 20 प्राप्त हुई बाद की रेंग ग्लोबल स्टार्टप इको सिस्टम इंडेक्स में कौन सी है भी सब्सक्राइब भारत के 43 सहर टॉप 1000 जो सहर है इस स्टार्टप के लिए उसमें भारत के 43 सहर को सामिल किया गया तेंथ नंबर कौन सा है बंगलोग और 14 नूडेल लिगा अगली इंफ्रमेशन तिलंगाना सहकारी बैंक को नाबाट पुरसकार मिला तो इसमें किसको कौन सा पुरसकार मिला द प्रात्मिक्ता चेत कर सकेंगे एक उद्दम पंजी करन पूंटल भी बनाया गया है जहां पर यह सारी जणकारी और अपना करन करा सकेंगे जो परिभासा है नहीं उसमें क्या किया है बिनिर्मार्ण और सेवा चेत के अंतर जो होता था पहले उसको अब समाप्त कर दिया ग को बोला जाएगा मद्यमुद्व कि को बोला घाएगा जिसका 20 करुण तक का निभेश औस closely टायों तक करोण तक स्ञुस्जर का वह क्रतो है तो उसको क्य बोला जाएगा उसको मद्यमुद्व दूआ अगली information देश का पहला अनाज ATM ये नॉर्मल ATM की तरह ही काम करेगा इस कहां खोला गया है इनाज ATM गुरुग्राम फरुख नगर में गुडगाउं में खोला गया है ये क्या काम करता है ये 57 मिनट में 70 कजी अनाज ये निकाल देता है गेहूं चावल बाजरा इससे निकलेंगे 57 अब इसको बित्रमंताले के आंतरगत ला दिया गया है तो अब श्केणिंगे नया विवाग शामिल कर दिया गया साजवनिक उद्दम विभाग जो पहले भारी मिनिश्टिक हन्तरगत था अब बित्ताले के अंतरगत अब सेवा और निवीश यह निविश ये संपत्ति प् प्रदान मंत्री मात्र बंदना योजना यह किसके लिए जारी कि गई जो गरभवती वा शिश्वों को इस्तंफान कराने वाली महिलाएं है उन्नीस वस्ति उम्र की उनके लिए जारी कि इसके इनको 5000 तक की सहायता दी जाएगी तीन किस्तों में तोटल पूरी तरीके से केंद प्राइजीत योजना इसमें सेंटर लुष्ट गृणने किस तरीकी है यह कि अगली इंफरमेशन फॉर्चून ग्लोबल पांसो जो फाइब अडे जारी की गई दोजारी की लिए इसमें जो सबसेट टॉफ की कमपनिया पांसो होती हैं उनकी जारी की जाती है तो इसमें मै वो फर्स्ट कौन सी है वालमार्ट यूए से की सेकेंड नमबर इस्टेट गिर्ट चाइना की भारत की जो साथ कंपणिया इसमें सामिल है वो कौन-कौन सी है जे लाइन्स इंडियन ओयल लिंटेड ओएंजी सी यह साथ कंपणिया बारत की फॉर्चिंग ग्लोबल 500 में सामिल है इरुपी क्या है दोस्तों यह नगद रहित वा संपर्क रहित डिजिटल पेमेंट सॉलूशन है जो संपर्क रहित है और यह क्या है किसके दौरा जारी किया तो सेप्टेंबर माह की जो इंपोर्टन नियुक सब्सक्राइब को दिल्ली के कमेशनर नए बने है राकेश स्थाना है की नए पीम एरियल हेंरी निधन देख लेते हैं स्टीवन वेंवर्ग यह कौन थे यह का भॉक्तिक वादी थे इनका निधन हो गया दानिश दिकी यह पत्रगार थे इनका इनकी अफगानिस्तान में कि आपको यह देखते ही यह पता चल जाएक कि किसकी बुक है तो माइफ लाइफ इसमा के देख लेते हैं अज सास के लिए हमबोड रिसर्च और किसको प्रदान किया गया यह को प्रदान किया गया गोल्ड में परियावर्ण पुरसकार जिसको ग्रीन नोबल भी कहा जाता ह छह परियावन विद्यो को पदान किया गया तो गौल्ड मैन परियावन पुरसकाar को मतब दीन नोग वेल किसे कहा जाता है x विविद इसमा करें घटना हों कुंसी है बारत नुद गळण भ्णार्त रूस के बीच में के बीचने यो यह सुंद ने रूच में होता है लेकिन नौ सेना के बीच में होता है यह बाल्टिक सागर में हुआ इसकी थेम क्या थे connecting minds creating the future तो एक्सपोर 2020 यह कहां हुआ यूए में हुआ United Arab Emirates में हुआ अरब अमिरात में हुआ यह इसकी थेम क्या थे connecting मैंस creating the future इवी एक्सपो कहां हुआ दिल्ली में ओटो एक्सपो कहां हुआ ग्रेटर नोड़ा में होना था लेकिन कैंसे लोग है कोविट की का खेल खेल की देख लेते हैं कौन-कौन से खेल इंपोर्टेंस महीने रहें तो सब्सक्राइब कोपा अमेरिका कप यह कहां हुआ ब्राजील में हुआ जीता कौन अर्जंटीना ब्राजीन से हार गया कि नंबर एक खिलाडी से कौन से रहे लिओनल मेशी रहे सोला हुआ यूरो कप की विजयता कौन है इटली है विंबल्डन 2021 जो लंदन में हुआ इसमें पुरुस वर्ग के विजयता कौन थे नुवाग जोकोविच उब विजयता मारे करके हैं यह इटली गया है महिला वर्ग में जो बिजयता विमल्डन 2021 की रही वो इसले बाटी यूएसे की इसले बाटी रही और उब विजयता कौन था कैरोलीना बिलिंसका चिक गनदाज की पुरुस वर्ग में नुवाग जोकोविच विजयता रहे सर्विया के विजयता मतलब फाइनल भी इन से आ रहे मारे यो यह इटली के हैं मीरा बाई चानू ओलंपिक में पहला पदक किस ने जीता भारत के मीरा बाई चानू ने किस चीज़ में जीता रज़त भारुत तोल किस ने को और फास्ट चेंज करके किया गया अब किया यह स्टर्स थे उनकी थीम क्या विजह कौन से इसकी पता दूँगा दूस्तों अप लोगो बार जुलाई को मलाला दीवस मनाया गया चॉस्सा तेम क्या ती महामारी के बाद यूए और कष्टल की उनर कलपना 28 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया गया है दोस्तों 20 हेपाटाइटिस दिवस मनाया गया है इसका जो थीम थी हेपाटाइटिस इंतजार नहीं कर सकता इसकी थीम थी 29 जुलाई को 20 बाग दिवस मनाया गया है और इसकी थीम क्या थी उनका अस्तित तो हमारे हाथों में तो यह बाद दोस्तों हमने पीछले वीडियो में सिप्टेंबर महीने की जिसी उसको इस वीडियो में हम जो उक्टूबर महीने की 모양 जो इंकी नोए उन्म को देह लेते हैं उस साल हम 75 वी जो हमारी आजादी का वर्स है वो मना रहे हैं और इसको हम आजादी के अमरित महुसों के रूप में मना रहे हैं इसमें पहली बात मुख्य बात थी उसमें ये कहा गया है कि 14 अगस्त को हम प्रते दिन हर 14 अगस्त को विभाजन विभीशकाद इसमिति दिवस मनाएंगे इस दिन हमारा भी भाजन हुआ था तो इस दिन को हम विभाजन प्रते दिवस के रूप में मनाएंगे 14 अगस्त को इसमें कहा गया कि सीग रही इंफ्राइस्ट्रेक्चर के लिए एक राष्ट्य मास्टर प्लान तयार होगा गति शक्ति इसके माद्यम से जो सो लाग करोन की योजना है ये और इसके माद्यम से लाकों मतलब लाकों यह हमारा सपना है ऐसा हम चाहते हैं कि छोटे किसान है वो देश किसान बने इसके लिए कि मतलब इसी को ध्यान में लगते हुए किसान का सब्सक्राइब उनके लिए बहुत सारी योजनाय चला जा रही है यह भी कहा गया कि 80% जो अधिक ऐसे किसान है जिनके पास दो सब्सक्राइब कर दोच कि लिए इसमींग और और शॉक्त करवाया है और को गयगी कहीई कि कराएंगे जल्वाई परिवर्थन की बिसे में क्या बोला कि जल्वाई परिवर्थन में कहा कि समुत का जलिस्तर बढ़दा सब लोगं का जीवन प्रभावित हो रहा लेकिन अभी भी हम लोग पेडिस जो जल्वाई समझता हुआ है हमने उसको बहुत अच्छे से पालन किया बलकि जो मारा टर्गेट उससे ज्यादा विम्ने ने भाया है यह सब बातें दोस्तों की गई प्रेशिडेंट और प्राइमिनिस्टर के भासट की में बाते थी एक बात जो एक इंपोर्टन फेक्टिस में क्या है कि मैक्सिमम बार लाल किरे से जंडा किस प्रेशिडेंट धंट प्रेशे ने फैराया है तो तो सबसे ज्यादा ज़ुणा फैराय है 17 वार जवाहा नहरू ने फैराया है उसके बाद इंद्रा गांधी ने फैराया सोला वार ये तो कॉंग्रींट कांग्रेसी प्राइमिनिस्टर है है जो इन्होंने मतलब की तो हुए लेकिन लागे से जंडा नहीं पहरा है तो यह हमारी पहली करेंट आगे बढ़ते हैं भारत के सब्सक्राइब करेंगे तो उसी में अब गुजरात के दो एक थोल जील एक बांधवाना जील इन दोनों को सामिल किया गया हर्याणा के दो इस्थल एक सुल्टानपूर नेशनल पार्ट और भिंडवास वाइड लाइफ सेंचुरी इन दोनों को सामिल किया तो चार नए छित सामिल किया गए दो गुजरात के दो हर्याणा के थोल जील बांधवाना और हर्याणा के दो को सुल्टानपूर नेशनल पार और भिंडवास वाइड लाइफ सेंचुरी इन चार को सामिल किया गया अब भारत के जो मतलब की टोटल इस्थल तोटल जो आद्भूमी छेत हैं जो रामसर में सामिल हो चुके हैं कितने हैं 46 और वर्ड में कितने रामसर इस्थल हो चुके हैं टोटल 2400 अगली इंफ़र्मेशन देखते हैं एके 103 राइफल्स खरीदने के लिए रूस के साथ भारत कर समझावता हुआ यह जो राइफल्स खरीदी जाएंगी एके 103 यह जो हमारी पुरानी राइफल्स इंसास इंडियन इसमाल आर्म सिस्टम इनका इस्थान लेंगे और यह जो समझावता हुआ है यह रच्छा मंत इसमाल आर्म सिस्टम इनका इस्थान यह लेंगी आगे देखते हैं नई स्क्रेप पॉलिसी स्क्रेप मैं नई स्क्रेप नीती की गोष्णा की गई इसमें यह का आगया जो फिट्नेस टेस्ट पर खरे ना उतनने वाले जो मूटर वहान है उनका पंजी करना वो निरस्त कर पड़ेगा इसमें इसमें कहां कि जो सबीसे वहान को पंदरा वर्स सभी सरकारी वहां को पंदरा वर्स मतलब पंद्रा वर्स के बाद जो सरकारी वहान है और वाड़ी जी को वहान है वह 15 वर्स के बाद नई स्क्रैप निटी के अंतरगत इसक्रैप में चले जाएंगे मतलब कि उनका पंजी करना फिटनेस चस्ट कराना होगा अगर वह पास वह तो दुबारा चलेंगे अगर नहीं वह इसके लिए 20 वस्का समय दिया गया है यहां के इसके संसाधन बनाएंगे उसके तहत्य हमारा अकिया गया है है इसमें होगा इससे 100 करोन का निवेश और 35,000 आउसरों का सेजन की आशा है सब्सक्राइगा आगली इंफ्सक्रैइच्ट है कि एक जुलाइं 2022 से सिंगल ईूज्ज प्लास्टिक मैं ऑस्तिक है जिनका इस्तिमाद पूरी तरीके से बंद कर दी जाएगा इसके निय। जो मंत्राला है के द्वारा प्लास्टिक वेस्ट मैनेज्मेंट मैनेज्मेंट अमेंडमेंट रूल 2021 जारी किया गया और इसके तहत कहा लिया कि इस तरीके के जो प्लास्टिक होते हैं इनको बेंट कर दिया जाएगा इसमें यह कहा गया कि 30 सितंबर 2021 के पश्चाथ जो प्लास्टिक हैं और 31 समब 2022 के पश्चाथ 120 माइक्रों या उससे अधिक मोटाई वाले प्लास्टिक का इस्तमाल किया जाएगा मतलब जो इसमें जो हल बेर तो पौलोल मतलब होती ही नहीं है तक केवल पहले जो खवर्ही के पासी जदी जो ऑ बबीशियों में सामिल कर सकती श मेंकर्द्ध करती है लेकें यह कहा गया higher अगले इंफॉर्मिशन देखते हैं बुजर्गों के जीवन इस तर के आकलन के लिए बिभिन मानकों के आधार पर जीवन का गुडवत्ता सुचकांक जारी किया गया इंस्टिटूट फॉर इसके आधार पर जीवन का गुडवत्ता सुचकांक जारी किया गया बुजुर्गों के लिए तो इसमें यह क्या गया मैक्सिम बुजुर्ग अबादी वाले राजिकों कोन से हैं जो 50 लाग प्लस अबादी कहां पे है बुजुर्गों की तो पहला इस्तान जाजिस्तन का है दूसरा महाराष्ट का है और पुरोत्तर में नौथ हिस्ट में पहला इस्तान में जोरम का है यूटी में चंडी गड़ता है अगली इंफॉर्मेशन चावल पोशन समवर्धन योजना 15 अगस 2021 को महिलाओं और बच्चों में कुपोशन के इस्तर को देखते हुए सरकारी योजना के ताथ पोशन समवर्धित चावल बित्रित किया जाने की घोषना की इसमें यह कहा गया 15 अगस 2021 को महिलाओं और बच्चों में पोशन के इस्तर को देखते हुए जो हमारे सरकारी योजना चल देए हैं चाहे पीडियस को ले लिए चाहे अब उनके ताथ चावल दिया जाता था अब उसकी जगह पर 45 राइस का क्या मतलब है एक तो देखें इसका क्या मतलब यह हां सब समझ में आ जाएगा कि आप जो 45 राइस होगा इसमें एक तो एनेमिया हमारे देश में क्या है कि इंद्री खाद मनता लेगा हम साथ देश में हर दूसरी महिला इनेमिया से पीडित है और हर तीसरा बच्चा नाटे बंद का सिकार है इससे तरह जो हमारा बैस्विक भूख मरीज सुचकान 2020 में भारत की जो रैंकिंग है 94 स्थान जो बहुत गंभी सेर्णी में रखा गया है तो इसी को देखती हुए यह का गया कि मतलब की सो कैसे दूर किया सकता है तो इसमें इसी के लिए चावल पॉशल संवर्धन योजना चलाएगी जिससे क्या होगा जो जो लोगों को दिया जाता था चावल अब उसकी जगा पे 45 किया की फाइड सदिया जाएगा जिससे जो मतलब की कुपो पॉशल संobenदिय उससे दूर था तो उसकी भी कमी इससे दूर होगी ठीक है अगली इंफर्मिशन देखते हैं राज्य पाल की कैदियों की छमादान के सकते हैं इसमें क्या कहा सुप्रीम कोट का एक नए डिसीजिन आया तीन अगस्त को सुप्रीम कोट की प्यूट ने कहा कि राज के राजपाल मौत की सज के बाद ही माफ करता है प्रेसिडेंट होता है जो राश्टपती होता है लेकिन यह सिर्फ अधिकार प्रेसिडेंट को है राज्यों के उनको नहीं था यह भारत 433 एका जो CRPC के दारा है इसके ताहरा राजपाल को यह अधिकार नहीं था कि 14 वश हो जाएंगे ताभी किसी क अधिक को माफ कर सकता है यह सिर्फ प्रेसिडेंट को था कि उसके पहले भी कर सकता है अब सुप्रीम कोट ने कहा कि इसको हटा दिया है कि यह न्यों को प्रभावित नहीं कर सकती इसको ध्यान में रखते हुए सब्सक्राइब करना राज्यपाल भी 14 वरस्ते पहले कि जो मतलब कि कैदी है उनको 14 वरस्ते पहले भी माफ कर सकता है यह लूज है इसमें आर्टिकल 62 जो प्रेसिटेंट है उसको सकती देखता है कि जो कैदी है उनको माफी से संबन दे जैसे बैक्ट गवर्न के बारे में बात की गई हो कि सतर अगलेंइशन के विजएल के पाइम um मौसम संबंदी आपदाओं के कारण पिछले तीन वर्सम जतनी मोते हुई है उनका मतलब की उनके आकड़े जारी किये गए तो उन्हें यह बताया कि तीन वर्समें देश में 6808 मोते हुई है तीन वर्समें सब्सक्राइब इसमें यह कहाग कि तीन वर्समें वर्समें मतलब मतलब वंगाल की खाड़ी उस कंद्री ब्रगहाएं मतलब की और भनपी में उसके बाद के रलमे में हुई है यह कहा गया कि जल मौसन संपंधी आप दाओं से मृत्त्यू सबसे ज़्याद कहा हुई है अगर चक्रवाद की बात करें तो कस्यम गंगाल में अबाड की बात करें तो MP में अगली इंफोर्नेशन PM दक्ष पोर्टल और मुबाइल है दक्ष पोर्टल का क्या मतलब है प्रधान मंत्री दक्ष पोर्टल और कुसलता संपन हित्गराही इसका क्या मतलब है यह PM दक्ष पोर्टल और मुबाइल एप्लिकेशन जारी किया गया है यह किसके द्वारा जारी किया गया है यह समाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्राले द्वाला जारी इसमें कहा क्या गया है इसके माद्यम से जो सफाई करमचारी के रिए कोशल विकार से संबंदित सभी जानकारियां जो है वह एक ही स्थान पर उपलब्द कराएं जाएंगी यह पीम दक्ष पोटल मुवाइल किस 13 से 19 अगस्त 2021 तक आजादी का अमरित महुस्तों के एक हिस्ते गरूप में जो दिन दयाल उपाद्या ग्रामीड कोशल योजना कारिक्रम है इसके तहट देजवर में 1183 संगठन सीवरों को आयोजन किया गया है तो हमको यह देखना है कि यह योजना कब चालू की गई यह 2014 म मिनिस्ट्री और रूरल डवलप्मेंट को द्वारा जारी की गई उन्हीं के द्वार अभीत्र प्रूति और राश्ट भर में चलती है उद्देश क्या है ग्रामीड युगाओं को उनके मन्चाहर रोजगार देलाना और को साथ उनको प्रसिच्चित करना है अब देख ले सब्सक्राइब करें तो उसके बाद हुआ कि तालीबान है इससे पहले भी तालीबान का वहां पर शासन रहे चुका है तो जो बड़े बड़े देश थे उनके जो दूतावास बंद कर दिये उसके बाद भारत ने अपने नाग्रिकों के लिए क्या किया आप्रेशन देवी सकती चलाया गया अब देख लेते भारत सरकार की जो योजना कुछ मतलब कि भारत ने बहुत ज्यादा अफगानिस्ता हम दखना चाहते हैं भारत ने हमारे यहां पर भूजार डिवलप्मेंट किया है वह क्या क्या हो देख लेते हैं बारत अफगानिस्तान में तीन बिलियन डॉलर से ज्यादा खर्च कर चुका है जिन में सब कुछ भारत ने बनाया है वहां सलमा बंद है इसको मैतरी बंद ब में भारत बनाया गया है वहां की संसत का निर्माण भारत ने किया है नौकरोण की लागत से काबूल इस्टोर पैलेस का नभी करण किया है जरांग डेला राम मादाजमार गई यह अफगानिस्तान इदन के सीमा बना है दो 18 किलोमेटर का इसको हमारा बियारो है बॉर्डर प्रत्नी दित्तो ने किया अब भारत का प्रत्नी दित्तो आइस त्याज कुमार है पार्दृत की राज़ सिंग इन्होंने भारत का प्रदेर रत दो और यह हैं विदेश राज़ मंत परक्रतेट च्राइब लाइब कि देखते हैं जलवाई परवेत्तन के संबंध में आई पीची सी इंटर गूर्मेंट पैनल औन ख्लाइमेट चेंज यह क्या है इंटर गूर्मेंटल पैनल और फ़्राइब्स की ताजा जो रिबॉर्ट है उसमें भारी खत्रों के चिताउं तो देखें यह अगस्त दोहजारी कि इसमें यह कहा गया कि जो अनेक बहुत सारे परिवर्टान हो रहे हैं जो आने वाल समय उसमें बहुत ज्यादा खत्रे बढ़ सकते हैं इसमें यह बताया गया कि तापमान में ब्रिद्धी इंसानों की गतिविद्धियों के चलते हुई ह इसमें हुआ कि दोहजार वर्स में तापमान उतना नहीं बढ़ा जितना पचास वर्सों में बढ़ गया है जिसमें दोहजार उन्नीस में स्यूटू का सरवाधिक उस्साजन रहा है इसमें और क्या कहा गया है पेजी समझोते के अनुसा सदी के अंत तक 1.5 डिग्री से ता जिपोर्ट के अनुसार 4.4 डिग्री सिल्सियस तक ब्रिद्धी हो जाएगी हमारा टार्गेट था 1.5 का लेकिं ब्रिद्धी इतनी होगी और लोगों को भयाना गर्मी जहलने पड़ेगी और फिर क्या होगा बैस्विक तापमों को इस तिर होने में 20 से 30 सुबस लग सकते ह और पर शूर्वाय पर्वत्न से ग्लोबल वार्मी की और वह सारे खत्रे का सामना होतों सकता है जैसे क्या हो twenty देखते हैं और फिलीव टेंग ऑठ टा埃स्चंड के विरे concert के सामना खाली सकता है बने तो इसमाईल सागभरी याकूब जो भी तक गौर्वेंट थी मुहिद्दीन यासीन की इन में यह प्रधान मंत्री थे लेकिन अब यह प्रधान मंत्री बन गया है विकास वियुक्त सुचकान के 2020 कि कि इस धूरा जारी किए जाता है यह दौरा जारी किया गया तंदर सचेजरभांब सब्सक्राइब करने कि इसका सच्छा रोजगार स्वास्ट समानता और समयवेसी संती शुरच्छा यह सचीजे इनका आधार मनाया जाता और इस आधार पे 0.00 से एक तक की बीच में स्कोर दिया जाता है और उसके आधार पर रेंकिंग तयार की जाती है तो इस रेंकिंग में जो अगला जो इंडेक्स है हमारा वो क्या है ग्लोबल ट्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2020 किसके द्वारा जारी जारी जाता है राष्ट मंदल सचिवाले द्वारा भारत का इस्थान 122 पहला इस्थान सिंगापुर का अगला जो इंडेक्स है हमारा वो क्या है ग्लोबल ट्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2020 किसके द्वारा जारी किया जाता है एक ट्रिप्टो विसलेशल प्रिट्फॉर्म है चैनल इस इस इसको द्वारा जारी किया जाता है जो बीस दिस दूखवा इसने इसके द्वार सबसे सुरच लाएं करें दूब है राएं कि चाहीं सब्सेßन हो यह उनिट इसके द्रॉछ पहला इस्थान था वो कोपेन हेगन का है को पहला इस्थान यह दुन्या को सबसे सुरचित सार है उसके बाए टोरंटो फिस इंगा पुरे लेकिन आपको यह आदक नहीं पहला इस्थान किसका को पेन हें एक दिल्ली है एक मुंबई है कि दिल्ली का इस्थान कितना है 48 और 50 नंबर मुंबई तो आपको यह इंडेक्स इंडेक्स 2020 इसके द्वारा जारी किया जाता है यह यू के द्वारा फोर्स नंबर का है इसका साट सारों की रेंकिंग जारी की पहला सबसे सुरचित था और जो भारत के सहार है वो दिल्ली है मुंबई है अगली देखते हैं इंफोर्मेशन हमारी क्या है पीएम किसान सम्माण ने दी यह जो नवी किस्त है वह मतलब की नवी किसानों को चलिए इस मतलब किस्त क्या किया जाता है कि 6000 की सलाना मदद की जाते है दो दौजात की तीन किस्तों में तो इस योजना को है पहिले एक में gwी 2016 को बलिया यूपी से लांच किया गया था इसमें सकतिया तो 5 क्रोन पर दो पूरो हो गया तो इसमें उसको बढ़ा के आठ करोन का टार्गेट रखे गया 2018 में अब क्या हुआ है इसका सिकंड चालू किया गया यह दस अगस 2020 को पीयम द्वारा यूपी के महुबा से इसको चालू किया गया इसका लच्च का है जो गरीब महिलाएं पहले चल्ण में सामि से लांच हुआ था पांच करोन का टार्गेट था लेकिन 2018 में बढ़ा कि इसको आठ करोन कर दिया गया इसका दूसरा लांच किया गया यूपी के महुबा से दस अगस 2020 को इसमें कहा गया कनेक्शन तो देंगे ही देंगे साथ में भारा हुआ सिलेंडर भी देंगे देखते 200 GbT को पायर कर दिया है कि समय हमारा जो देखे कि हमारे पूरा अफ्रे उपर नेची को ऐसे वर्ल प्रफिश के बाद रिनेवल एनर्जी से उसके बहुत हैं उसके बाद गैस ने उसके बाद अगली इंफरमेशन आंद मोबाइल लेब इसके द्वारा जारी कि अपने अजन्टों को या मतदस्तों के लिए चारी किए प्रमाडी करन का उपयोग करते हुए प्रक्रिया पर निर्मित डिजिटल एप्लिकेशन एजन्टों या मतदस्तों के लिए यह क्या करेंगे इनके लिए यह जब लोगों को बीमा देते हैं तो उनके लिए लांच किया गया कि इससे वह आधार आधारित इप्रमाडी कर लें तो ज्यादा पेपर वर्क ना करना पड़ें तो यह पेपर वर्क लेस है स्टार्टप के उत्पादों को बढ़ावाद बढ़ाने और उनके बढ़ाने के लिए शुराचित निवेश के लिए अन्कूल मंच तयार करना इसका उद्देश सम्रिद्यूजना का भारत में पहले बात तो इको सिस्टम मजबूत करना उनके जो उत्पादों को से किया जाएगा तो सम्रिद्यूजना किसी से रिलेटेट है स्टार्टप एको सिस्टम को बढ़ावा देने से रिलेटेट है मिनिस्ट्री और इलेक्टरन के टेली कम्यूनिकेशन द्वारा यह जड़ी की इस माह की इंपोर्टेंट नियुक्तिया है उसको देख लिए रिखा सर्मा केंदी ग्राय सचुकों ने अजय कुमार बल्ला कैबने सेक्रेटरी राजी गवाबा इनको दो वर्सका विस्ता दिया गया इसी के जो सुप्रीम कूर्ट के नियादीस है यह नव नए नवी रमन्ना है अब टोटल जो नियादीस की संख्या हो गए वह तैस हो असोग चक्र किसको दिया गया जे अनके मतलब जम्मु कस्मीर के पुलिस के एसाई बाबु राम्पू मर्णों परांत असोग चक्र दिया गया कीती चक्र किसको प्रतान किया गया यह जे अनके मतलब जम्मु कस्मीर के पुलिस कांस्टेबल अलताफ हुसेन भट थे मर्णो मापी काजी ये पहली के गार्टफादर कहे जाते हैं इनका निदन हो गया निर्ण हो गया काजन की भारतों कज्याकिस्तान ये बहुरत मतलब की का होता है ता हराट तो यह उपड़ावा देनाints मिलू फ्रीडम ओपरेयशन के बियांग जनों के 그 गड़े दल ने विस्वके सरवादी कुछाई पर इस्तित यो दिस्तल जो स्याची ने उस पर चड़ाई का एक अभ्यान सुरू किया गया तो जो दिब्व्यांकों द्वारा सबसे उचा स्थान है भी सुखा उस पर चड़ाई का एक मतब अभ्यान है इसको ब्लू फ्रीडम कहा गया मालाबार 2021 मालाबा किसानों के लिए एक युजन है राश्ट्री खाद यह पोश्ण अभियान यह की इंद्री किसे मंत्रे ने इस फब्लू इसका अब्यान कि सब्सुन करना इछ इस अब ही इस नहीं और उंको खेती से जोड़ना और महेंगी फसलों को तरफ इनको आकरशित करना इस महीने के स्टार गेजिंग दा प्लेयर इन माई लाइप यह किसकी बुख है यह किसकी बुख है इसकी इंडिया सेवन यह और मोदी गवर्मेंट इसकी बुख है के जे इलफांस इनकी बुख है मैक्स ऐसे आवाड देख लेते हैं 31 जिसंबर 2021 को मनीला में भी बित्रित किया नॉम्बर इनको दिया गया इस्टीवन मुंशी यह कौन है यह अमेरिका के मानवी कार्यों सहायता के चित में काम करने वाले हैं इस्टीवन मुंशी पत्रकारितिया के चित में अगड़ी इंडोनेसिया के संगटाने वाश्राब को महाराष्ट गवर्मन त्वारा पूर जो पीयम है थे राजियो गांदी उनके नाम पर पुरसकार पतान करने कोश लगी इस चेत्र में दिया जाएगा इस सुचना प्रद्द्द की चेत्र में विवन उपलबदियों के लिए दिया जाएगा थे लिए टोकियो ओलंपिक जो क्या है असड्मे करता है यह क्या नई विचार को कुब्षित करो शरवादिक पजलत पदक तक टिप्सने जिता सब्सक्राइब बात कर लेते हैं कि भारत ने अपना सबसे बड़ा दल इस बार भेजा था भारती दल के प्रमुग थे वो कुन थे बिरेंद प्रसाद वैश्च दोजवाहक कुन थे जब आरम वह समय दोगजवाहक थे पूरुस में मैंप्रीट सिंग और मिलाव में समापन के समय इसमें दोजवाहक कौन से बजंग पुनिया नोट एक दिख लेते हैं 349 पदक इस पद्दा के साथ सबसे बड़ा ओलंपिक खेल था है चार नए खेल में सामिल के गए इसकेट बोर्डिंग स्टर्फिंग स्पोर्ट क्लाइमिंग कराटे इन चार खेलों को सामि अब पदक देख लेते हैं भारत की तरफ से पहला प्रफ्दक प्रफ्द किया मीरा बाई चानु ने यह उलंपिक से रिलेटर इंफॉर्मेशन दोखतों जब तक अगला उलंपिक नहीं हो जा ताब तक के लिए इंपोर्टन होती है तो देख लेते हैं पहला पदक जीता है मेरा बाई चानु ने इन्होंने राजात पदक जीता भारत का पदक है इस ओलंपिक में अंद देख लेते हैं नीरत चोपड़ा जो एथलेटिक्स में पदक जीतने देख का पहला सब्सक्राइब ते लेकिन यह पहला सब्सक्राइब फिर्स नंबर फद सब्सक्राइब देखने हैं यहार नबर फिरसकूरफ़ी देख की इन्हों जीता यह उलंपिक में इनका सेकंड पता के इसके पहले भी जीत चुकि पहले बाद इसके पहले जो लॉम्पिक हुआ था उसमें भी जीत सकी है लॉलीन बोर गोहिल इन्हों ने वेट लिफ्टर में विल्टर वेट क्या बोलते हैं उसको में 69 kg में यह कांस पतक जीत कि युलिमा रोजाम है इन्हों यह ज्यादा इंपर्ट नहीं दोस्तों इसको शोड़िए भारत का इस्तान कौन सा था फूटी एट फूटी एट हुआ टोटल भारत ने कितने पतक जीते साथ एक स्टॉण दो रजाट चार कांस पदक तालिकम जो पहला इस्थान था प्रदिवन था इस वाग लिया इस बहीने के इंपोर्टन डेजंगो देख लेते हैं बार अगस्त क्या मिना जाता अंतराश्टी यूवा दिवस इस दिवस की त्रीम क्या थी ट्रांस्फॉरिंग फूर्ट सिस्टम यूथ इनोवेशन फार यूमन एंड लैनेटरी हेल्थ इस बीव बिव स्कानाया जागा धिएरश्ट से 282 एक्रीप मीनकी चैहटी इस सब्सक्राइब करे मदरा दूबолे हे खेहना है अगले वीडियो में कवर करेंगे धन्यवाद। हम अपने प्छले वीडियो में अक्टूबर महीने के जो पन्जाब की बारें है 11 सितंबर को 11 सितंबर 2021 को मुख्यमंत्री जो गुजरात के थे बीजय रुपाणी ने मुख्यमंत्री पर से त्याक पत्र दे लिया था तो फिर उसके बाद वहां पर जो नए सीम बने थे उन वो भुपेंद पटेल बने थे लेकिन हमारे लिए अब जब बीप्यसी के लिए या किसी एक्जाम के लिए जो अब होने वाले हैं उनके लिए कि यतना इंप्रइटून्बर को और 20 सिटंबर को 9 सियम के रुप में चरंजीज चन्नी बने लेकिन अब वहां के जो सियम है वो भगवंतमान आभादमी पार्टी के बन गए हैं तो हमारे लिए कि यह इंपॉटन थे क्य पंजाब में जो वीदान सब्सक्राइब के साथ है और विदान सब्सक्राइब कितनी सटे हैं 117 राजसबाव की सिटे कितनी साथ लोगसबा की सिटे है तेरा इसी तरह गुजराद में 26 लोग सभा की सिट्रें जाद सभा की 11 और विदान सभा की 182 जो गुजराद के इस समय गवर्णर है वो कौन है अचार देवरत से यम भुपेंट पड़े इसी तरह पंजाब के जो गवर्णर है वो कौन है बनवारी दाल पुरोहित और जो स स स्खा मंत्रा दugen विच्विध्यालों इंजिनिंग स सब्सक्राइब गया है इसकि नहीं इनको सबसके तरुट को तीचर लर्निंग डिशोर्स को इन्हों 30 पीस पैसे में इसी तर Инशा इसन प्रोफेशनल सन 협स और इसी तरह जो ग्रेज़ आउटकम है उसको इन्हों ने 20 पासलिठ दिया और जो आउट जुच एक्स्क्ल Study ए उसको इन्हों इसको 10 परसंट विटेज दिया और यौन इसको 10 परसंट विटेज यह तो इस तरह के से इन मानकों का पालन करते हुए श्टय मंत्रा जो भी हमारे संस्थान प्रवंदन इन सब चीज़ों के जो विश्व विद्याले उनकी एक अखिल भारती इस तरह रेंकिंग जारी की गई किस मंत्रा लेकर दोरा सिच्छा मंदिस्टर कौन है धर्मेंट प्रदान उनके दोरा ही जारी की गई तो यह उर्ल जो रेंकिंग थी उनसे सब पहला साथा इसका इसके बार इसके बार सिच्छा लेकिन अगर दिखा जायत था इसका था रिससरच में मत्राज का ओलेज में मिरंडा वस इसी मीनेज्मेंट में आयएम हम्दाबद और लो में ए एनेल यू मेडिकल में एमस दिलिग और रिसर्च में IASC बंगलोरू इनका इस्थान था देखते हैं हमारी अगली इंट फॉर्मेशन MRSAM यह क्या है दोस्तों यह मीडियम रेंज सर्फिस्टु एर मिसाइल है मतलब कि मीडियम रेंज की जमीन से आकास में मार करने वाली मिसाइल है नियूज में क्यों थी इस मिसाइल की पहली फाइटिंग यूनिट वायु सौब दी गई वायु सेनग के हीड को ने दोस्तों RKS Badaoria RKS Badaoria वायु सेनग के चीप मरेंसल है तो यह मिसाइल है medium range surface to air missile इसका निर्माड किसके दोरा किया जाता है इसके निर्मार जो है नीजी और सारवजनिक छेतर की कमपणियों के साथ तालमेल करके DRDO द्वारा और इज्राइल की जो एर स्पेस इंडस्ट्री है उसके सहयोग से किया जाता है तो DRDO द्वारा इसका निर्मार नीजी और सारवजनिक छेतर की कमपणिया है और प्लस इज़ायल की जो Aero Space Industry है उसके सहयोग से किया जाता है इसकी रेंज खराब मौसम में भी ये 70 किलो मेंटर की बेदन सकता रखता है एक साथ कई लच्छों को ये भेज सकती है तो AMR SM मिसाइल क्या है? मीडियम रेंज की Surface to Air मिसाइल है अगली इंफॉर्मेशन हमारी आइसमान भारत डिजिटल मिसन ये कब लांच किया गया ये 21 सितंबर 2021 की उसको प्रदानती मोधी दोरा लांच किया गया ये आइसमान जो योजना चलती हिल्थ से लेटेड उसके लिए एक हिल्थ एक डिजिटल हिल्प आईडी जारी की गए इस में होगा काई इस आईडी में जो मझीज के जो। के ज़िकॉड हैं जो उसकी यविएस ॡॉटा है जित रहेगा तो इस ita होगी उसका जो इलाज होगा उसमें के लिए य इस चीच के लिए यह आएसवान बार डिजि़न मिसंद लॉंच किया गया है अगली इंफोर्मेशन आकास मिसाइल की बारे में आकास मिसाइल यह सर्थेस टू एर मिसाइल है मतलब सता से इंड्यम क्या है मिड़े मं करके प्रधान-patt sng करको मंद्ब्र न कर दिया कि अच्छिब कर दिया गया है 29 सेतंबर को हमारी अर्थीक मावलों क्लों मंत्री मंद्यस्का समिठी समिठी खेंगी है is तो इसमें क्या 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 होगा और चेंज करके पथान मंतरी पोश्र योड़ा कर दिया गया इसमें क्या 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 सामिल होगा और 45000 करोड़ का अर्थिक प्रिक्ति लागत भी वहं करें केंश कर दोजार 21-25-26 तक पात सालों के लिए इसको जारी रखेगी और इसमें क्या क्या सामिल हो जाएंगे अब जिसमें क्या होगे देज वर में 11.2 लाक विद्धारियों में कच्छा एक सी आठ तक पढ़ने वाले 11.80 करोर बच्चों के इस योजना में सामिल किया जाएगा इसमें नाम बदलके प्रधान मंत्री पोषण यूजना हो गया है ठीक है अगरी इंफॉर्मेशन देखते हैं तीसरी राज खाथ सुरच्छा सुचकांग 2021-2021 यह किसके दौरा जारी किया गया कि मिनिस्ट्रियाफ हेल्थ एंड फैमली विलफेर के इंद्री स्वास और पड़िवा स्वां लेन श्art मिनली को फडर खोगा जंदू यूती पहला इसता गोवा का है यूति में पहला इस्तान जमओन को ये कंपणी मनाती है मं रहट जो बिमान है उनको भारत और मैं से खठीटता है अगरी उन्फार्मेशन क्या है इन इस पर भारत की पहली लंद्把它 सुपिता जाजिस्थान के बाड़ मेर में एनेच 925 एपर 60 गंदों खंड़ पर तीन किलोमेटर की यह भारत की पहली लेंडिंग अपातकालीं लेंडिंग सुपिता बनाई गए अपातकालीं इसमें किसी भी तरीके के जो भी मान है वह लेंड कर सकते हैं कि किन किन स्पादों को 27 सेटमब्र को 27 सेटमब्र 2021 कि उत्तरा खंड़ के साथ प्रोड़क्ट को जी आइड मिला इसमें पहला कौन सा है भुद्या और यह भुटिया जो समधा है उनके दोरा निर्मित कालीं है रि सब्सक्राइब उनको जी आई टेक बिले हैं बोदिया दन को ये भुटिया समदादर निर्मित कालीन है रिंगाल सिल्फ ये बास की तरह की जाड़ी है इसे टोकरी तटाई आधी बनाई जाती है तमता उत्पाद या तामर उत्पाद ये इसमें आउसदी गुन होते हैं इसको भी जी आई ट na we были by security theार तो चावल से बनी होती है इसको जीँ ट दिया गया अब Caleb है चावल जो गहाट पाया जाता है उसको जीच डिया गया यह MP की पहली करेस्टी एंप जिसको यह दिए अगया अगला देखते है मडेद पुर्गा जो हाथी मिच्छ है जी जिसको सिरानरा खों मिर्च बोलते हैं इसको भी GI टेक दिया गया है यह अपने अनुके स्वाथ के लिए जाना जाता है अगला है तामेंग लोंग संत्रा यह भी मड़ीपूर का है यह बड़ा संत्रा होता है इसमें क्या होता है इसको भी केसिट उच मात्रा में पाए जाता है और यह खुब ज़्यादा रसीला होता है इसको भी GI टेक दिया गया यह कहां का उत्पाद है यह मड़ीपूर का उत्पाद है देखते हैं अगली इंफॉर्मेशन अफगानिस्तान का जो नया नाम अगर तालीबान के आने के बाद इसका नया नाम क्या बन गया है अफगानिस्तान का इसलामिक इमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान साथ स्थम्बर को इसका गठान होगा जब यह कारवाहिक पीम बने हैं के मुला हसंद अकुंद यह कारवाहिक पीम बने मुल्ला अब्दुलगनी बरादर तो अफगानिस्तान का नया नाम क्या हो गया है इस्लामिक इमिलेट्स ऑफ अफगानिस्तान अगले इंफॉर्मेशन भारत वा अस्टिद्या के बीच पहली टू प्लस टू मंत्री इस्त्री वारता यह कहां होई यह 11 स्कंबर को 2021 को बारत के साथ इन्होंने बाग लिया इस दूपलस टू मंत्री इस तरी वारता में यह दो वज में कम से कम एक बार होती है इसमें यह कहा गया कि जो अफगानिस्तान है अफगानिस्तान की धर्ती का इस्तिमार आतंकवात के लिए नहीं होना चाहिए यह सब बाते समुद्री स्वास्तियुम् सब्सक्राइब बात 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 की अच्छनी चीन सागर में जो यूएन के लॉज होते हैं उनके बिसे में चाचा की गए तो जितनी भी चाचा होती है वो विदेश संबंदों से लेटेड और अच्छा से लेटेड होती है यहां इसमें माला बार में अस्ट्रेलिया की अस्ट्रेलिया इंडिया यूएसे जापान यह जो चारों देश हैं यह अपने लाव अबिस्व के लाव के लिए सहयोग करके साथ आते हैं साथ आए हैं और यह समय समय पर वैक्सिनी वैक्सिनेशन सिच्छा आद की मुद्दों पर बात वार्दा करते रहते हैं क्या है एक इंडिया यूएसे और जापान इन चारों दोस्ते को यह संगठन है बेसिकलि यह चाइना को काउंटर पार्ट करने के लिए बनाया गया संगठन है अब देखते हैं अगली इंफॉर्मेशन इस्पेस यक्स के इंस्पिरेशन 4 जो मिशन है उसकी सफलता से क्या हुआ है नि चार आम नागरिकों को अपने पूर्णता निजी इंस्पिरेशन 4 मिशन के तार तीन दिन की सहर यात्रा करवाई किस ने करवाई एलन मस्क की कंपनी इस्पेस एक्स ने तो आप से यह पूछा जाएगा इंस्पिरेशन 4 जो मिशन है वो किसका है वो नासा का नहीं है वो इ स्पिरेशन उससे भी कम से कम 160 किलोमेटर क्यों चाहिए पर यह लोग गए किसके दौरा के यह फालकन राकेट के जरीए फालकन राकेट है उसका जो क्रूड ड्रेगन रेजिलिंस कैप्सूल है उसमें बैठके गए तो इन चार यात्री जो गए इन कौन-कौन से लोग थे एक जिरेड आइजक मैन एक अरपती हैं हैली आरसी नैक्स यह क्रिस सेंब्रोफ की एक डाटा इंजिनियर है और सियान प्रॉक्टर एक सामुदाई कालेज के सिच्छक हैं यह चारो लोग है इन्हें पूरा खर्चा इन्होंने जिरेड आइजक मैन जो अरपती इन्होंने कि देखें अगली इंफॉर्मेशन त्यान गोंग त्यान गोंग क्या है यह चीन का अंत्रिशी स्टेशन है यह कहां पर स्थाफित है प्रित्वी के जो लो अर्थ ऑर्बिट है मतलब की प्रित्वी की निचली जो अच्छा है वह 300 में 340 से 350 किलो मिटर के रेंज में इसको किया गया है अभी जूज में क्यों था कि चीन का अंत्रिशी स्टेशन है जिसका अपना परसनल मतलब की एक नीजी तौर पर अंत्रिशी स्टेशन नहीं बाकि जो इंट्रिशन है वह कई दिसों के समदित प्रयास है अब देखते हैं अगली नीज जापान के नए पीम कौन बने है फोमियो किशीदा पहले कौन थे योही हिदेश शुगा थे देखते हैं अगला इंफ्रमेशन ब्रिक्स का तेरावा सिका सम्मेलन का हुआ भारत की मेजवानी में ये वर्चुल तरीके से संपन हुआ भारत इसके पहले भी दो बार इसका आयोजन कर चुका है 2012 में और 2016 में इस बार कब हुआ 9 सेतंबर 2021 को भारत की मेजवानी में ब्रिक्स का तेराव सिका सम्मेलन हुआ वर्चुल तरीके से इस बार क्या हुआ कि इस साल ब्रिक्स की स्थापना के 15 वस पूरे हुए है उस हिसाब से ये ब्रिक्स का तिरहाव समय दान है लेकिन इस स्थापना के पंद्राव स पूरे होगय है तो इसकी थीम क्या है इसबार इंट्रा ब्रिक्स को और प्रिक्स कौ ऑपरेशन एंड इंड जो जो हमारे प्राम मिनिस्ठर मोदी जी है इन्हों प henna for C पर बल दिया। इस पर इनों ने बल दिया। इसनों नहीं इसा बागी दारी के मजबूर संधात रही है कि इसमें कोरोना अफगानिस्तान आज साब बुद्धुपर चलचा की गए जिसकी स्व्ययोग पर चाहिना में प्रस्ता हुई थे ब्रिक्स के बारे में थोड़ा जान लेते हैं इसकी स्थापना कब हुई इसमें कौन को से देते हैं ब्राजील रस्या इंडिया चाइना साउथ अफ्रीका यह पांच देशों खट संगड़ाने शुरुवात में इसमें साउथ अफ्रीका सामिल नहीं था तार इसका नाम था और इसकी स्थापना कब हुई थी जो एक यूएन जीए मतलब यूनाइटे नेशन जनरल आइसेंबली का सिक्स्टीवन सेशन हो रहा था उसी दोरान इसकी स्थापना सेप्टेंबर 2006 में हुई थी लेकिन इसका यह क्या है एक इंटर गवर्मेंटल है मतलब ही कई देशों क आप लच में इसकी थी वेसी ही रखेगे लेकिन जो सुन्मेलन नौ से ब्राजिय में हुआ चाईना चाहिना में और चौथा-2012 में भारत में बारत में इस बारत पहले हो चुआ था-2012 में216 में अब देखते हैं अगली इनफोर्मेशन क्या है। और युएसे का एक संगठान है यह किस लिए बनाया गया है इसका उद्देश क्या है इसका उद्देश है अमेरिका अस्टेलिया वर बिटीन के रणनीटिक विदों को आगे बढ़ाना साथ हिंद प्रसांट सेत्र में सांतियों सुरच्छों को बढ़ावा देना यह इसका उ सिक्षों की सिक्र बैटक दुसांबे में संबन तजाकिस्तान में यह सत्रहवी सत्रह सतंबर दोजार इकीस को 21 वी बैठक ती इसकी अध्दच कौन थे महामाहिम इमोमाली रहमों यह कहां के थे यह राश्ट्रपती यहीं प्रत्रत्रेश्ट किस ने किया था इस जलसंक्या संब्सक्राइब और इस जब जब हो गया तब इसके बाद जो स्क्राइब के बास यह संगठन एक सीएस्टियों कलेक्टिव सेक्योंटी ट्रीटी और इनके बीच में भी एक और रिस तर्टा आयोजन किया गया अब देख लिए प्याम मोदी ने क्या बोला यहां पर प्रति जीरो टॉलर्ण के बात किया तो एस्टियों के लाज़ते के संब्सक्राइब कहां वह वह कहां हुआ ने किया अब इसके विसे में थोड़ा सा जान देते हैं एस्टियों क्या है संगाई को और इसको संगाई प्रक्ट भी बोड़ा जाता है संगाई प्रक्ट के नाम से भी जाना जाता है यह एक्या यह टांस कॉंटिनिंटल एक तरीक के अ स्थापना का हुई इसकी स्थापना कि 15 जून 2021 को की दोजार एक को फंदा जून-टूजार इसकी स्थापना हुई है वेड़कॉर्टर का है इसका इसके लिए मिम्बर कितने हैं निया अहँशुक 2 के उस्पापत हुआ था तो इस्पापना के समय इसमें चाइना रस्या करशा की सऑन करक्ताने कीया तरफ मर भारत का गया और ना जद्वाट त टूल चा है तो इस तरह जो मेंबर हैं वह नौए इसने प्रवेच्छे क्षारे हैं तो से साथ से आप देखिए इसमें टूटल जो सदस्य हैं इसके नौए चाइना रसिया कजाकिस्तान किर्गिस्तान तजाकिस्तान पाक भारत और इरान इरान अगली इंफर्मेशन सौब रभाव साली भारत के तीन लोगों का नाम है तो तीन लोगों का नाम है उनका आदार पूरावाला का इन तुन लोगों का नाम है अगली इंफर्मेशन पीए मोधी की यात्रा 22 से 25 सेतंबर को पीए मोधी ने यहां से गए बारत मतलब की विदेस मंत्री भी गए विदेस मंत्री हैसे संकर यहां से भारत के और जो अमेरिका के संबंध है फिर उनको इंप पर पीच में देखना जाना चाहिए इन सब्स हमद म Lazения में एक उन्रशचिप के संद्रम में भारत और और आमेरिका के संब्स को द एचाहिएただ के बहुत सब्सक्राइब को स्य मैं यह प्र हदी इस लिए इन सब्सक्राइब को यूएन महासाभा की मीटिंग नुव्यार्क में हुई तो यहां भी मोदी जी ने जो इसकी मीटिंग कहा हुई कि इन्हों ने कि दुनिया का हर चटा भी भारती है जब भारत बढ़ता है तो दुनिया का भी कायकल्प होता है यह सब बाते यहां पर यहां पर यह भी बोला कि भारती लोकतंत का जनक देश भारत को बताया हिंद्व पसांच्छित में जो सेंद डखल बढ़ार है चीन की ओस संकेट करते हुए मुदी जी ने कहा कि जो समुद्रिक के संसादन यह सब लोग की साजा विरासत है तो इसका दुरपयोग नहीं होना चाहिए इस बाते बल दिया गया अगली इंफॉर्मेशन क्वार्ड का सिका सम्मेलन वासिंगटन दीसी में संपन अभी मैंने बताया क्य कि आते हैं कि हिंद प्रसांथ रख लखिंग को बढ़ावा देने के लिए देना जलवाई परिवाटन से संकट से पथना आपकी संसे प्रगाड करना और इस चीजी को लेकि इन्हों ने गलोबल हइडोटन के गड़बंधन का प्रस्ताव रख्था किस चीज का प्रस्ताव है 2593 इसका तालिबान पालन करें चीक है अगली इंफोर्मिशन क्या है बैस्ट्रिक ग्लोबल इनोवेशन इनोवेशन इंडेक्स बैस्ट्रिक नवचा सोचकान 2021 कौन सा नंबर का है संपधा संगठन इसके द्वारा यह इनोवेशन इंडेक्स जाड़ी किया जाता है इस बात 2021 का इसको नंबर का था इसके जो बिसे था बिसे क्या था ट्रैकिंग इनोवेशन थ्रोदा कुविट 19 क्राइस से पहला इस्तान कि इसको प्राप्त हुआ सुटिचल लंड को भारत का इस्तान 46 था पहला सुट जैनल का और लास्ट 132 अंगुला का था चाइना का इस्तान बरहामा था और हमारे पड़ोसी दोस्तों में चाइना ही हमसे आगी था बाकि सारे देश पीछे थे सिलंका का 99 पाकिस्तान का 111 नेपाल का तो भारत भारत किस्ता थी 46 नंबर चाइना बरहे नंबर पर अगली इंफोर्मेशन चीनन सब्सक्राइब को अबयद गोसिट कर दिया तो इसलिए बाहर के जो और देशों की करन्सिय यह और जुप्ट करिंसी ते उसको इसने बहनक कर दिया कि मिलमम सपोर्ट वायस को कितना हुआ उनीस सो पचाथ था आप 40 रुपय बढ़ा कर दोजार पंद्रा कर दिया गया चने का खरद मतलब कि खरीफ रवी जायद तो जभ मानसून की सुरवात होती है जून जुलाई में तो यह कौन सी फचल जाती है यह रवी बरसाद में खरीफ की फचल उसके बार रवी ठंड़ी की फचल ऐख चाइएड यह गड़ी की अग्यु इसका मतलब है कि यह रही है कि यह कितनी सेटीमीटर हुई इसको इसको 97 परसंट पहते है गर वर्सा होती है तो चैसा एक जून 2 जूर सफसे 17 सथम्य को मांन्य वर्सा एक cow सबसे जादा कि जो किस छेत्र ने समस्क्राइद भारत में 111 वर्षा स्के बाद और वह लगव्रात में जहां निकिन सबहें चान叉 को ब're it प्रबंधन अब साथ नई कंपनियां इनको बनाया जाता था इनको साथ कंपनियों को आस्तांतरित कर दिया गया है देखें एक अक्टूबर दोहजार एक्कीस को रच्छा मंत्राले के आधेश के था ससस्त से नाओं के लिए गोला बारूर वर्स बुलेट प्रूफ यह सब बनाया जाती थे इनको यह कामों को यह साथ कंपनियों को अब ट्रांसफर कर दिया गया है तो साथ कंपनियों कौन इंडिया उप्टे लिम्टेड और ग्लाइडर इंडिया लिम्टेड इन साथ कंपनियों को हस्तांत रिच्ट कर दिया गया और्डिन्स वेक्ट्री के काम एक इंफॉर्मिशन यह ब्यापार और विकास रिपोर्ट यह किसके दौरा जारी की जाती है तो यह जारी की जाती तो यह अंकटाट के दौरा जारी की जाती है अगली इंफॉर्मिशन क्या है सूने अभिमान तो सूने अभियान 15 सितंबर 2021 को भुगताओं और दोगों के साथ मिलकर नीती आयोग ने रौकी मौंटेन इंस्टिटूट आरेमाई और आरेमाई इंडिया के सहयोग से सून प् इसको बढ़ावा देने के लिए यह जारी की गई है इसका मुक्य उद्धेस है इसे प्रदूशन सुनने होगा और जारी करके दिया जाएगा इसको अभी जो कुल सीओ का उस्तर्चन है उस्तर्चन का त्यंपर सेरी माल वां उन्हों से होता है तो यह अब क्या किया प्रदूशन और जाएगा जिससे कारबन का उस्तर्चन कम किया जा सके इस से क्या हो कि 2030 अभी इसमें 2030 तक 114 परचंट की विद्धी की संभावना है कि नहीं भारत में माल धलाई से होने वाल जो करबन डाई अकसाइड की कुल उस्तर्चन का 10 परचंट सारी माल वां उन्हो 2030 तक इसमें इस तक इस उसरजन में 114 परचंट की विद्धी होने की संभावना है महिला उद्दमिदा प्लेटफॉर्म यह एक इसके दोरा जारी किया गया है निठी आयुके दोजिए ईससस को की संभी इसासर क्या था प्लेटफॉर्म किसके लिए जारी किया गया बारत का पहला स्वतनत्र एग्रिगेटट एप एवी प्लग साथ सितंबर को लाई हो गया है यह अप उपयोग गता हो को निकतन एवी जो चारजिंग इस्टेशन है का पता लगाने में मदद करता है तो एवी जो चारजिंग इस लॉटियां उसके बीसमझाल नेते हैं इन सी एलेटी के नए अध्रच कॉन बने है नएमूर्थी एमवडेगुपाव यह क्या है इन सी एलेटी के निसनल लॉफ अपीलट निसनल कंपनी ला अभील अपीलिट ट्रिब्यूनल के ने दिश्वावड बने हैं नायमूर्ति य प्राविट नागालेंड के राजपान नए बनाए गया है पुरसकार कौं-कौंस इंपॉर्टेंट है महाराच सरकार रारा आजीव- गांधी के नाम पर सूचना प्रद्यूक की छेते में विश्चेश उकलब्दियों के लिए कंपणी कंपनी गव्त्री चैस्थानों को प के चेते में दिया जाता है 2020 का पुरसार किसको दिया गए स्वी सरसुती को निरन देख लेते हैं आसकर फणना डिस यह कंग्रेसी नेता थे राजसाबा के साथ से अस्चिवर्स के उम्रे में इनका निरन हो गया है इस महिने की इंपोर्टन बुक्स कोन है 400 चेतन भगत की बुक है इस टार गेजिंग दप्लेयर इन माइफ यह किसकी रवी सास्त्री की है और टू एक लाइट डिजास्टर यह लिख है यह लिखी गई है यह बुकर प्रास्कार नों इसको मिला भी है यह देमन गॉलगट की बुक है यह द अफ्रीका की है बीवित देख लेते हैं फिला निप्पो 2021 क्या है यह पचीस से तीस सितंबर को मनाया गया यह जापान की अंतर राश्टी डार्क तिकर्परदसनी है यह को हमा सहर में इसका आयोजन किया गया दस वस्प में एक बार यह इसका आयोजन किया जाता है थीम क्या इसके सिलिबिटीग एक तो पचासव्फ शर्विस डिलिवरी डिलिवरीं नुव वैलू तोमारो पिला निप्पो निया है इसका इंटाधासिट यहां यह जापान की आपन पहले लोग सबार टीवी ती अब दोनों को मिक्स करके शंसर टीवी कर दिया गया उसका सुबारम कपके रहें इस महीने के अंतर राष्टी फुडवाल में सरवाधी गोल करने का रिकॉर्ड किसके पास है आप जो नया हो गया किस्ट्यान वुराड़ो के पास 111 गोल इंपोर्टन डेश कोंग से देख रहें दो सितंबर को बिस्व नार्यल दिवस मनाया जाता है इसकी थीम क्या थी कुवीड-19 नार्यल समुदाय का निर्माड आठ सितंबर को अंतर राष्टी साथचर्ता दिवस इसकी थीम क्या थी लिट्रेसी फॉर ए उमन सेंटर रिकवरी नेरोइंग दा डिजिटल डिवाइट यह इसकी थी अंतर राष्टी लोग्तंत दिवस मनाया जाता है इस इस बार क्या थी मंतल топ यह फोडूऌ हमें हमारे उस Kaneo को ठंड हम Yay 17 सितंबर 17 सितंबर को क्या गया मौना जाता है 25 सू ऐस ब हEst जो कि इसी थीम के थी इस भाद 2021 कि है तूरिज़्म ऑ इंक्लिसिव ग्रॉथ मतलब कि प्रशहिए विकास के लिए पजिटन समयवैसी बिकास ओगलर वीडियो में हम दिसमबर मागे की करिंट अफेश को देखेंगे, धन्यवाद जो क्ते ही वीडियो में सित्मबर अक्तूबर नवेंबर इन महीनों की करेंट अफेश को खथम कर लिएं अब इस वीडियो में दिसमबर महीने की जो इンピर इन्पो यह बहुत ने किस वह प्राप्त कर लिए इसके बाद भारत का इस्थान आता है जिसने सो करोड़ टीके का अगड़ा प्राप्त कर लिए इसी टीके करण को बढ़ावा देने के लिए एक मेगा अभियान चालू किया गया जिसका नाम है हर घर दस्ताक अभियान यह 3 नॉमबर 2021 को मोदी जी द्वारा शुरू किया गया इसमें क्या किया गया सफलता के लिए इसके 25 ऐसे डिस्टिक को चुना गया जहां पर टीके करने के लिए यह हर घर दस्ताक अभियान शुरू किया गया अगली इंफॉर्मिशन हमारी क्या है आई पिल 2022 में 15 15 होगा इसमें दस्ती में होगी पहरे आठी में होती थी लेकि इस बात दो नई टीमें सामय लिए जिससे इनकी संक्या दस हो गई दो नई टीमें कौन-कौन लगांव को खरीदा कि लगांवाद को किसने कि सेटीमें के लिए पांच अच्छी क्यों लेकिन अब जब 10 तीमें होगे जो टीमें से आप टोटल मैंच की संक्याज़ हो जाएगी और चाहतर हो जाएगी आगली इंफॉर्मेशन हमाजी क्या है किसी वह मौडल विक्सित कर किसी का जो उपज़े है वह हवाई परिवहन के बाइटर इकनान वह अनकूलन के जरिए किसी जरी है किसी ऑड़ान 2.00 का तूपपंट 0 का उड़ेष है प्राप्ति बताब किसानों को दाम कम मिलता है इसके जगह जब यहां एक जगह की उत्पाद दूसरे जगह पहुंचाए जाएंगे तो इससे क्या होगा इसमें होगा क्या किसान मालवाद कंपणिया सब लावा में योजना देश भर के तिरपन हवाय पर मुक्रोप से पर उत्तर अध्यवासी शत्रों में लागू होगी प्रारम लागू 21 के जाएगी नागरिक विवान नागरिक उड्डेन मंत्राले द्वारा अगली इंफॉर्म सिंगापुर में इन्डियन निशनल आर्मी के आठ प्रत्मिजियों के साथ यह प्रत्मिजियों के लिए इस बार क्या हुआ तो इसकी जब अठतर वी वस्गाठ मनाई गई तो लाल के लिए इसका आयोजन किया गया इसी अउसर पर जनरल बक्षी ने एक किताब लॉंच की बोस्ट दा मिलिटरी डाइमेंशन दा मिलिटरी हिस्ट्री आफ आयन ने एंड नेता जी इसका भी मोशन भी है गया जब इसकी अठतर वी वस्गाठ मनाई जा रही तो बहुत सारे कारिक्यम भारत में हुए निवार्ष को जापनी सेना की मदद से अंडवान नीकुबार पर कपजा किया थे नि ने ने दर्शेना की मदद से 30 दिसंबर नीचन को कट्री सारे जांवारो कई जगा होंगे बस यह इनफिसाखा पत्तनम यह है क्या विशाका पत्नम स्वदेश निर्मित विद्धवनसा की युद्धुपोत है इसको भारती नाव स्वेमना में 29 अक्टूबद 2020 को सामिल कर लिया गया यह जो विशाका पत्नम युद्धुपोत है यह हमारे यह को योजना चलती है पी फिप्टीन भी इस पर योजना के त निर्माड किया जा रहा है तो इसमें जो पहला युद्धुपोत बना विशाका पत्नम है और यह नो भाती नो से नमें सामिल हो गया है इसमें क्या क्या इसके निर्माड मजगार ढाक याड डाक सिप्याड महाराश को दोरक किया गया इसमें कि एक बार में 42 दिन तक है इस युद्धुपोत में 312 नौसेना कर्मियों की रहने की भी वर्षता है अगली इंफॉर्मेशन अगनी 5 मिसाइल अगनी 5 क्या है यह सता से सता सर्पेस्ट तो सर्पेस्ट समान करने वाली मिसाइल है इसके मारत छमता कितनी है यह 5000 किलोमेंटर इसका परिक्षड किया अगनी 5 मिसाइल का कहां से किया गया यहां से इसका परिक्षड किया यह भारत की जो फस्ट यूज पॉलिसी उसी के कोडिंग है और भारत अपनी फस्ट पॉलिसी के लिए प्रतिबत भी है लग रेंज बंब यह डियाजियों की हैदरबाद इस्तित लाइबर्टरी इमरत उसके द्वारा यह बनाया गया है यह सदेशी विक्सित लंभी दूरी का बंब है अगली इंफोर्मेशन पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2021 तो 29 अक्टूबर 2021 को बैंगलूरी इस्तित एक गए लागकाई थिंक टैंक है पब्लिक अफेया सेंटर उसके द्वारे पब्लिक अफ च्छोटे राज और यूटी में वह पहला इस्थान वह एक सदेशी रूप से निर्मत भारती तड़त्र जहाज है यह राश्ट को समर्चपित हो गया है यह अब तटी गस्ती पोथ है अगर पूछा जाए कि सार्तक क्या है तो एक अब तटी गस्ती पोथ है और यह सदेश लिए तुशेल का निर्माड निया जाता है विन के दोर रहा है विसको सिंफियाद् लिम्टिड लिम्टिड वहां से लांच किया का संस्कृत मतलब होता है रच्छात्मक कवच तो यह बारत और रसिया की वीच पेस समझाबता हुआ है उसके तहसे तुसील जो युद्वोथ है तो तुसील क्या है बारती नौसजयन की उड़्वोथ है अब जी आई टैग देख लेते हैं कि कहा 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 के उत पाद हैं उनको जी आई होता किया दोस्तों किसी भी लिजन क को मिला रटावल आम तो यूपी के बागपत में उगाया जाता है। इसका नाम रटाव यूपार पर पार भी दावा करता है कि यह इसके यहां की मूझ उपच्छ है। इसका क्या होए दोसके जो एक सो चालिस ग्राम से 220 ग्राम तक उसका वजन होता है। तो रटावल अबहाए कर यूप्ग्पट में जाता है उसको जियाइट अग मिला यूपी का उत्पाद है शोजत महंदी यह राजफान के पालि दिस्टिक की सोजत तैसिर में उगाई जाने वाली में इसकी पत्कियों में उत्चमात्राम लासून लाल ना रंकिंदंग के लि पालगण वाड़ा तहसिल में सफेद रंका चावल है इसको जीनी जीनी चावल भी कहा जाता है इसको जी आई टेग प्रतान किया गया है अगला क्या है करूपुर कलमकारी प्रिंटिंग यह क्या है कि तमिलाड के परामप्रिक डाई प्रिंटेड और पैट्टान वाला एक इसमें किया जाता है अगला क्या है भारत का पहला मानव यूक्त मानव यूक्त समुद्री मिशन समुद्रियान यह लाउंच किया गया है इसको निशनल इंस्ट्टीट ऑफ ओशिन टेक्नोलोजी यह लाउंच किया गया इसके ताथ होगा कैसे ताथ गहरी पानी गहरे पानी के भीतर अध्धन करने के लिए लगबग 6,000 मीटर की गहराई तक तीन बेक्टियों के साथ पंडुब्भी भीजने का प्रस्ता हो प्रिफवी विज्ञान मंत्राले की पाइलर कर योजना का है अगली इंफर्मेशन दिखते हैं आसियान का 38-29 सिका संपन हुआ यह कब संपन हुआ दोस्तों यह 26-28 अक्टूबर के बीच में आसियान का संपन हुआ और यहां के अधश्चता के जो बुरुने के सुल्तान ज सब्सक्राइब थी तृडब करख़ा है इसकी Congo सिक फ्रीपेर एंड टोस पर अश्यान के मैं थोड़ा साजोन देते हैं और इसके इस्टोपना का obriga 1767 जहां बंकॉक है दोस्तों इसका लगॉवर्ट तो पर धुर्ट जर्ष को जाखक अब लोग अगश्यान में तब इसको बहुए तब तत्त में किसको बाशिया प्लए थ्में प्लस चाइन में जपन और कोॉरिया इनको असीर में नया देश समय देखान पर जाएगा तीमोल लेस्टे यह संख्या ग्यारा हो जाएगी अगला जो आशन का संव्मेलन होगा यह कमबोडिया का नाम पेन में बारत यहां कि इसी बीच में भारत आशियान की अठरावी सिखा समय लएंड होगा चुकि भारत आरीच इस लिए बारत व्यापार है यह थोड़ा कम भी हो रहा है इस इतर आरीची का है यह सब जो देश हैं इन्होंने मिलके एक मुख्ट व्यापा समझोता किया उसी को आड़ी सीपी कहा गया बारत अपने हितों की करण इससे बाहरा भारत ने इसमें मतलब की बाहरत इसका हिसा नहीं बना है वर्स 2022 में भारत आसियान संबंदों के तीस वर्स पूरे होंगे तता भारत क सुतंता के भी 75 वर्स पूरे होंगे 2022 में इस वर्स को भारत आसियान में मित्ता वर्स के रुप में मनाये जाएगा इसके बारत आसियान की मीटिंग हुई तब बहुत सारे मुद्दों पर बात हुई तरटि ने साथ ही यह संपंपर जो इसमें कौन कौन से आते हिसे दस इसमें इस अलग देसें इसमें अंडिया है चाइना है जापान साथ कोरिया रश्या और तो दस आट देस की वर्था को इस्ट एस समीट कहा जाता है कि 17 इस इस समिट समिट का आयोजन जो होगा 2022 में एक कमबोर्डिया के नाम पेंद में होगा अचयान सिका सम्मिलन के साथ ही होगा कि छीन के सीमा चीन ने क्या किया है अभी नए अपना व्हुटान को छोड़ कर अन्हें चीन का समझगता है सीमा समझोते हो चुगे हैं देखते हैं इंफॉर्मेशन दिन्मार्क के पीम मिड फ्रेडिक्षन की भारत आता है नौ से ग्यारा अक्टूबर 2022 को दिन्मार के पीम मिड फ्रेडिक्षन है उनकी यात्रा भारत मतलब वह भारत है किन-किन मुद्दों पर चार्चा हुई यहां सहयोग लिया हरी तरणेटीक पार्टर्सइब जो मत इसी के साथ जिन्मा के साथ हुई है इसको प्रगिति शेख्वी नार्टिक पार्टर्सिप पूला दाता है इसकी प्रगिति की भी समच्छा के गई यहां पे 2012 में सिकेन्ड भारत नाडिक्षन होगा इसक लिए पिम अक्टूबर दोहजार्या को मेजबानी किसके द्वारगी में मार्योड ड्रागी के मेजबानी में इसके EU मतलब कि European Union इसके इस्थापना हुई थी दोस्तों 26 सितंबर 1999 और इस्थापना किस वज़ा से हुए थी कि Global Economy में अगर कोई भी इस्थिता आती है इस इस्टेविल्टी आती है तो उसको काउंटर करने के लिए जीटूंटी का गठन किया गया था इसके चेयर मैं है मैं अभी वह कहते है जोब्यूकर प्रकाण क्या करता है जोब्लोब ऐकॉनमी के लिए मैं अभी बताया झान में में सब्सक्राइब और टारों मॉर्ण की प्रगेती के लिए यह काउया लोगा eff색 थी के रह चाहिए वल्ध के रहे judging लेकिन बहुत नहीं बढ़ने दिया लेकिन इस प्रतिबत नाइं प्रयास करता है इसे भारति रेल का 2030 तक निट जीडियो कारगन तो भारती रेलवे है उसका नेट जीरो 2030 तक नेट जीरो कर्बन उस्टाशने का लच्छ नवीकर्णी उर्जा में 100 गीगावाट का जो इस्ताफी चम्ता प्राप तुसा गीगावाट से भी ज्यादा हो गई कि परेट्रोज में 20 परेटलाव को में लच्छ मारा कब तक का यह 25 तक का और उसी की तिसामें हम अग्रिसर हैं अगला जो जी होगा इंडिया में होगा तो अभी कहा होगा इंडोनेसिया में होगा और सुडान में तक्ता पलट से इसको आजादी में एक अप्रीकी देश है यह आठ वारत प्रवास के लिए पंदा चिन यात्री पहुंचें तो यहां पे 16 अक्टूबर पंदा चिन यात्री यहां पे गए तो इसमें एक वाक यापिंग जो महिला थी यह इस पीक स्वाक करने वाली पहली चीन की महिला बनी यह जो दियान गोंग है इसका निर्माड हो मतलब की इसका निर्माड 29 अप्रेल 2021 को शुरू हुआ आयो 2022 तक इसके पूरी होने की संभाव है अग्ली इंफ़र्मेशन ब्रहसपती के तोजन के अध्देनेतव नासा के लूसी अफ्पेश क्राफ्ट का बारा वर्सी मिशन नासा का लूसी इसके स्के स्केसक्राफ्ट का लावर्सी के बहुआ है यह किसके द्वारा जिए 16 अक्टूबर 2021 को फ्लोरीडा के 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 एक च स्टेशन से तिलास वी चार सो एक राकेट के द्वारा है यह भीजा गया बारा वर्सी मिशन इक इसने 6.3 किलोमेटर की यात्रा 6700 इसके मादम से 8 चुद्रगाओं का आध्यन किया जाएगा यह 8 में से एक जो चुद्रगाओं मंगल व्रहस्पति की बीच में इस्तित है और बाकि से 7 चोजन इस्ट्रॉइड है और एक बिच में इस्तित है लूसी नाम किस वज़ा से पड़ा तो मनुष्ट के 22 तलाख वास कुरानिक कंकाल के नाम पर इसका जो मिशन है यह इसका नाम लूसी पड़ा एथ्टूपिया में उन्हें सबसे पहले यह खो जा गया था तो लूसी क्या है यह नास्ता का स्पेस्ट्राप्स एक बारावसी मिशन है जो छुद ग्राएं उनके अधिन के लिए गया है अंतिर के द्वराण बनाई जा जा लगे यह एसी पहले फीचर होगी जिसकी जिसकी द्रिस्ट इसकी और पर और दिंद्द है के बाहर पर अगली स्टान में मिर्जव यह पांचकर लगता दूसरे का लिए निर्वाचित हुए इसमें इसमें यह कि भारत के आयुक्त चुनावा आ अंतर राष्टी पर विच्छक रहे इस चुनाव के दौरान तो उजबेकी स्थान के चुनाव वराष्ट पतीगा उसमें जो अंतर राष्टी पर विच्छक बने वो कौन थे भारत के मुख चुनाव आयो तो सुसील चंद्रा थे चलिए अगे देखते हैं कि बैस्विख खाथ सुरच्चा सुषकांग दोजारी किसके द्वारा जारी किया जाता है उन्नीच अक्टूबर दोजाजी किसको एकोनमिक इंपेक्ट द्वारा यह जारी किया गया इसे पहला इस्थान किसको प्राफ्ट हुआ यह 113 वह बुरुंडी को प्राफ्ट यह 113 भारत का इस्थान था इसमें तो बैस्विख खाथ सुरच्चा सुषकांगे भारत का स्थान सेवंटीवन है अग्या देखते हैं ले पास्पोर्ट इंडेक्स दोहजारी किस पांच अक्टूबर दोहजारी किस को लंदन इस्थित बैस्विक नागरिक्ता और सलाकार फर्म है जो लंदन मिश्तित नाम के है है इसके द्वारा है राटा पास्पोर्ट इंडेक्स जारी किया गया इसमें यह बताये गया तो यह जो आक्टे इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ड इसोसियेशन से इसके आधार पर यह रंकिंग जारी की गए भारत के साथ ही जो दो देस्ट और है तजाकिस्तान और बुर्णी का बुर्कीना फासुआ इनका भी स्थान नब्य नंबर रहा बारत के साथ ही कि देखे दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन क्या है रूल उफ ला इंडेक्स दौए जारी के जाता है यह 14 अक्टूबर 2012 अमेरिकी स्थिदेग संस्ता जिसका नाम है वर्ल्ड जश्ठीस प्रिजक्ट वल्ड जश्ठीस प्रोजेक्ट संस्ता व्सके को पर डिपेंड होती है वहां की सरकार का या सरकार की सक्टेट को पर कितना प्रतिबंधा अ है हुआ अ हम वह लोगाम है अल्सक्राइब करburgय का वह हो है कि सरकार में पार्धिरश्टा कितनी है और मूल अधिकार यह सब मिलाके आठ पैरामेंटर बनाया जाते हैं दोस्तों उनकी आधार पर यह रेंकिंग जारी की जाती है आपके लिए सिर्फ इतना ही इंपोर्टन्ट है तो जूल आफ लाइंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है यह वर्ल्ड जस्टिस प्रोज अगली इंफॉर्मेशन अगली इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों labor of us की पहली राष्टपती निर्वाचित वे जो राष्ट्पती है वो कौन बनी甚麼 इनका नाम क्या ड्रेम सेड्रा मेशन यह बिटेन की आजादी बिटेन से जो आजादी की 55 वसगाठ पर इन्होंने सपत ली बारबाडोस की बाइस समझान लेते हैं अगली इंफोर्मेशन दिखते हैं प्रधान मंत्री गती शक्ति इसके मैं आपको बता चुका हूं पहले भी तो यह क्या यह एक निश्टनल मास्टर प्लांट है इसका सुबार में 13 अक्टूबर 2021 को किया गया है इसके जो आधाय सब्सक्राइब परियोजना है उनकी कार्यान के लिए इस चीस तक पूरा किया जाना है तो इसका मतद्स यह क्या है यह जो आधाये सब्सक्राइब परियोजना है है उनको पूरा किया जाएगा अगले इंफरमेशन क्या है, एर इंडिया की विक्रे है तू टाटा समों की बोली, टाटा समों की स्वामित वाली एक कंपनी है, तैलेस प्राइवेट लिम्टेड इसके दौरा ये बोली लगाईगी, ति दौरा आठारा हजार करोन की उस्टम बोली लगाईगी, और एर सरकार जो एंडिया का कर्ज है वह सब चुगाएगी अब इंडिया की इसे में जाल लेटी थे एर इंडिया की इसका नाम था टाटा एयर सर्विस और इसका अधिक्रान फ़र लिया था अब फिर से दुबारा है टाटा को एंडिया दे दी गई है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन को महारतन का दरजा दिए यह क्या है? यह क्लाकी तैना महारतन के सबसे बड़ी बित्तिक कंपनी इसको महारतन की महारतन होगे? कि संख्य किती होगे 11, 9 रतन कि संख्य कितनी है, 13 और मिनी रतन, ये कितनी है, 73, महारतन कि संख्य 11, 9 रतन कि संख्य 13, और मिनी तूटल 73 है, इसमें 11 जो महारतने हैं, कौन कौन सी महारतने है, सेल, О, NGC, IOC, NTPC, CIL, भेल, गेल, BPCL, PG, CIL, HPC और PFC, मतलब कि पावर फाइनस कॉर्पोरेशन, तो आप टूटल 11 महारतने कंपङ्या बन गही है, महारतने कंपङ्य जो तरद देजा जाता है, उसके लिए प्यमाना क्या होता है, इससे पहले से नवृतने कंपऑणी हो, गया से ही, प्यचले से य नवृतने कंपणी हो, धूसरे के इसका प्यमाना, कर जो जो आूसरत करोड़ बीजिंद करोड़ से उपर हो कि अधर नबर कि उसका टॉन वर्ष है वर्षी टर्री तर्न है कि यह तो यह कम्तिन प्राइब्स हैं किसी को महारत में कादाजा दीने कि पहले सी कि यह नौरत कंपणी हो पिछले तीन सालों कंपणी का उसका नब औरक्रोडिशन ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 एक इता गांगर लाइफ दोरह जारी किया जाता सब्सक्राइब जारी गेंगों किया जल्ट हो ग्लोबल हंगर इंडेक्स टू कोमप्रेहंसरी मेजर एंड्रैस्पाइब इसको मेजर करना इसको मेजर करना होता है तो उसमें देखते हैं अंडर नूरिश्मेंट चाइल्ड वास्टिंग चाइल्ड इस्टंटिंग और चाइल्ड इसको अपने के इस आधार पर किसी देश को रेंकिंग प्रदाद की जाती है तो जो हंगर इंडेक्स का जो मान है वह जीरो से बातलब की होता है और फिर पचास प्लस तक जाता है तो इसमें जो जीरो से 9.9 की बीच में इसकोर दिया जाता है वह उन देशों में भूख की कटेगरी किसिस्ति कैसी रहती है किसी कंदिशन 14.5 तो चांश को 55 के बीच बीच का सथान है इस चैसाफ़िज सब्सकूर मिला वह 101 भारत का इस्थान नहीं है अगली इंफ्रमेशन क्या है प्रियम मित्र योजना यह है क्या दोस्तों आपनिर्वा भारत के निर्माण और भारत को बैस्विक इस्तर पर वस्तमा चेंस से स्थापित करने के लिए जिस्ट्र को साकार करने के लिए यह लांच की इसके तहर प्रिवार्व का कि उस्थार यह भारत को मजबूत करना इसके तस से परीधान से यह वस्था से वाइब टू फ्सटेया अगरे पांसन उने मनझूरह सर्कार नहीं बलॉटा सबसे अमीर भारतियों के सूची सबसे अमीर भारतियों के लिए पहला इसना मुंके संभानी को दूसरा गोता माड़ानी को तिस्ता इस्तां सियुनाडार को प्रत्वा अकाशा एयर अकाशा एयर किसकी है यह स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर है उनकी कंपणी है उड्यन मंताले ने इनको अब यह इसका संचालन कर सकते हैं तो इसके तहट इसका मतलब की तरेंगी का है यह 2022 से इसका संचालन सुरू होगा और चार सालों वे लगभा सतर विवानो से मौड़ल पर चलेगी मतलब क्या है है कमलागत में अपनी सेवाएं देंगे ऐए माई port अयह किसके लुग मिनस्ट्र सबन सोजनेवाल है इनके द्वारा इसके दौरण करना क्या है इसके पत्तन संचालन की निग्रानी है तो यह माई पूर्ट एप लॉंच किया गया वि पहली बिसकरमा वाटिका कहां इस्थापना की जाएगा इसके मादने से होगा क्या दोस्तों देज भर के इत्यारी इनको वाटिका के मादन से पहली बिसकरमा वाटिका स्थापित की गई वो यूपी के रामपुर में स्थापित की गई अब देख लेते हैं इस महीने की इंपोर्टन नियुक्तिया है उनको किसमें पीम के नए सलाहकार कौन बने है अमित खरे आर्बिया गवर्नर्स जो सक्तिगान दास हैं उनका कारिका सब्सक्राइब के नए प्रबंद से कौन बने हैं बीसी पटनायक गनाड़ा की नई रच्छावंत्री कौन बनी है अनीता आनंद यह भारती मूलकी है इसको डारेक्टर पीएस बिनूद राथ हैं पूरसकार में देखते हैं दोस्तों अन्तराष्टी हांकी महासंग की स्ट खिलारी को पूरसकार की के पूरसकार पूरस में और सह्थ लादी महीला में किसो दिया है गुरजीद को दिया गया और आगे देखते हैं बुकर पूरसकार दोहजार एक्टार प्रॉमिस नोबेल पूरसकार देख ले दोस्तों 4-11 अक्टूबर को यह प्रदान किये गए नोबत पुरसकार 2021 इसके शित में दिया जाते हैं जिए चिकिस्ता में बहुतिक में रसायन में साहित रसायनती और अर्थसास्त के शित में दिया जाते हैं अब देख लेते हैं करम से कि चिकिस्ता और फिजियोलाजी में किसको दिया गया है यह USA के दो लोगों है डेविस जूलियस और एडम पटापाउटियन इन लोगों को दिया गया है इनकी खोज किया है यह तापमान हुआ इसपर्स के लिए जिसप्टर की खोज करने के लिए इसपर्स क्कि रिख्यां को दोनों आप नोबल रियोगों के लिए पुरस कार दिया गया है इनको रvantage। इनों के गिया अस्यमेट्रिक औरगयनों के रूप में पहचाने जाने वाले अड़गो के निर्माड के लिए एक नया तरीका इनोंने विक्षित किया इसके लिए इनको रसाइन विग्जयन का नोबल किसको मिला अब्दुल जज्जा गुरना यह बिटेन में रहे तंजानिय इनको किसके लिए गया यह बिस्थापन से नई जगा जब घर बनता है तो उससे पढ़ने वाले प्रभाव का अध्धन नहीं नहीं किया उसके लिए इनको दिया गया अब्दुल दज्जाग गुरनाह को सांति का नोबल किसको दिया गया मारिया रेशा फिलिपेंस की पत् उससेएं इनकों किसलिए बिस्कंस भिज्ण में मैं दोचाया के लिए का सब्सकार से टोथ कहें गया है सुमित अंतर प्रमोद बगत कृष्णा नायर मनेश नर्वाल मिताली राज सुनीज श्यत्य मंत्विश सिंग इसमें ज्यादता लोग है और कुछ टिर्केट से लिटर भी लोग है इनको प्रदान किया गया निधन की भी समें देख लेते हैं अब्दुलकादिर खान है यह पाक प्रमाण करकिन के जनक है पाकिस्तान के प्रमाण करकिन उसके जनक है यह मंत्रिक के पहले बिच्ड स कही बारत बuten की बीच में ब्रिटन की बीच में ञालं मित्र शक्ती यह जिमम्मेक्स 21 यह बहरत ऑन जापन के बीच में पचवा सुर्य किरन भारत और नेपाल की बीच में पृप्ति नमबर का था यह उत्तर खंडे सबस्क्राइब के बूक किसकी है किसकी इनकंप्लीट लाइफ यह विजय पाल सिंगानि है इनकी किसी इनको उसकार मिका है गल गूघ की ऑफ है और टी टूर्विट एंतरा European क्रिकट में सबसे देज गति से सो बिगट लेने वाले किस ने कायम किया यह राशित खाने अफगानिस्तान कि सबसे टीटूंटी में इन्होंने सो बिकट लिए बारती पुरुष टीम के नए कोच बने 200 चैंपियंशिप में रजत पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला पहलवान कौन बनी यह अंशु मलिक है 57 kg वर्ग में इन्होंने प्राप्त किया भारत के स्थान इसमें 200 चैंपियंशिप में कौन सा रहा पंद्रहवा दूरंड कप बिजेता कौन से टीम रही गोवा और बिजेता कौन से टीम रही मौहमध दीन टीम यह विजेता कब की 2021 की बिजेता टीम को सी गोवा एफसी इसमें इसमें अलाना एमी हंटर कौन है आयलेंड की हैं यह अपने सुलावय जन्मदिन के औसर पर जिंबाम्बे के लाब 121 इस महीने के इंपोर्टन डेज देख लेते हैं चार अक्टूबर को विस्व परियावास दिवस मनाया जाता है इस इसका थीम था सब्सक्राइब करेंगे और फिर आगे के वीडियो को देखेंगे तो देख लेते हैं दोस्तों इस वीडियो में जन्वरी माह के जो इंपोर्टेंट करेंट अफेर है उनको इसमें पहली माई जो करेंट अफेर है इनका दो-दो वस की जा सकती इनके कारिकल में आदिक्ता मबासट यह के जो इनका कारिकाल होता था अब उसके इस्तान पर यह लोग 64 साल तक रह सकेंगे तो पहले क्या दोस्तों की जो निदे सकते करें निदेश की जासकती है मेकसिमूम चाही है किस तकी अगर यह 62 साल के उम्रे में इटार होते तो अब इनका कार्यकर बढ़ा के 64 साल कर दिया गया है अगली इंफॉर्मेशन स्वच्छ सर्वेच्छन 2021 इसमें क्या बताया गया दोस्तों इसके मेन आउटकम क्या है डेश का सबसे स्वच्छ इस्थान पे बना हुआ है अब देख लिए अगली इंफॉर्मेशन दस लाग प्लस सारों में जो सबसे स्वच्छ सार आये हैं उन्हें पहला इस्थान इंदौर का दूसरा सूरत का एक स 3-3 लग में कौन सा इस्थान है किसका इस्थान पहला एंपी का महाराश्त महाराश्यकी वीटा इसका पहला तन है सवेला सबक्राक्यद्व को कि नौसेना में सामिल कर दिया गया इसका निर्माड किसरा दोरक किया रहा है निर्माड के मंपई के धूँगों और किया रहा है तो यह क्या है 7-9 पंडूबी इसको नवसेना में सामिल कर दिया गया है अब यह स्कॉर्पियन सड़ी के छैपंडूबियों के भारत में निर्माड के लिए फ्रांसिसी नवसेना कंपणी डी सी एनस के साथ 2005 में समझाओता किया गया है इसके पार प्रांस के सहयोग से बनाई जा रही है इसके च्छे पंडूबिया बनाए जाएंगी तो यह जो आइनस वेला थी चौथी पंडूबी थी इसको अब नवसेना में सामिल कर लिया गया है उसी तरह आइनस करंज 2018 में इसका जलावतरण हुआ 2021 में सामिल हो गई आइनस वेला इसका जलावतरण 12 नॉव्बर 2020 को हुआ और यह 25 नॉवंबर 2021 को यह सामिल हो गई आगे आले बने टाइम में 2022 में यह सामिल हो जाएगी आइनस वागीर और फिर 2000 आगे जो टाइम आए उसमें कौन से दिखते हैं हिंदु धर्म त्याग कर इसाई बने देवा सहायम पिल्लाई के को निधन के 270 वसबाद संतकादा जदिया गया यह कौन थे कौन दोस्तों देवा सहायम पिल्लाई यह इनका जन्म 23 अप्रेल को कन्या कुमारी में हुआ था इनका मूल नाम नील कांत पिल्लाई था 1745 में इसाई धर्म अपनाने के बाद इनका नाम क्या होगा लेजारूस इनके 147 को गोली मार करते की गई जन्म 23 अप्रेल को बूल नाम नील कांत पिल्लाई और यह कहां के थे यह कन्या कुमारी त्वार्वत में इस संतका दर्जा प्राप्त करने वाले बार्त के पहले यह सब्सक्राइब करने वाले पहले आम भाती कौन बने हैं इनके निधन के 270 बाद वर्स बाद इनको संत्का दर्जा दिया गया है इनका up का दम नाडान के ठेट करने का देए अगींफ और यूिप यह पास्नाओ उर्ण से जिलखन्ड परिश्तेशन और इसका मा तrates दिया गया गया मा बराही देविधल धाम कर दिया गया है। उसका नांग बजल के कर गया है मा बराही देवी धाम और इसी तरह MP के जो इंडॉर डिस्टिक में पाताल पानी जो इस्टेशन था इसका नाम अब बदलकर आदिवासी सवतंता से नानी टट्या भील के नाम पर कर दिया गया है इनको इंडियन रॉबिन हुड कहा जाता था क्यों कि क्यों कहा जाता अब उसका नाम बदलकर टट्या भील के नाम पर रख दिया जाएगा इसी तरह दान्दूपुर का नाम मा बराही देविधाम कर दिया जाएगा आद में पहले हो चुके हैं जैसे हभीब गंज इसका नाम बदलकर अब रानी कमलापती इस्टेशन कर दिया गया है यह यह कौन सा इस्टीशन अ यह दानी कमलापती स्टेशन किसका नाम बतलकर दिया गया है इसका नाम बदलकर दिया गया है यह कि मुगल सराय इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया इसका नाम बदल के दीन्दयाल उपा Raphaмы कर दिया गया है इसका नाम बदल किया प्रियागराद जंक्षन कर दिया गया है अगली इंफ़र्मेशन दिखते हैं यूएन डव्लू टी ओ द्वारा यूएन डव्लू टी ओ द्वारा पोचम पल्ली सर्वस्ट पर्यटन गाउं के रूप में चैनित दो दिसमब 2021 को मैडिट स्पेन में संयुक्त राष्ट बिष्ट पर्यटन संगठन महासभा यूएन डव्लू टी ओ इसकी 24 सत्र में तिलंगाना की पोचम पल्ली गाउं को गाउं को पर्यटन है तू सरुस्ट गाउं के रूप में चैनित किया गया यह तिलंगाना की नलकुंडा जिले में इस्तित सब्सक्राइब जाता है 2004 में इस इकत सहली को जी आई टेक प्रदांद किया गया इकत है एक मलेशिया इंडियोनेशिया ही शब्द है जिसका जो अर्थ है यह तो यह जो पोचम पल्ली गाउं है उसको जब यूएन डव्लू टीओ दोरा सरुस्ट पर्यटन गाउं के अंतराष्टी फिल्म महस्तों गोवा में संपन 28 से महायर सब्सक्राइब टो सफॉर्चि प्रोकॉस कश्र पर टीर्टन धाझ हुथ पश्राष्ट में और хорошо देवार्ट। ब्यमवार्ट को भी कि इंद्रेश्ट मोलिना इनकी Все dennis को दिया गया को इसमें ये इंपॉर्टन डावाइड हो पूछा आइसी एफटी यूनिसको गांधि पढ़ाक ये किसको दिया कि इसके लिए महामद सलेह हारुन की फिल्म लिगूई दा सेक्रेट बांड को दिया गया इसी एफटी यूनिसको कप पुरसकार आइसी एफटी यूनिसको गांधी पतक पुरसकार है यह महामद सलेह हारुन की फिल्म लिगूई दा सेक्रेट बांड को दिया गया इंडियन फ यूनिसको का जो यू सी सी एन है यूनिसको को जो क्रियेटिव सिटीज नेटवर्क है उसके तहट से नगर को सामिल कर लिया गया है तो यह जो यून सी सी एन है इसके तहट किनकी छेत्रों के हिसाब से सहरों को इस नेटवर्क में सामिल किया जाता है तो इसके लिए जो कटे है कर लिया घटेक्री में मुंबई को सामिल किया गया है गैस्टोर से यह सुरू किया गया यह जो कटेगरी है इस तरह के रहतनात्मिक सहरों के नेटवर्क में शामिल करने के लिए इसको 2004 से सुरू किया गया सहरी सतत्विकास है तो अब तक 90 देशों के 295 साहर इसमें सामिल हो चुके हैं हमारा अगली information क्या है कैसर एहिंद अर्परदेश की राजिय्टि तितली तो 13 है किस तरह की इसका बैग्यानिक नाम 2 पर से मतलब कि भारत की शमराध सब्सक्राइब पएल्पर उस इम्परियलिस कि यह कहां पाई जाती है दोस्तों यह पूरी हिमाले के चहरा जो में छे हजार से दसजार फिट के उचाई पर पाई जाती है नेपाल भुटान म्यामार लावोस भी अधनाम दच्छडी चीन में भी यह पाई जाती है अब देखते हैं अगली इंफॉर्मेशन रच्छक यह रच्छक है क्या यह सड़क सुरच्छा पाहल है उडिसा गवर्मेंट की इसकी तहट यह क्या करेंगे तीस हजार सुरच्छा सड़क की दुरुगटना होती है उनके प्रथम परत्किया जो फर्स्ट एड होती है उसके इनको प्रसिचित किया जाएगा जो गोल्डेन होता है कि मतलब कि उस दोरान अगर उनको पहुचा दिया जाए तो उनको बचाया जा सकता है उस चीज के लिए उडिसा गवर्मेंट की पाहल है अगली इंफॉर्मेशन जन सेवक योजना यह क्या है यह नाग्रिकों के दर नाग्रिकों के दरवाजे तक सरकारी सेवाओं को पहुचाने के लिए कर्णाटक सरकार दोरा एक उनलाइन पूर्टर लॉंच किया गया है इसके तहट लोग अपने घर पर 56 सरकारी सेवाओं की डिलिवरी प्राप्त कर सकते हैं जिनमें रियाश्यों दरों पर राशन की हो सब्सक्राइब करनाटक के सरकार के दौर एक उनलाइन प्रोटर जाली किया गया जन सेवक योजना इसका नाम है इसके तहट क्या होगा नाग्रियों के दरवाजे तक सरकारी से वाए पहुंचेंगे जो हमारी इंटरनेशनल करेंटेफेर हैं उनमें देख लेतें क्या है संयुक्त राष्ट जल्वाई परिवयतन सम्मेलन जो कॉप 26 है यह कहां संपन हुआ यह ग्लासगो में संपन हुआ तो 31 अक्टूबर से 13 नॉम्बर 2021 तक स्कॉर्ट लेंड के ग्लासगो में संपन हुआ संपन हुआ इसमें एक सोबीस देशकों के सासन मुखो सइथ 197 देशकों के पचीस अजा प्रत्नियों ने भाग लिए इसमें जो में बात हुए इसमें में फोकस रूप से इसमें चर्चा की गए इसमें क्या क्या है कि सदी के अंग तक किसी भी तरीके से 1.5 डिग्रेट से ज्यादा के टेंप्रेटर को नहीं बढ़ने दिया जाएगा उसी पर चर्चा हुई इसमें प्येम मोदी के दोरा जो महतुपूर बाते की कि भारत कौन-कौन से प्रयास जलवाई परवयतन को मिट्रा मिटिगेशन करने के लिए कर रहा है उसको रोकने के लिए कर रहा है त तो भारत में गयर जीवास में जो उर्जा चमता है जो नॉन फोसिल एनर्जी के अपसिटी है उसको 2030 तक पांसो गिगावाट तक पहुचाया जाएगा 2030 तक अपनी 50% उर्जा वर्सक्ताओं को जीनियोबल एनर्जी के माद्यम से पूरा करेगा भारत कुल जो सब्सक्राइब करना तो भारत में जो वादे किये हम 27 तक निर्जीरो कार्बन को इमीशन के लच को प्राप्त कर लेंगे मतलब कार्बन नीट्राल्टी को हम 2030 तक पांसो गिगावाट तक पहुचा देंगे 50% जो हमारी उर्जा की अवस्ता है उसको जीनियोबल एनर्जी से प्राप्त करेंगे 2030 तक जो प्रोजेक्टेड जो हमारा कारबन उस्तरजन है 2030 तक उसमें वन बिलियन टन की कमिल आएंगे और अर्थबवस्ता कि जो कारबन इंटेंसिटी है उसको 45% से भी कम कर देंगे यहीं पर प्रदान मुन्तरी मोदी ने इस अगले दिन एक्सलेटिं इसका अमेरिका कौन साथ बना इसी कॉप 26 के दौरान यूसे के जो बिसेस राजदो जान कह रहे हैं उन्होंने इस संगठन पर आएसे जो अंतरस्टी संगठन इस पर हस्ताचत किया इस संगठन बनाने की घोशना की गई इसमें इसका है इसका है गुरुगराम में है जो भ इसके बीच के जो देश हैं वह जहां पर सूरत की ज्यादा पड़ती है वह इस देश के मतलब इस संगठन में सामिल हो रहे तो अमेरिका कौन सा देश बना इसमें सामिल होने वाला एक सुए कौन सा बना मिसाइल पर इच्छड के तार जो अगली इन्फरमेशन है मिसाइल इसको अंत्रिच में नश्ट कर दिया इस मिसाइल के प्रहार से लच्ची तो पग्रा भिखंडित हो गया और मलभा पूरे अंत्रिच में फैल गया इसकी अमेरिका ने युएसे ने निंदा किया और जो साथ आंत्रिच याती रह रहे हैं इसका इसकी वज़ासे जो आपने किया इसकी वज़ासे उनको एक सरूंड लेनी पड़ी। इस अंत्रिच में रहे हैं इसकी वज़ासे दो रषिया के और जर्मनी वज़ासे अमेरिका ने की तो आपको यह याद आफगानिस्तान पर 8 देशों के चेत्री सुरच्छा समवाद नए दिल्ली में संपन हुआ तो आपसे अगर यह पूछा जा है कि दिल्ली सेटी डाइलाग किससे संपन नेता है तो आफगानिस्तान को लेकि यह अगर इसमें आप्षन में अगर यह आएगा कि आपको यह टिक करना एक नई दिलमी पार चिरांद सेक्योरित लाइए EXT द्रलीर पर सेड़ाकब्र भारत रूसर इरान उजबेकिस्तां टुर्कमेणिस्तं करिकिerei किया गया था लेकिन वो नहीं आये इस संभेलन की मुद्बो roughly कि परबाब ताक्राण के समभणांद हैoooo इसमें आतंकवाद, नसीले पदातों की तसकरी, शीमा पासे घुसपैट, समुद्री मार्गों से बढ़ते खत्रे पर भी चर्चा की गई अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं, अगली इंफॉर्मेशन क्या है, इंजिन्यूटी हेलिकाप्टर ने नवंबर 2021 तक मंगल गरापर 15 उड़ाने संपन लेगी, तो अमेरिका की जो अंत्रिश एजनसी नासा है, इसके दोरा जो मंगल मिसन 2000 के तहत, फरवरी 2021 को मंगल पर उ उड़ान बढ़ने वाला पहला हेलिकाप्टर है, तो आपको यह याद रखना है कि इंजिन्यूटी है क्या, यह नासा का एक हेलिकाप्टर है, जो परसीवरेंस रोवर के साथ मंगल मिसन मंगल पर गया, और यह प्रिथवी के बाहर किसी अंध गरापर उड़ान बढ़ने ग्रेंस को अमेरिकी अंध इजनसी नासा ने कलिफोर्निया से स्पेस कंपणी का एक डबल इस्टेरोयड डिड़ाए डी डायरेकशन टेस्ट डांट डैरेकशं इसका अंतृच है पचीसों फुट चोड़े एक डीडी मॉस नाम के एक बड़े इस्टेरोइड के चारों चक सब्सक्राइब करोड़ किलोमीटर प्रतिगंटे की गति होगी वह जो इस गूम रहा है और जो इसमें प्रतिगंटा इसकी गति से टक्र मारेगा जिसके उसकी दिशा मुड़ जाएगी एक इस्तिरोड का मारक बदलने के लिए अगली इंफॉर्मेशन क्या है भारत फ्रांस के बीच रच्छा सभी बढ़ाने को दोनों देशों के वारता में शमति हैं तो 6 नमबर 2021 को फ्रांस के साल भारत की 35 वे पैंटिसवी रणनेतिक वारता संपन होई यह कहां संपन हो यह प इसमें किन मुद्धों पर चाचा की गई आतंकी खत्रों वानतराश्टी तो को लिके चाचा की गई रणनीतिक जो सही होगे जैसे गुपतु सुजनाओं को साजा करना इन सब चीजि़ों पर लिके चाचा की गई तो यह भारत और फ्रांस की बीच में जो चाचा हुई कहां पहली बार यह ग्लोबल ड्रक पॉल्सी इंडेक्स जारी किया गया यहां दवा निती पांच ब्यापक आयामों में संचालिट पच्छतर संकेत को पर आधारी थे इसमें क्या क्या इसमें पहला इस्तान नार्वे को मिला इसको सिर्फ इतना ही याद रखना है अगली सब्सक्राइब को 24 नंबर को b Copy सबाद ने बांगला तेस को शुटशी स करने में संभद करने संब्दित एक शुब्सक्राह को सविकार कर लिए किसमें क्या होता है कि दे देश को लगाता ह obligations we च्छाओं में तीन में से कम से कम दो मांदंडों को हासिल करना है और गीपी कम से कम बारासो तीस डॉलर या उससे अधिक होनी चाहिए तो इसमें बांगलादेश के सुचकांक में जो इसकोर्थ है बांगलादेश का वो पचेतर पॉइंट फॉर था जबकि आवसक्ता किते कि से 60 किते हैं तो बांगलादेश मामले में इस कटेगरी में आ गया पर क्रेप्टा जीडीपी जो है बांगलादेश की वह दोहजार चौसट डॉलर है और जबकि चाहिए कि बारसो तीस डानर यह इस से अधिक हुन चाहिए तो इसमें बांगलादेश आगया आगया आर्थि कि बांगलादेश के पूर सीजाय इनको 11 साल के सजा हुई मनीन वाली को राष्टी आवकास घोसित करने के लिए नियुयार्क से महिला सांसत कैडूलीन वी मैलोनी द्वारा पतनेदी सबा में दीप वाली डे एक्ट पेस किया गया तो दीपा वाली को एक राष्टी आवका देखते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन देश में सबसे लंबे एक्सप्रेस वे पूर्वान चले एक्सप्रेस वे का उद्गाटन तो यह जैसे इसका उद्गाटन हुआ यह सबसे लंबा एक्सप्रेस बन गया सोले नॉबंबद दोहजार एक्सप्रेस को प्रियमोदी दौरा सुल्तानपुर से उद्गाटन इसका किया गया इसकी लंबाई कितने हैं इसकी लंबाई 341 किलोमेटर है यह कहां से कहां के बीच में होगा यह लखनव से गाजीपूर के बीच में होगा अन्य इसमें इसमें दो तीन चार पांच छे सार आठ नौ डिस्टिक्स से पास होता हुआ यह गाजी पुट पहुंचेगा तो इसकी टोटल जो लेंद्ध होगी कितनी होगी तीन सो एक तालिस किलियोमेटर इसका नाम क्या है पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे इसको प्रियम मोदी द्वारे इसक दो हजाद जैसे विमाने उन्हें एक्सप्रेस्वे पर लेंडिक वा टेक आफ कर अपनी सक्तिका प्रदर्शन किया तो इस पे जो एक्सप्रेस्वे जो बंदा पुर्वांचल इसका उद्गंटल प्रदी नहीं किया इसमें सुकोई 30 मिराज दो हजाद ने अपना सक्तिका के बीच घंगा एक्सप्रेस्वे तो गंडगा एक्सप्रेस्वे ह्सक्राइब गंगा मिराट से प्र्याग तौरा हो जाएगा है अगREE में देश के सबसे बड़े अंता इसका नाम का है नोड़ा इंटरनेशनल ग्रीन फिल्ड एयरपूर्ट प्रिया मोदी दौरा पचीस नॉम्बर को इसको सिल अन्यास के साथ ही यह जो दुनिया की सबसे बड़े हुआ हैं उसमें सबसे पहला इस्तान किंग फाद एयरपूर्ट है सौधी अरप का उसके डेनव यूपी का पाच्वा इंटरनेशनल एयरपूर्ट है यह बंदा चार्चर नहीं पूरा होगा दोजाट चौबिस से ऑपरेशनल हो जाएगा यहां पर उड़ान चलू हो जाएंगी तो नोड़ा के देश में सबसे बड़ा अंतरश्ती हवाई अध्ड़ होगा कहां पर यह चार्चर नोड़ा में इसका नाम क्या जेवर जगा जेवर नोड़ा में वहीं पे बन रहा है अगली इंफ्वर्मेशन क्या है आरभी आई डिटेल डारेक्ट योजना बारा नवंबर को छोटे निवर्चों को सरकारी प्रतिव्यों निवेश को आसान बनाने जो छोटे न यूजना के परिपकोता लाब भी सीधिये अपने बचत खाते में प्राप्त कर सकेंगे इसके लिए क्या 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 आर्बिया के पास उनको एक से आदिफ हो गई है यह पांचवा संस्कान था इसमें जो सबसे बड़ी इंफोर्मेशन यह बताइगे कि देश में महिलाओं की संक्या पुर्षों के तुलना में बीस ज्यादा हो गई अगर एक हजार में काउंट के जाता है इसको तो एक हजार पीस हो गया है सहरों के तुलना में गों में यह लिंगानपा। ज़्यादा ब closing महिलाए और इक हजार पुर्षों सबसे जाता कहार बढ़ाए वह बिहार में बढ़ा है एक हजार पुर्षों की तुलना में एक हजार नब्दे महिला हो गई है यूपी में कितना है यूपे में एक हजार सत्रा महिला हैं एक हजार पूर्सों की तुल्णा में अब देख लेते हैं इसमें टी अफार जो टोटल फेटलिटी लेट है कुल प्रजननदर है वह दो ऑजार तार्गेट है उससे कम हो गया है बिहार में कितना यह 3.0 है यूपी में कितना टू-पूई फूंट फू पांची स्टेट ऐसे हैं जहां पे यह 2.1 से ज़ादा है बाकि सब जगाए 2.1 से कम हो गई हैं यह जैदा है यह जिसे भिहार हो गय अगर दी इंफर्मेशन क्या है चीनी उत्पाद चीनी उत्पाद नहीं हुआ इंसा के अंसाथ इंसा एक संस्ता है इसमा इसका फुल पॉम क्या है इंडियन शूगर मिल एस्टोसियेशन इसके द्वारा ये बताया गया कि जो सितंबर अक्टूबर में चीनी का जो उत्पादन है वो 305 लाग टन रहा इसमें क्या बता है सबसे ज़्यादा जो उत्पादन हुआ चीनी का वो महाराष्ट में 123 लाग टन उसके बाद यूपी में 113 लाग टन और करना टक तो सबसे बता है महाराष्ट में उसके बाद यूपी में फिर उत्पादन करते हैं इन तीनों के अलावा तीन इस तर पर इस निवर्धन पर जाता है उनको बनाया जाता है उन्हीं के आधार पर यह रैंकिंग प्रदान की जाती है कि वहाँ पर कितना नहीं तो इस इस तरह से जैसे कि कौन कौन से स्टर्स में लिए जाते हैं प्रसव पूर स्वास्त विद्या के उपलब्धता कैसी है पढ़ाई के लिए वर्स के वर्स इस्कूल में इस्थती के तिया सफाई पेजल बिजली घर संपत्ति बैंक खाते यह सब शामिल करके इस निधनता सुच उसके बाद थर नंबर पर यूपी है तो सबसे ज़्यादा गरीव स्टेट बिहार उसके बाद जारगन फिर यूपी है 37.79 के साथ और सबसे कम जो निधनता है वो कहा है के रल में 0.71 सबसे कम निधनता के रल में है अगली इंफॉर्मेशन क्या है भारत का चलिसवां अंतर सबस्क्राइब कर दोस्तों आत्मिरबर भारत पार्टनर कंट्री बंगलादेश और फोकस कंट्री कौन सथा अफगानिस्तान वा इरान अगले साल जो इसकी 2022 मनाया जाएगा अंतरस्टी बैपर में होगा यहीं पर प्रगती मैदान में और इसकी थीम क्या होगी वोकल फॉ पार्टनर कंट्री बंगलादेश फोकस कंट्री अफगानिस्तान वा इरान अग्ली इंफर्मेशन है सचेथ पोर्टल यह किसके द्वारा जारी किया गया इसमें क्या कहा गया कि जो डिश्टल जिर्ण पर भारत में एक तो 600 अवाइद लोन एप चल रहे थे तो उन्हीं के सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इस तरीके से इस पोर्टल पे जारी करने के लिए सब्सक्राइब जो सिकायते आई थी कि तरह की आ जाएं लोनेपके खिलाब तो महारा लिएं टो साचेथ कि सरकारी प्रत्वूती बाजार में खुद्रान निवेशकों की पहुंच बढ़ाना सरकारी प्रत्वूती बाजार में खुद्रान निवेशकों की पहुंच बढ़ाना निवेशक के हवाले से आनलाइन सरकारी प्रतिभूति खाते आसाने से खोल सकेंगे और उन प्रतिभूतियों करक्रकाओं कर सकते हैं यह सेवा नियुसुल को कि दूसरी योजना क्या है और भी आई एक लोगपाल योजना यह किस चीज़ के लिए इसकायत को दूर करने वाले करने वाली प्राणाली कि जहां ग्रहक अपनी सिकायते दर्ज कर सकते हैं दस्तावेज की इस्तरी जान सकते हैं और फीड़ बैक दे सकते हैं बहुभासि टोल फी नंबर पे भी सिकायतों का समधान किया जाएगा तो दो योजना यह नहीं जारी कि एक तो खुद्रा प्रतिभूतियों में खुद् को बढ़ावा देने के लिए और लोगों को अर्शकर्षित करने के लिए भारती रेलवे द्वारा भारत गवर्णों की शुरुवात की घुष्णा की गई यह कंपणियों संचालित की जाएंगे और भी से उन पर चलेंगी इसके तरहत कोई भी जो टूर आप रहता है यह संचालन के लिए भारती रेलवे से जो ट्रेन है उनको पट्टे पर ले सकेगा इस बेवस्था कि अवदी दो वस और दिक्तम पूरा उसका कोडल जीवन जो है उतनी रहेगी इसके ताथ क्या होगा कि जो अपरेटर है अपरेटर को मार्ग पढ़ाव प्रदान की जाने में सिवाएं और सबसे महारत पूर्ण सुल्क तई करने की सथनता है तो इससे क्या मतलब यह भारत गुर्ण ट्रेन है यह परेटर ब्युशा को बढ़ावा देने के लिए यह मंत्राले द्वारा जारी कि इसके तक क्या होगा कोई भी निजी आदमी इन ट्रेनों को पट्टे पर भारत सरकार से ले सकता है और फिर उसका मूल अपने हिसाब से तई कर सकता है इस ते क्या होगा परिटन को बढ़ाव दी जा जाएगा और जो बहतरीन सुवदा है वो जो बहुसाई है उस पर प्रदान कर सकेगा एक information क्या है उब्वोक्ता मंतराले द्वारा जो Minister है उब्वोक्ता मंतराले ग्म्तिवाद उन्हों ने का किया तन्जावू यह तमिल लडू में एपसी आइद्वारे का उद्वाटन किया है तो देश का पहला का संग्राल है जह कहा खोला गया आप देख लेकिए हैं उनके के बारे में मिस अर्थ व्रसकार प्रतनी कि लिए विकास और गांधी प्रतका 2019 कि संस्ता को दिया गया यह संस्ता एक प्रथम है यह कमजोर वर्ग को बच्चों के लिए गुडवत्ता पुरस्का उपलब्द कराने के लिए इस संस्ता यह प्राइमरी एजुकेशन को लोगे रिपोर्ट भी जारी करती है तो इस संस्ता को यह सांती निसस्तिकरण विकास है तो इंद्रा गांधी पुरस्कार 2021 से नवाजा पूर इंद्रा पुर अविर जो इंपोर्टन होता है दूसरा सबसे ज्यादा होता है यह विड्स निधन नष्ट नेंटजाटी यह कौन थे यस्वी कवी थे इंका निधन गया इंपंट नियुक्तिया देख लेते हैं इंटर पॉल की नए अरभ अमीरात सी तो प्रभंदक निदेशक बनी हैं गीता गोपिनाथ कनाड़ा की नई रच्छा मंत्री अनिता आनंद के भारती मूलके हैं यह कनाड़ा की नई रच्छा मंत्री बनी है विविद देख लेते हैं समयने के कौन-कौन से स्ट्रिक मैक्स जो भारत सिंगापु थालेंड के पारत के बीच में होता है यह सका थर्ड नंबर का संसक्रान था अंडबार में इसका हुआ अमरित पॉर्टल भारत ने कौब पर प्रस्थान में प्रस्थान कोड नाम से अप्ततिय सुरच्छा भ्यास है मुंबई के जो अप्ततिय सुरच्छा भ्यास अउज्थ किया गया यह हर छे महिने में आजूद किया जाता है इसी का नाम अभ्यास प्रस्थान है एक सब्सक्राइब भारत मालदीवा सिलंका के बीच में दोस्ति नाम का अभ्यास होता है नौसेने का है यह माला बाद जो अभ्यास है इसमें कौन-कौन से इस इस बहुत है इन 40 के बीच में यह माला बाद 2020 हुआ नहरू दा डिबेट डिफाइंडिया ये किसकी बुक है ये त्रिपूर दमन सिंग वा अदिल हुसेन ये इनकी बुक है होम इंदा वर्ड एममर किसकी बुक है ये अमर सेन की बुक है लाल सलाम किसकी बुक है इसमिती इरानी की बुक है दा फ्रेक्चर्ड हिमालाई इंडिया चाइना तिब्बत निरुपमराओ की बूख है कंटेस्टेड लेंड इंडिया चाइना ये करके बूख किसकी है ये महरूफ मरूफ रजा की बूख है खेल कुद की इंफर्मेशन देख लेते हैं बैटमिंटन में यह थामस क्प पूर सुका ये इसका बीजिता कौन वह इंडोनेश्या उबेट चाइना उबेर कप जो बैटमिंटन में यह महिला के दोड़ा खेला जाता है जिए इसका कौन रही चाइना और विजिता जापान य प्रिस्म महिला एकल बीजेता में आन्शियोंग जो दच्छिल कोरिया के वह वह वीजेता रही वह वीजेता कौन तहीं यह पीवी सिंदो रही वीजेता इसकी सईयद मुस्ताक अली ट्राफी 2021 की कि बीजेता कौन रहा यह वीजेता तमिल नाडवी स्टेट रहा पदात्रपर मुख नियुक्त हुए यह इन्होंने द्रविड का इस्थान लिया जो भारती के कोच बन चुके हैं टेस्ट पारी में सभी दस बिकट लेने वाले न्युजेलंड के गेंदबाज कौन बने है एजाद पटेल दुनिया कैसे तीसरे गेंदबाज बने हैं जिन्होंने कि यह खिलाडी है गुल्फ के इनके लिए मार्व प्रसस्त हुआ आई सीसी ट्वंटी वर्ल्ड कप दोहजार एक्टीस सतवा संस्क्राण था इसकी मेजबानी भारत ने की लेकिन कोवीट की वज़ा से इसका आयोजन यूजिलंड को हरा के इसने मतब कि फाइनल में न्यू गया आगली देखते हैं अगली देखते हैं इस याई तिरंजाजी चैंपिनशी दोजारी की सिब्धार्थ। बाहत किती पतक जीता साथ पतक जीता समय इसमें तरंदाजी चैंपिएंशिप 2021 का आज जो लुगा रच्छल कोरिया इंपोर्टन डेस कौन-कौन से चाउदा नॉबंबर को यह मना जाता है इसकी थिम क्या थी एकसे टुडाइप टीश के यह इसकी थे मैं जाता है कि और इंडी वर्ड अगेंस्ट ओमें नौ प्रवरी और उसके आगे करेंट अफेर को दिखेंगे दन्य वाद दोस्तों हमने पिछले वीडियो में जनवरी महीने के करेंट अफेर को कबर करेंगे तो उसमें पहली करेंट अफेर की न्यूज है वो है हेलिकाप्टर दुरगटना में सीडियस वीपिन रावत का निरन आठ डिसंबर 2021 को तमिल नाडू के निलगरी डिस्टिक में कुनूर में एक हेलिकाप्टर दुरगटना में भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाप सीडियस बीचंजल वीपिन रावत वो उनकी पत् हेलिकाप्टर का जोन लिया गया फिर एयर मार्शल मानवेन सिंग की अध्यचता में दुरगटना की कार्णों की जाच के लिए तीन समिती तीन सदस्यों की एक समिती घठत के गई तो हमको याद क्या रखना है दोस्तों कि जो हेलिकाप्टर दुरगटना हुई है सिब मेंनिरमित मिसाइल से पहला युद्दव问 आईनस खुकरी को सवा मुक्त कर दीया गया है तो इसको dar to सवा मुक्त कर दिया कि देश में निर्मित मिशाय won से लेस पहला उद्ध पूत है इसका निर्माळ कि इसके मजगां मजगां कि exclusion of सित मजगां से भाट से प्लस कि दौाई में इसके द्वारे इसका निर्माड किया जाता है अब देख लेते हैं तो यह है क्या दोस्तों आयन शुक्री देश में निर्मित मिसाइल से लेस पहला युद्वोथ था बत्तिस वद्वत तो इसको सेवा के पास शाथ सेवा मुक्त कर दिया गया है देखते हैं अंगली और रसिया का जो एंप्यो संगठन और यह इसना इसनगठन अ भारत का ढिएडियो इन दोनों के द्वारा ऑगोण हैं ब्रहन बनाई जा रहे हैं और रूस की मस्कोवा निदी इसके नाम पर रखा गया है इसको आप जो इसके नए ने संस्क्राइल बन गए हैं उनको कहीं से भी लॉंच किया जा सकता है हवा से पानी से या जो मोबाइल विकल होते हैं उनसे भी इसको लॉंच किया जा सकता है यह क्या है तो तो यह सूपर सोनिक क्रूज मिसाइल है मिसाइल कहों इसकी स्पीड है हवा की स्पीड से अभंत की स्पीड से बहुत ज्यादा होती यह क्या एक intercontinental ब्रम्बोस बनाया जा रहा है इसके जो सब्सक्राइब की होगी तो इसको किस तरीकी की मिसाइल कहा जाएगा इसको हाइपर्सोनिक तो इसकी क्यों इसकी गती जो है साथ से एस आर एस एम यह है क्या दोस्तों यह सौट रेंज सर्फिस्टू एयर मिसाइल है मतलब कि सथा से हवाय में मार करने वाली छोटे दूरी की मिसाइल है इसकी रेंज कितनी है पंदरा किलोमेटर तो इसको लॉंच किया गया है भी तो साथ दिसंबर को तो आप से पूछा पंदरा किलोमेटर की है और यह क्या करेगी आकास जाने वाले खत्रों को या मिसाइल आकास में ही दोस्त कर देगी अगली इंफॉर्मेशन क्या है प्रलाय मिसाइल प्रलाय मिसाइल है क्या यह सर्फिस से एयर में मार करने वाली यह मिसाइल है इसको किस ने बनाया इसको ड वाइल लॉंचर है जो चलते हुए वहिकल है उनसे भी लॉंच किया जा सकता है यह सब्सक्राइब बनाई गई है एक इंफोर्मेशन यह है कि डिफेंस सेक्टर में कितना है अभी इसमें जो मैक्सिमम जो उपग्रह है वह यूए से के लिए चार देशों के साथ 132 मिलियन यूरों का अनुबंद हुआ है इसके द्वाला चार देशों के साथ 132 मिलियन यूरों का कॉंट्रेक्ट किया गया है यह क्या करें से उनके उपग्रहों का यह प्रक्षे पड़ करेंगे अब देखिए अगली इंफॉर्मेशन हमारी क्या है जहांसी रेल्वे जहांसी रेल्वे इस्टेशन का नाम बदल क अब क्या हो गया है बिरांगना लच्षमिवाई रेल्वे इस्टेशन हो गया है कि देखते हैं कोलकत्ता की दुर्गा पुजा यूनेसको की अमूर्त संस्क्रित बिरासत की सूची में सामिल हो गई है 13-18 दिसंबर को यूनेसकी की जो अंतर सरकारी समित की पेरिस में संपन संकीतन है बनाने की परंपरागत संकीतन बनाने की जो परंपरागत कला है वो है तो पंजाब की एक समुदाब इसकी पीतल बनाने की परंपरागत कला यूग है इसमें सामिल है तो अभी हाल ही में किसको सामिल कर लिया गया है यूनेसको की जो अमूर्स संस्कित बिरासत की सूची है उसमें कुलकत्ता की दुर्गा गौमूल संसादन की खोजवा अन्समुद्री अध्यन है तो यह एक योजना लांच की गए जिसका नाम है समुद्रियान पर योजना इससे पहले इससे पहले नेशनल इंस्टिट आप ओसीन टेक्नलोजी जो एन आई ओटी है हमारा चन्नाई में इसके द्वारा एक परसनल इ गहराई तक समुद्रें जा सकता था अब इसके पहले जो अब यह समुद्रियान लांच करने लेकिन अभी यह समुद्रियान पर योजना लांच हुए या जो ब्रसन का क्डीप और दूसिन मिशन है उसका उन्रमाण की निर्माण किया जो तीन मनुद्र्रियों को 6000 मिड़ पर्योजनों को लांच करने के साथ ही भारत समुद की गहराईयों में जाने की छमता वाले जो ग्रुप देश है जो कौन-कौन से इसमें सामिल है यूसे रशिया है जापान है फ्रांस है चाइना अब यह इसमें सामिल हो जाएगा इंडिया तो इस तरह की जो देश हैं मतलब जो पर्योजना है इसके तरह होगा किया दोस्तों इसके तरह 6,000 की गहराई में ले जाए जाएगा और इसको बमूल संसादन है वह आनसा मुद्री जो अद्धन किया जाएगा इसके तहर किया जाएगा 26 डिसंबर 2020 को ब्रंभोज सूपर सोनी क्रूज मिसाइल के उत्पादन के लिए ब्रंभोज बिनिर्माड के इंड का लखनो में सिलान्यास किया गया यह डियाड़ी ओ और जो रुसिया की इंपी ओ मैसीनो इस्त्रोनई का इस्त्रोनईया रूस की कंपनी है उसका यह संयूट उपक्रम है नामकरन इसका ब्रंभुत और मस्कुवा रूस की नदीज जो है उसके नाम पर रखा गया है अब इसमें होगा किया दो सौ एकड़ भ कि लेब रच्छा प्रॉद्दों की परिच्ट केंद्र का भी यहां पर सिल्हा न्यास किया गया है महिलाओं के बिवाह की कानूनी आयो में ब्रिद्धी इसके लिए कौन से कमटी बनाए गए थी जया जेटली समिति अब इसके तहट कि हुआ कि 18 से बढ़ा का जो महिलाओं को केंद्री मंत्री मंदल ने महिलाओं की कानूनी उम्र को 18 से बढ़ा कर 21 करने का फैसला किया है या फैसला जया जिटली की नेत्रुत वाले पैनल की सिफारिश पर आतारित है इसके पहले जो मिनिस्ट्री आफ ओमाइन चायल डेवलप्मेंट है महिलाओं पर एक समिति चाहिए जो कि पूर्सों की बीकी से अदूसरी बात है इससे उनके हिल्थ में सब चीजों में सुधार रहेगा विवा से लेटे जो हिंदु द्रम में जैसे कार्णून है तो हिंदू के लिए हिंदु बिवा अधनियम 1955 है इसी कितार लड़कियों की उम्र 18 वर्स है और तो हजारी किस को सुषासन दिवस के अउसर पर प्रसासनी सुधार और लोग सिकायत विभाग द्वारा या सुचकांग जारी किया गया इस सुचका में दस चेत्रों के 38 संकेत्र सामिल है वो 10 शाषन समाज कल्याड़ विगास नाइक और सारवजनिक शुरचा पर्यावरण नागरिक केंदित शाषन यह जो दस संक्छेत्र है इनके अठावन संकेत को सामिल किया गया और उस हिसाथ से जो राज्य है और पहाड़ी छेत्र के राज्य है इन्हें पहला इस्तान में पहला इस्तान दिल्ली को मिला एक राज्य में पहला स्थान बी में जो गुड गवर्नेंस में और पुर्वत्य में पहला स्थान मिजोरम का यूटी में दिल लिखा अगली इंफर्मेशन क्या है चौथा राज स्वास्त सुचकांग जारी हुआ है यह 27 सितंबर को नीटी आयो नीटी आयोग के द्वारा केंद्री स्वास्त स्वास्त मंतराला है और सहयोग से जारी किया गया 27 दिसम्ब 2020 इसका सीर सक्या था हिल्दी स्टेट प्रोग्रेसिव इंडिया यह किस पर बेस्ट है यह स्वास्त परणा सासन और सूचना और प्रमुक इंपूट्स इन सब परक्लियाओं पर यह आधारीत है इसमें समग को बड़े राज्यों में मिजोरम का यूटि में पहला अस्तां दागर नागर होएली का और प्रगती में जो सबसे चुदार कर रहा हुए है तो राज सबस्जास सोचकर नंड में पहला किसको मिला कि रल को अब अब स擊 महाराष्ट में बैल गारी दौड़ की अनुमती इसोन Пока सुलाभ 221 को सुम्स्म Lebens को डया 207 महाराष्ट महारास्ट को राज महारास्ट बैल गारंगी द ौड़ा दौड़ की अनुमती दे दे दी ग ए इस्पैसिलि ये जो बैल गाड़ी की दोड़ होती है ये पुड़े हो पट्चेमी महरास्टन में याजंट की जाती है ये चार्सो साल पुरानी परंपरा हैद अव्या करने की बार बार उठीर है उसी को ध्यान में लेखते हुए सुप्रेम कोट ने दीडाजिकित है मैंसे में इक मैंने कट रहिए तो यह इस्पेसली किस्ष्यत में होती है महाराष्ट के पोड़े ओंपश्यमी महाराष्ट में वहां की 400 साल पुरानी परंपरा है तो इसकी अनुमती सुप्रीम कुर्टियोदारा दे दे गई है मालाबार ट्री निम्फ गोवा की राज़तितली घोसित तो गोवा की राज़तितली किसको घोसित किया गया है जो मालाबार ट्री निम्फ है उसको गोवा की राज़तितली घोसित कर दिया गया है सोला दिसंबर को चुराओं में पाचवा जो गोवा पच्छी महुस्ता हुआ इसी में मालाबाट की निम्प को गोवा की राजी तितली घोशित कर दिया गया यह काले सफेद रंगे प्राधायत इक तितली है इसकी उड़ान बहुत अदूती मान इसकी बहुत जादा होती है यह पच्छी घाट के लिए स्थानिक यह पाये पायती है इसका पूरे महाराष्ट के लेके शसका पाय सब्सक्राद्य इसको गोवा की राजी तितली को मानता दिसका नाम मालाबाट जिंद्व अगली इंफोर्मेशन है राष्टपती की बांगलादेश यात्रा 15 से 17 दिसंब द्वाजारी को राष्टपती की दोरा बांगलादेश की यात्रा की गई इसका मुंखे उद्धेश क्या था बांगलादेश के पचसवी बिजय दिवस्त द्रमारों में भागिदारी करना बस अंत्रिच एजनसी नासा के द्वारा सूर के वातवरण के बाहरी भाग कुरोना की जानकारी है तो एक पारकर यान भेजा गया जो 28 अप्रेल 2021 को यहां पर प्रवेश कर चुका है तो कई बार कोरोना के होते हुए या या यान 25 में सूर से लगबग एक 6.6 किलोमेटर दूरी तक पहुँच जाएगा तो यह नासा का जो पारकर यान है किस चीश के लिए बेजा गया है यह सूर के कुरोना को के अध्धन के लिए बेजा गया और यह ऐसा करने वाली सूर की कुरोना को छूदने वाली पहली मानों निर्मित्य वस्तू है तो यह सूर की कुरोना के लिए किसका है यह नासा का याद है 2018 में बेजा गया था 2021 में इसने सूर के कुछ जो कुरोना है उसमें मतलब प्रवेश कर लिया है रूशी राष्टपती ब्लादिर मेर पुतिन की भारत याद्रा 6 दिसम्बध 2021 को बारत और रूस के बिश दिपत्चीव वारता के लिए 21 जो दिपत्चीव वारता होगी उसके लिए मतलब कि रास्तिया के राष्टपति पुतिन भारत आता है तो यहां पर हुई यह जो मत तो इसमें और रोशिया के बीच में आपको पता है कि दोनों देश्टों को जो वहते हैं और जो नोगों की बैठक होती है तो बारत किता है और जो फॉरेंस्टर है वह कौन है उस जैसंकर पसाद इन्हों ने अपने कांटर पार्ट शर्गयी सेग्यू और वहां के विदेश मंत्री कौन रश्या के इनciasya के नाम है सर्गयी लाव रो तो इन दोनों अपने काउंटरपार्ट राजनासिंग और एस जैसंकर साथ के साथ 2 प्लस 2 मंत्री इसकरी वारता की दोनों देशों के भी सैन्ट टक्निकी सहयोग के लिए सहयोग को 2021 से 10 वस और आगे 2021 तक बढ़ाने से संबंदित था यह जो वारता हुई इसमें किये का गए कि हमारा जो सैन्ट टक्निकी सहयोग है जो 2021 तक था इसको दसल के लिए और बढ़ा दिया गया चिकन समझोते के ताथ अमिर्ठी के कुर्बा में अमिर्ठी के कुर्बा में 6 लाग से अधिक एक टू जीरो त्री असाल्ट राइफल का निर्माड भारत और रूस के साजिदारी में किया जाएगा पहली बार है जब रस्या इस तरह के राइफल को रूस्क अपने देश से किसी बाहर के देश में बना रहा है तो कौन सा दे और इसमें का हगामी वारता के लिए मोदी को मतलब कि अपने यहां के लिए इमांत्रित के थो तो अगली जो वर्ता होगी बाइसमी जो भारत और रुषिया की बीच में जो होगी वह रस्या में होगी कि अगली इंफर्मेशन क्या है म्यामार की अपदस्त सरकार में स्टेट काउंसल रही आंग सांग सूखी को वर्स दो को दो वर्स की कारवास की सजा 6 दिसम्ब 2021 को मयामार की निर्वाचे सरकार में स्टेट काउंसल रही काउंसलर रही लोकतंत्रवादी नेत्ता जो थी आंग संग सूख कि बिरुद अनेक कई अपरादिन मामले में मामले सेंट सरकार दोरा दज किये गए और इनको फिर दो साल के जिल में डाल दिये गए इनक सरवादिक सख्तासाली 100 में भारत की चार महिला आएं जो मतलब की इसमें महिलाने 4 महिला इस सूची के लिए सब्सक्राइब उसके लिए उसके लिए उसकी पूरा पत्नि नहीं सब्सक्राइब जो सक्षिसाली महिला है वो कौन सी है मैंगे मैंकेंजी स्कॉट यह उसे के दूसरा इस्थान जो युए से की उपराष्ट पतिये कमला है उनका इस्थान है तिसरा क्रिश्टियानि लेगार्ड है भारत की चौर महिला है टॉप हंड़ेड में उनका वो कौन सी है संस्थापक उनकी बेटी है यह कौन से कौन है बंगलूरी इस्थित जो कंपणी है उसकी चेहर पर्शन है किरन मजूम्दा सा अठासवे नंबर पर फागुली नायर यह नायका जो सौंदर उत्पादन कंपणी है उसकी संस्थापक वसी यू है अगली इंफॉर्मेशन दे इसके लिए 2022 पूरा बोट दोजाटेस पूरा देजाटेस का दिसंबर होगा 31 दिसंबर तक इनकी इनका कारेकाल रहेगा तो यह नए अलबानिया ब्राजील घाना गयबन और यूए एक जन्वाजी 2022 से इनका कारेकाल शुद होगा अब देखते हैं अलग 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 छेत जो होते हैं जैसे अलबानिया पूरियो यूरोप से यूए है इस या प्रसांद से ब्राजील अमेरी लैटिन अमेरी की वह करी भी इस तरह करके इनको दो साल के लिए चुना गया भारत की समझान लेते हैं भारत एक जन्वी दोहजार इकीस को सुरच्छा पजिसका आइस् बहारत आठ बार आइस्थाइस बन चुका है बहुत सबसे इसको अब यह सबसे यह इस फ्राइन चाइन रशिया यह सबसेंट रही सबसेंट जो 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 जीनकी सबसें बहुत को समाप्त होगी भारत के साथ कौन-कौन से हैं भारत है कीनिया है आयर्लेंड नार्वेर और मैक्सिकों इन पांच जो देश यह टायर होंगे और जो पांच नए देश होंगे वही ले लेंगे और इनकी जो जो नए पांच देश अभी 2021 से बने अगली इंफॉर्मेशन है जर्मनी में उलाफ सोल्ज नए चैंसलर बने इंजिला मार्किल का 16 वर्सों का साशा समा तो आठ दिसंबत 2021 को जो 63 वर्सी उलाफ सोल्ज है इनकी जो पार्टी है सोशल डिमोक्रिटिक पार्टी ने जर्मनी के नए चैंसलर के रूप में सपत ली उ और फिर अभी भी जो सरकार बनी है यह फिर गडबंदन की सरकार बनी है जैसे यहां पर होता है तो तीन पार्टियों की सरकार है सब्सक्राइब जर्मनी की कौन है अगली इंफॉर्मेशन क्या है नासा द्वारा अब तक के सबसे बड़े और सकतिसाली स्पेस टेलिसकोप इसका प्रीछे पड़ किया गया पचीस दिसंबर दो जार इककी Вас से के ईलीएस फाइब जो ए्रियन फाइब है रोकट इससे अब तक सबसे विसाल तेलिसकोप जैंस वेब स्थिक है जहाहँ किसी प्रिके साथ ही चलने लगता है तो इस तरीके से बोला सब है और यह जो नासा का जैम्स वेब इसकोप है यह हबल जैसकोपire जिसने नाम करने इसका उनीजव से दोरा नासा के प्रमुख रहे जेम्स एडविन बेव के नाम पर इसका नाम जेम्स इस्पेस टेलिसकोप रखा गया है अगली इंफॉर्मेशन क्या है बैस्विक स्वास सुरच्चा सुचकांग 2021 आठ दिसंबर को जो एक गयर लाबकरी संगठन है नुक्लियर इनिशेट इनिशेटिव और जौन हॉपकिन्स सेंटर फॉर हेल्प सेक्योटी इनके दौरा संहीं तुरूप से स्वास सुचकांग जारी किया गया यह शुचकांग 6 सिर्णी में 37 संकित को पर आधरित है इसमें पहला इस्थान किसको मिना पहला इस्थान यूएसे को इसका इसने यह बतायागिया कि भारत जो इंस्टिट्टेंट है कि इसमें यह बताया गया इसको चौता किसके द्वारत का चौता सबसे ज्यादा सकतित्साली देस बन गया सबसे गरीब आधी आबादी के पास मुश्किल से कोई संपती है सबसे कम आसबसे कर दी जा तो 18 परसंट जो राष्टिया है वो इन 10% के पास है राश्टी आउसत आए भारत की कितनी है दो लाक बया लिस्सो यह भारत की राश्टी आए है प्रतिभक्ति राश्टी आउसत आए है अगली इंफॉर्मेशन क्या है व्ल्ड वाइड कास्ट ओफ लिविंग इंडेक्स 2021 यह किसके द्वारा जारी किया है द क्या है रहने के हिसाब से महँंगा सार कौन सार है पोई सबसे सब्सकर सार है यह इस वजह से दुन्या के सटा सार है अगली इंफॉर्मेशन क्या है फिली न्यू डेवल्प्मेंट बैंक चौत नहीं असता यह जो ब्रिक्स का बैंक का यह इन भी इस इसमें इसमें हुआ देश है गरना देश को सामिल किया गया सितंब्र दिसंब्र दिस्क्रिश सामिल से चार इस नाम भूत बांगला-इस इसका उद्ध क्या है उभर्तिय वेवस्थाओं में बुनियाडिक धाचे और संगाई चाइना में इसके छित्री का रहे लिए जुहांसबर्ग साउथ अफ्रीका में शाओ पॉलो ब्राजील में मास्को रसिया में अभी भारत में इसका जो छित्री का रहे लिए वो नहीं है अगली इंफॉर्मेशन क्या है प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीड पीम एवाई ग्रामीड जो है मार्च दोहजार चौबिस तक जारी रखने का निर्णा किया गया पचीस नवंबर को ग्रामीड छेत्रों में सबके लिए आवास उपलब्द कराने के उद्देश से इद्देश को पूरी तरीके से प्राप्त करने के लिए जो प्रधान मंत्री आवास योजना है ग्रामीड को मार्च दोहजार चौबिस तक जारी रखने का निर्णा किया इसका नच स्व.च करोन आवासों का निर्माड करना जिसमें से अभी एक सोपच्पन लाख जो आवास निर्माड है वो अभी नहीं हुआ है और इसका लचस है याउजन राफोे ऑन को नचल को कोस्थ किती है या इंप के मैं निर्माड के द्वाद निर्माड टॉर्योजना जरिए किया जाएगा तो केंसे बित्वा में पानी जाएगा इसे जो यूपी का मुंदेल खट छेत्र है उसमें जो पानी कमी है उससे दस दसम्लों शिक्स टू लाक टेयर शेत्र में सिचाई की सुब्दा मिल सकेगी अगर इसे बित्वा में बित्वा लिंक होने पे और 62 लोगों को पेजल की सुब्दा उतलब दिकराए जाएगी इस पर्योजना से 130 मेगावाट पंद बिजली वह 27 मेगावाट सौर उजग पैदा होगी यह पर्योजना आट वर्स में पूरी होने वाली है इसकी लागत क्या है कित्ती है 44605 करोड तो केन बित्वा लिंक पर्योजना से सब्सक्राइब होता है किसी भूमी जिनके नाम है संस्थाकत संस्थाकत भूमी धारक के पात इसके नहीं किसी भी सरकारी बuvाग में कायज आत увелич worry वाली इसके नहीं किसी भूमट किसी अन। कोई पध्य पत है पूर मंतर Re Russia करते और डाक्टर उन्जान सब्सक्राइब यह सब तो वह बीसके पात eerste नहीं कि तो पीम किसान यूजना किसान सम्मान यूजना जो है यह है क्या यह 2018 में चालू कि दिसंबर में और साल भर में इसमें कि संस्थापक यूजना ली ने 2013 में पहली यूजना करोड के आसपास की हो जाती है तो उसको यूजना बोला जाता है इसके ताथ सबसे यूजना जो है उसके बाद कि तीसा नमबर भारत का इंडिया का भारत में कितने यूनिकॉन है चोवन भारत में एक एड़ू टेक प्लेटफॉर्म है वाइजूज बैजू यह सिस्पर इसकी जो मतलब कि इसका जो मूल है वो कितना 21 बिलियन डॉलर के करीव है तो भारत का पहला जो एड़ूटेक है होज़े वाइजूज यह भारत का पहले यूनिकॉन है है और उसके बाद इंपोबी इन मोबी दूसरे इस इस तान पर्यक्राइब मोई बज्णपन प्रद्रोःप्तव की प्लेटफॉर्म है इन लग 16000000 में मतलब इसे ग्स के नवरे ब्ø ay उन ऑन्फट है यह सब सब से अगली इंफॉर्मेशन क्या है बीना पनकी बहु उत्पाद पाइप्लाइन पर योजना अठाइट दिसंबर 2021 को पीम मोदी द्वारा बीना डिफाइनरी MP में जो है से पनकी कानपुर बीना जो MP में पनकी कानपुर में इसके लिए पी यो यल टर्मिनल तक बहु उत्पाद योजना ऐग्योजना योजना इसको समर्पित कर दिया तो कहां से कहां तक के बीच में यह बीना मतलगा कि मिलिए मिलियन अप्र नत्रिवास इसके लिए गवन होगा कि इसके पाउंका से जिले उगे यूपी के पाउंके कानपुर नगर बीना पन की जो बहुत पाउंप की पर कुर्योजना सताइस दिसमबर दोजार इकीस को नरेन प्रदामंति नर्यमों ने हिमाचल प्रजेश में 11,000 रुपए कि अधिक की जल्विद्दुद पर्योजना के उद्गाटन और श्रीला न्यास किया इसमें कौन-कौन सी पर्योजना है जिनलुकाजी बांद पर्योजना यह किस पर नदी तो हमको इतना ही याद रखना जयलकेट्ती सब्सक्राइबनन गुफ्तपर्योजना encicado दिया गया है इस opinion को इंपौर्टन न्यूवक्ति उसको देख लिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब इनको नवाजा गया और यह दच्छन अप्रीका के एक मानवादिकार कार करता है जो रंगवेद के लिए लड़े थे सादा मेनन पद्म भूश्ण से सम्माने भारत की पहली महिला मनोची कस्तक सादा मेनन का निदन हो गया है नयमूति घ्रीज ठाकेरवा ठाकोर लाल नाना व इस महीने के इंपोर्टन पुरसकार उनको देख लेते हैं ज्यानपीट पुरसकार दिया गया और नील-मडी-फूकन को दिया गया यह कथाकार है 12-21 के लिए नील-मडी-फूकन असम्या कथकार है नहीं की सब्सकार है दामोदर मावजो को को यह को कोड़ी लेखक हैं इनको दिया गया मिस्यूनिवर्स जो इनको दिया गया इस्तर वी जो विन्स यूनिवर्स प्रद्योगिता हुई यह फाइनल इस्राइल में हुए इस में हरनाज सिंधु भारत की जो हैं यह मिस्ट यूनोस बनी थी नादिया फिरेरा जो परागवे की है वह सिकंड नमबर पर रहें वह पिया मोदी को भुटान का सरवच नागरिक पुरस्कार दिया गया इस अवाट का क्या नम है आडर आप दूप गेलिपो अगर यह पूछा साटोरीर को बने इलन मस्क बने श्पेसेक्स कंप्वरी के मालिक और इंटर अब दै यह यह कुल मैं टाइंस के इंटर टेनर आप दे कमने उलीवियो रोड्रिगो यह यूज़िए की गाई का वह लेखक है तो यह बनी इंटरेनर आप दै यह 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 पिछले जामें पूछ पुरसकार को दिया गया इस पुरुस्छा तो ये वास्टुक्ला के लिए दुंचा सर्वोष संबाज होता है ये बारत के जो वास्टुवीद है बालकिरेये साहिट पुरसकार 2021 यह बाइस भासा प्लस अंग्रेजी और राजिस्थानी भासा को मिला कि चौविस भासा में प्रदान किया जाता है अंग्रेजी भासा में किसको दिया गया नमिता गोखले इनकी जो पन्यास है तिंग स्टू लीप बिहाइंड जो पन्यास उसके लिए इनको पर देढ़िए हिंदे के लिए नाटक नाटक में विख्यान उस चिच उसके लिए इनको प्रवार गया है और्यां से थैफ बुर्दी है दस से 13 दिसंबर को इन बनाया इसे सेंटर फास पोलर एंड उसके दोरे यह मनाया गया गुवा के पढ़जी में तो भारत के लिए बिग्यान प्रवद्दों की और नवाचार में रशनात्मक्ता का उस्तों इसको आपको याद रखना है कि यह कहा हुआ हुआ में इसके थीम क्या थी सम्रित भारत के लिए बिग पर किंद्रित था मानुवी सहाता और आपतर राहत पर यह केंद्रित था तो यह पैनिक्स जो हुआ बिम स्टेक के सदस्तों के बीच में कि युद्धा ब्यास था बे आफ बंगार इनिस्योटिव फ़र मल्टि सेक्टोरल टेक्निकल एंड एकॉन्मिक कोपरेशन मतलग कि इसके सदस्तों के बीच में इकॉन्मिक कोपरेशन को और जो टेक्नोलोजी है उसको अधान पादान को बढ़ावा देना इसके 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 बारत है बांगलादेश भूटान म्यामार नेपाल स्रिलंका थाइलेंड है इसका जो हैड़कौाटर है यह बांगला बारतों म्यामार की बीच में होता है इस महीने की इंपोर्टेंट बुक्स कौन कौन से हैं जस्टिस फॉर दजज एंड ऑर्टो बायोग्राफी यह किसकी बुख है इसमिति इरानी की बुख है दस्येज विट टू हॉन्स अन्यूजवल तेल्स फॉम माई माइथोलोजी यह क कंप्लीट लाइफ दा ऑर्टो बायोग्राफिय किसकी बुख है यह वन आरंज मडर यह किसकी बुख है यह चीतन भागत की बुख है बेल्स अगेंस दाराज वेस्टन फाइटर फॉर इंडिया फ्रीडम यह किसकी बुख है यह जाम चन्ड गुहा की लिए केल कूद में द था बीजे हजारे ट्राफी 2021 इसका बीजेता कौन सा इस्टेटर था यह हिमाचा प्रजेश था उब बीजेता तमिलाडू था अगली इंफॉर्मिशन क्या है टेस्ट क्रिकेट में एक नई इनिंग में किसी टीम के दस खिलाडियों को आउट करने वाले तीसरे खिलाडियों को आउट तोधेस्ट्र उपरेट में और ऊस्टेल जर के जी को कर नियुग वर के मिला पूर्सों का आगला डोजाजा तेस में होगा यह कहां पर मलेशिया में होगा डेविस कप 2020 2020 के क्रूश है। यह को ने बिजिंग ओलंपिक के लिए क्वालीफाई करने वाले पहले असल्इट है। इसके लीए लेकिन कोई भी पदक नहीं जीत पाएं इंपोर्टेंट देख लेते हैं इसमेने के एक दिसम्बर को क्या मना जाता है इस दिवस तो इस दिवस की थीम क्या थी लीडर्शिप एंड पर्टिशिपेशन आफ पर्सन विथ डिसेबिल्टी तुवर्ट्स एंट इंक्लूसु एकसिबल एंड सस्टेनेबल पोस्ट कोविड वर्ड यह इसकी थी पाथ दिसम्बर को क्या मना जाता है इसकी थीम क्या थी मिदा लवडी करों को रोके मिदा उत्पादक्ता को ब प्लास्टिक पर दोशो और पचीज दिसम्बर को जो अटल बिहारी बाच पर जिस दिन जल्म होता है उस दिन को किस दिवस के रूप मनाते हैं उसको सुशाचन दिवस के रूप मनाते हैं तो यह हमने फरवरी माह के करेंट अफेर को देखेंगे धन्यबाद दोस्तों इतनी ही इंफॉर्मेशन कवर कर रहे हैं जैसे अभी यह यूपी पंजाब उत्रखंड गोवा मड़ीपूर की विदान सबाओं यह चुनावी प्रक्रिया का आरंप आठ जनवरी 2022 को चुना आयोग ने इन पांच राज्यों में चुनाओं की विदान सबा चुनाओं की हैं यूबे में कितने सबाओं की चार्सो तीन सब्साब के नाई जो चुनाओं के जारी कर दि uscado चुटे राजाब् graud चुटे राज्यों के लिए क्या सीमा बनाई गया तो गोवा मड़ीपुर में एक विदायक कितना एक मतलब की चुनाओ का प्रत्यासी जो विदान सभा चुनाओ के लड़ाओ के लड़ाओ के वह मैक्सिम अट्था इसलाग रुपाय खर्च कर सकते हैं इसमें और क्या किया ग जो जैसे यूपी जैसे राज्य जो बड़े राज्य है इनमें जो एक प्रत्यासी के खर्च करने की सीमा है वह सत्तर लाग से बढ़ा कर दी गई और विदान सभा के लिए 40 लाग चोटे जो राध्य है उनके लोग सभा के लिए कर दी गई चंवन लाग रुपे था अब इ कि मोशन बिज्ञा ने यह आक्रन लगाया कि 2021 अब तक का पांचवा सबसे गरम होश रहा उनीस सो एक के बाद तो सबसे ज्यादा गरम होश कौन रहा आप तक का यह 2016 इसमें कितना डिगरी टेंपरेचर बढ़ा था जीरो पॉंट सेवन वन डिगरी चल्सियस से टेंपरेचर अधिक था मतब इतना टेंपरेचर अधिक हो गया तो अब तक का सबसे गरम होश कोशा और यह पांच्वाश ऑच्वा सबसे गरम होश रहा जहांकर तेंपरेचर फिलिपीन को ब्रम्भोस मिसायल के निरियात के लिए सोदा संपन हो गया है जनवरी 2022 में देस मंदे में ब्र प्रियाद के लिए एक और फिली इंस से प्राथ हुआ कितने कितने का है यह दोस्तों यह संदो चार करोड का अनुबंद भारत से किया फिलिपेंस नहीं फिलिपेंस के रच्छा भीभागने अपनी नहुस्यना के लिए ब्रंभोस मिसाइल के आपूर्ती के लिए ब्रंभोस एयर इस्पेस प्राइवेट लिम्टेड है इनके साथ साहते संदोचार करोण का अनुबंद किया है यह अनुबंद समूद पर तैनात कि जाने वाले इं से जिनके लिए ब्रंभोस मिसाइल की बात भारत भारत बचल पूर एसिया के और बहुत सारे देश है जिनको यह ब्रंभोस मिसाइल निरियात करेगा बात चल लए इसके लिए इसको अब ये पूछा जाई एंप यह क्या तो यह मैं पोटेबल इंटी टैंक गाइड़ बनाया है एक कम वजन की है इसको fire and forget मैसाल करा जाता है दागो और भूल जाओ मिसान भी कहा जाता है यह कहीं से भी लांच किया सकता है विक्रांत क्या है विक्रांत क्या है इसका निर्माट किसके दोरह किया गया है भारत का पहला सच दोरह किया दोलड़ करें इतना ही याद रखना कि बारत का है जारी कि लिए जारी इंफ़्मो की समाजव को मिला थों इसको अब आइड विद मी घुन बीटिंग रिटा समाजों से हटाई गई ये महत्मा गंदी का पसिंदता इसाइगी था जो 1950 से अब तक हर साल वार्सी समावरों में बसना था इसको अब हटा दिया गया है अब क्या होगा अब जो कवी प्रदीब की का गित मेरे वतन के लोगों यह बज़ेगा बीटिंग रिट्रीट में यह कब गया गया थे भार्ची यूद के दौरान की तयार गया गया था पहली बार 27 जनवरी स्री रामचंद दौरा बनाएगी कवी प्रदीब का गित है और इसको गया किसने था लता मंगेश को दौरा यह गया था तो आप बीटिंग रिट्रीट जो होती है मैं समारों उसमें अब यह गया जाएगी जो अवाइड मिद्मी जो धुन थी पहले उसको हटा दिया गया ह अगली इंफॉर्मीशन क्या है तक्थ दमदमा साहिब तो क्यों क्यों चनवरी 2022 को दिल्ली सिह गुर्द्वारा प्रबंदन समिटी ने मैं सिखildá प्रबंदन समीटी ने क्या किया सिफ्खो के पाँच्वे तक्ष परदों चेह इसको जो दिल्ली सिक्ष गुर्द्वारा प्रबंदन समीति है इसने इसको सिक्षों के पांचवे तक्त के रूप में दक्त दम्दमा को माननेता दिए प्रादिकारी की शीट कौन कौन से पांच तक्त यह कहां है यह इसकी स्ताफना 1606 में गुरु हर गोविन सिंग ने की यह गुरु जो हर गोविन सिंग ने की है टक्त पाडना साहिब की स्काफना के टसकों के दसवे गुर्यू तो करो ने की है अननदुपूर पंजब花 कंस्यों कहा है यही मैं अगला क्या है तक हजूर साहिब यह कहा है महाराश के नांदेड में यहां गुरु गुविन सिंग ने समय बिताया था और 1708 पे उनका अंतियन संस्कार भी यही हुआ था तक हुजुव साहिब नांदेड महाराश्ट में जो पचवा तक भी जूस को बनाया गया दंदमा साहिब को यह बटि प्रकर उपादी किस चिती इननों उपादी किस ली थी तो आपको यह दराखने कि कहुए हैं हजरत रवाल मजीज तो हज़ा रब जो पादी किस ने लिए भी किस ने ली ती शिख्कों के पाद और गुरु नानक देव ने के लिए गुरु अंगद लैना कि इसको फुज द और नहीं देखकर वाहिए तैने किस ने शैखा नग्सुन ने बज जाओ मननने भराव जेडुन अनधानी जाहांगी ने इनको मृतुदन तो गुरू अर्जन ने गुरुenario कि ने दिया था इसके बाद कोन और गुरु nhất वहादूर और अंगल जेव ने दिया था तो आपको यह इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन याद रखनी है और यह अर्विंदर साहिब किसने बनाई इन्हों नहीं किया तो आपको यह इंफॉर्बिश्चन याद रखनी है कि पहले गुरु कॉंधर से सिख्ध धर्म के गुरु नानक द दे दिया तो यह हम क्या देख रहते हैं इसको सिख्ध धर्म क्या पांचोवा तक्त का दर्जा दे दिया गया अब अगली इंफॉर्मेशन दिखते हैं बिटेन के पूर पियम तोनी ब्लेयर अब नाइट हूट से संब्बन तो अब इनको क्या कहा जाएगा अगली इंडोन बन्यों की मनतान में इस थार्जना नाम क्या हो जुक जो डखणिर था है उसको कालिमन्तान कहता है उसी में अब जो इंडोनेश्या की राध्यव जग्रती थी वहां से उसको अटा करके कालिमन्तान में कर दिया गया और इसका नाम का है नुसानतरा अब बोर्नियो दिप की विचे में थोड़ा सा आर दोब उत्री हिस्ते में इसके इसको कहा जाता है सब्बा और सालवा इस पे इस पे खंड देब का उसको कहा जाता है काली मन्तान और इस पे एंडोनेशिया का तो यहीं पे जो दच्छडी हिस्ता है बोर्णियो दीफ का काली मंतान यहीं पे इंडोनेसिया की जो नहीं दाजधानी नुसंतरा है उसको बसाजा गया है पहले क्या थी जकार्था इंडोनेसी का प्रेसिडेंट को ने जो को वीडो डू इसको ऐसे भी देख लगते हैं तो मुझे यह वाला हिस्सा इसको बोला जाता है काली मंतान तो यहीं पे बोर्णियो जो इंडोनेसिया की नहीं राजदानी बसाई जा रही है अगली इंफोर्मेशन देखते है करप संप्रसेप्शन इंडेक्स की बड़ारे किया जाता है जर्मणी की संस्था है ट्रांस्पर देंस हैं ओसे कम सबस्ते कंब्रेश और रही सब्सक्राइब कर वारत का नंबर चीन keyboard में अच्फे भारत का एस्थान कव्टाइब और तो युका diffy चलिए बन कष़ें तो ब्रस्चे इंडेक्स 2019 बहुतान कि इसकोर कितना है चीन का चाइश्ट है हमारा पचासी बागई स्रिलंका जिस सी नेपाल यह सद्टह नमबर ऐसे ही करके देशएंगे जन्मार्च फिन्लैंड नुजियलेंड भार्त का इसनि वास्ट किस नेज सब देश है दच्छनी सुडान का अगली इंफॉर्मिशन क्या है फ्रीडम कॉन बॉय यह फ्रीडम कॉन बॉय है क्या तो 31 जनवरी 2022 को बीस हजाद से अधिक ट्रकों के काफिलों ने कनाड़ा की राजनानी उटावा को खेल लिया यह जो ट्रक चालक थे अमेरिका से कनाड़ा आने वाले ट्रक चालकों को वैक्सिन ना लगे होने पर सीमा पर ही कॉरेंटाइन करने का अधिस था तो यह इसी के बिरोध में कि हम कोविड नाइटिन की वैक्सिन नहीं लगवाएंगे इसी के बिरोध में इस सबसे बड़े जमावड़े को अंत्रिस से भी देखने की बाद मेडिया रिपोर्ट में सामने आई है करनाडा पुलिस ने इतिस विसाल भीड़को के समों को के सामने अपनी लाचारी बेक्तिकी तता प्रदसन हिंसक होने की आसंका से जो हां के प्रदान मंत्री जचिन चूड़ों है उनको बोल दिया कि अपने स्थान चोड़के कहीं और चले जा करने डावर्ट में फासों में तकता पलट बुर की अफ्रीका में एक लेंड लॉट कंट्री है इसके राजदानी क्या और गार्डव तो इसके राजदानी आपसे पोछ सकता है और जो प्रकी यहां पर अब फॉर्मेंश्टा प्लट यहां आप पर नेंट्री पस्रीका में तो यह जो दिसंबर के दिसंबर 2021 के अंग ता कि भारत का शर्षन पॉरेंटी से मिलियन डॉलर के करीब इसलों इसा उसके बाद ऑड का फिर ट्रैंच विद आयाइम अफ इनका था तो सबसे ज़ादा जो फोरेंटर आया डॉलर के करीब तो इसी का था उसके बाद सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करन्सी एसेट का अगली इंफर्मेशन क्या है सबसे बड़ा स्वतनत व्यापार समझोता आरी सीप एक जनवरी 2022 से प्रभावी हो गया है यह लागव हो गया एक जनवरी 2022 किन किन देशों के बीच में आशियान प्लस पांच अन्य देश नहीं है अपने हितों को देखते हुए इसमें कौन-कौन से आशियान के दस देश कौन से इंडोनेशिया मलेशिया सिंगापूर थाइलेंड फिलिपिन्स वियतनाम चाइन जापान साउथ और इन पंदा देशों के बीच में यह आरी सीपी समझोता लागव हो गया एक जनरी 2022 से आरी सीपी को देख लेते हैं आरी सीपी जो है जीडीपी की दिस्टर से सबसे बड़ा स्वतनत ब्यापार शेत्र बन गया है पहले कौन था यूए से मैक्सिको करती है डो एंजिरोटस और से हैं का उनको पersonês का जारी करती है वेडरराइश की जारी कि देखना अगली में और benks में वहीच में और लिग्ँटी संस्ताों की इंपया को करते हैं उसी को बैड़ मेंक्स का झाता है तो जैसे इनका होता है इनका होता है बेंकों से अनी का बुग vista सब्सक्राइब करने के लिए यह काम कर रहा है इसमें जो इसमें क्यों परसंट परसंट किसले बनाए जाते हैं जो इन पीए है उनकों को मैंज करने के लिए उनकी उगाही करने के लिए बैट बैंस मना जाते हैं अगली इंफ्रमेशन क्या है ब्रांड फाइनस इस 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 रिपोर्ट जारी कर जाती है इसमें क्या कहा गया इसमें कहा गया एक्सचेंजर यह दुनिया की सबसे मुल्वान और स लिट्सी सर्विस है इसकी ब्रांट सुक्क्राइस र्भाइट आटी 222 बैसे पहला इस्था टीस का है अर इसे इसका है मिला और जो भारत की कुछ CEO उनको देख लेते हैं भारती मूल के CEO जो है भारत के CEO जिनके जो या भारती मूल के है या भारत के हैं जैसे पच्छवा इस्थान सुन्दर पिछाई को प्राप्थ हुआ यह इसी तरीके से चाटा के सीओ आनन महिंद्रा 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 के सीओ और मुकेश अंबानी इस्थान प्रदान किया गया अगली इंफर्मेशन क्या है एक पेमेंट बैंक को अन्सूचित बैंक का दज्जा अगली रिपोर्ट देखते हैं इंडिया ने इक्वेशन के रिपोर्ट जारी की इंडिया के सब्सक्राइब इसमें इंड्या के इस्थी बताएगे कि आए में किती समंता है तो इसमें बताएग्या कि बारत में दोजार इक्किश्था की परिवारों तो जो 50% आबादी है निमने हिस्ता कि उसका राष्टी आए में हिस्ता सिर्फ 6% है बाकि जो 50% अबादी है उसका हिस्ता 24% है भारती अरब पत्यों की संख्या 102 से बढ़कर 142 हो गई को रोना के दोरान इसमें धिक ऑन की संख्याκι कोरे cosa न olması कि संख्या उसे बढ़कर 729 के संपत्य वरियूं के 2020 अत्र रीक गरीबी के दल्दल में फसने का अनुमान भी लगा जा गया गया इसमें अगली इंफर्मेशन क्या है डिजिटल पेमेंट इंडेक्स यह किसके दौरा जारी किया जादा है यह जारी किया गई और बैंकिंग ऑन इलेक्टिक वेहिकल इंडिया रिपोर्स यह देख यह को दिशा निजडेसों में शामिल करने के सुचता देने के लिए बिचार। से सर्फारे से प्रदान्द की है इसका क्या मतलब है दो सुचता जो हो इसको प्रहूं के तब के तहफ दो पहिया सब्सक्राइन क्वसाइभ प्रात्मिक्ता देवान को इसका इस घरीच की यह रिपोर्ट करने जो विह चछांग हो ब इस इस निधन और उनको देख लें तो बिर्जु महराज कंता इनमाध कॉन यह संदुताई सब काल यह इस निधन निष्टावी पाह। है। इनको चाहता है उसको क्याओ गया है। इनकी इनका थाले हैं जौनधती उसको कह नाम था? कि अगले देखते हैं। इनका निदन हो गया सिड्नी पोईटियर सिड्नी जो पोईटियर है इस अभिनेटा का आज का जितने वाले पहले अश्वेत बैक्ती थे इनका निदन हो गया इस महिने की इंपोर्टन बुक से वह देख लेते हैं इंडॉमी टेबल किसकी बुक है अरुंद्रती आफ इंडिये लिट्ल बुक उफ इंडिया से लिब्रेटिंग 75 एर उफ इंडिपेंडेंट कि बुक है देख जो बुक्स आपको याद रखने हैं दूस्तों मनोजबाचबे कुछ पाने की जित यह किसके बुक है यह प्योद्वा क्रेंज़िस पीचा ने की जित है यह इन बोस दा अंटोड स्टोडरी यह करके बूख किसकी बूख है एरविंट पंदगडिया की बूख है इरफान डायलॉग विद द विइंट्थी बूख है अनूब सिंग के बूख है अब जो एपॉन्टमेंट्रMinute में इस महिने की वो देख लेते हैं ए एाई वी इसरो के नए चेयर में किसको बनाए गया एस्टोमनात को पाकिस्तानी सरवोच ने आलें पहली बार एक महीला नया दिस की किसकी की गई आइशा मिलिक की सरकार के नए मुक्राइश का सीए निवक्त कौन हुए है वी अनन्त नागेश्वरम यूरूपी संग की संग की संसत का यह माल्टा की अबसे कम उम्र की आप धेश्व रेव की आप। और यह तीसरी महीला तों है आई tortilla प्रीव पीर ए उलिवियर गौरी चंस यह-ई इनको यह उत्तरी मेंसे डौनिया है इसकी राजदानी का है इसको यह पुरसकार देख लेते हैं इसमयने के राश्टी पुरसकार 2022 यह किसको प्रतान किया गए यह सबृस्टेश जुप में यूपी को और प्रवंदन पुरस्कार 2022 कि संस्ता को तो उसमें गुजरात आप प्रवंदन संस्तान को और बेक्तिकर रूप में बिनुस शर्मा को मिला गोल्डेन ग्लूब आवाड 2022 इसमें जो सर्वसेश फिल्म है फिल्म के रूप में किसके मिला इसको गयरी सोबस ट्राफिक कहा जाता है इसको प्रांद किया गया है साही ना फ्रीडी को सर्वसेश्ट वंडे क्रिकेटर बाबाराजम को सर्वसेश्ट क्रीकेटर जो रूट को त् Eun कि्रिटे क्रिकेटर आप द the year कि इसको दिय गया औध्यूब रिजjung को महिला क्रिकेटर ये रासे ल रुडोदे फ्लिंट्र compress ट्राफिक किसको पर्नदी मंधाना को इस तरह से गयरी सोबस ट्राफिक को प्र ед 15 इं optics को पुरस यार्प एसाफ पुरसकार देख लेते हैं चार लोगों को पदम भूषण दिया गया सत्रा को पदम भूषण पदम भूषण इसमें 34 महिलाएं हैं पदम पूरसकार प्राप्त करने वाली इस साल जो इंपोर्टन हमारे पास पदम भूषण याद करना तो पहला जो लोगें विश्क लोगें जन से अडने घंडर के उनको महस्ते में इनको नो परांत करने यह यह सते कर acceso के लिए और थो इनको बसे समुद्धिर साजेदार यह ब्यास यह बारत जापान के बीच में हुआ है बंगाल की खाड़ी में हूआ इसमें भारत की तरफ से जो दुपोत है सीवाली को कदमत उन्हें भाग लिया और जापान के तरफ से उरगार हीडारो हिराडो इन जहाजों इसको कहा जाता है इसका नाम कि चलिया होने बिल उसके नाम पर पड़ा इसके नाम पर पड़ा इसके लिए हर साल मना जाता है बेसकर एक बार कि हुआ था कि मिर्ट्री में यह सेना की एक करवाएं में 14 लोग की मृत्ति हो गई तो उसी की वज़ा से यह बार हर साल जो ट्राइब है उनके अधिकारों के लिए यह उनकी रच्छे के लिए हैसल मनाया जाने लगा खेल में देख लेते हैं दोस्तों टाटा सब्सक्राइब पूछा है यह इसमें पूछा है इसमें पूरुस एकल का पूरुस का जुको मैं यह नहीं हुआ है इसमें बीजेता कोंटी भी पीवी सिंदू थी भारत की पादम भूशन आवार्ट पन भीवूशन नहीं पन भूशन आवार्ट से नवाज आ गया तो दिवेंज जाजणियां है पाइरा लॉंपिक में जो इन फोन में पदक लाए था दो बाल ला चुके हैं इनको पदम भीवूशन आवार्ट से नवाज गया उन्मुक्चंद्र य इस साल के थी तो दोस्तों हमने ये मार्च महीनी के जो करेंट अफेर उनको हमने खतम किया आगली वीडियो में हम अप्रेल महीनी के करेंट अफेर को देखेंगे धन्यवाद दोस्तों हमने पीछले वीडियो में मार्च 2022 के करेंट अफेर को खतम किया है इस वीडियो में हम अप्रेल 2022 के जो इंपोर्टेंट करेंट अफेर उनको देखेंगे तो उसमें पहली करेंट अफेर की नुजए वह क्या है ग्यारावी सरीके संत रामानुजा चाहर की प्रतिमा का 5 क्या है इस प्रतिमा को स्टेच्टिय। अपइक्वैलिटी की कहा गया यह कहा पे इस्था पेश्थापित गई है। यह प्रतिमा प्रतिमा कपर डाथ के बनी है। और यह 1000 करोन के पैसे से बनी है यह पैसा दान में मिला है पूरा का पूरा है उन्हों के एक राओ करके हैं उन्होंने 1000 करोन की संपत्ती दान की जिसकी वज़ा से यह स्टेच्व प्रटि में बनी है तो 216 फूट उची और पेताल सिक्र में फैली है एक खजार करणो के दान से बनाई गही है इसे को चाइना से बन वाया गया शेंबल करें यहां लाइग लाएगा यहां से कखड़ा किया गया में आप रामनुजाचार जो संत अंते की इनके भी समझान लेते हैं इनका जन्द 1017 1017 इसमी में इन्होंने पूरा जीवत क्या तो इन्होंने किस चीज़ पर बल दिया भेदबाव कम हो समाज में उच नेची कम हो समानता को बढ़ावा मिले भक्ति आंदोलन जो पीछे जा रहा था उसको फिर पूरा जीवत देने का प्रयास कि यह माना जाता है लोग कता हो के एक सो बीस व संक्राचार आपको यह मिला ने पूशा जाता है कि संक्राचार क्या है अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं अगली इंफॉर्मेशन क्या है और युद्द्गरस्ट युक्रेण से जब रस्यान पर आक्रोड किया था वहां जो फसे भारती थे उनको सवदेश लाने है तो एक अभियान था इसी अभियान को का नाम दिया गया अगली इंफॉर्मेशन क्या है प्याइब और युद्गरस्ट युक्रेण से भारती नागरों को की सवदेश वापसी एक अभियान है अगली इंफॉर्मेशन क्या है मारी पीएस यलवी इसी फिटीटू की उडान द्वारा तीन उपग्रहों का प्रच्छेपड किया गया तो पीएसलवी इसी फिटीटू की उडान संद्वारा तीन उपग्रहों को सखलता पूर्य उनकी निधायत कछ्छा में पहुचा दिया इन तीनों को चै। सबस्क्राइब कर दो जाता है ऐसे से इस था प्रिटिवी है तो ये ये जो उपगरा द्रू के कोर्डिंग गति करता है उसको polar orbit बोलते हैं और इसी से रिलेटर है एक यह पैटिकिलर का मतलब कि यहीं पे जब सूर की इस्तिती के साथ इस उपग्रव को फिक्स कर दिया जाएगा कि संद के रोशनी बराबर इस उपग्रव पढ़ती रहे तो उसी जो position होगी उसक इसका मतलब क्या है यह पोलर और बीट का जातें जिस्ते क्या होता है यह जैसे जैसे घूमता है वह जैसे प्रिटवी विधर अक्रवरी को बहें को सब्सक्राइब और यह एस फर्वर्वरी को भेजा गया यह पर पहला इसका मतलब आर्ट तो अबजर्वेशन सैटलाइट 04 यह किस लिड़ वे जगे इसका उद्धर से यह जड़ार इमेजिंग सेटलाइट है इसका वजन जो है 1710 कि यह करेगा यह जड़ार इमेज़ सेटलाइट है यह करेगा यह तरह के मौसम में उच्छ गुडवत्ता वाले चित्र को लेने के लिए तयार किया गया है इन चित्रों का इस्तेमाल कि वृच्छा रोपन जमीन और पानी की सता के खेड्र में मदद करें तो यह तरमल इमेजिंग से क्यांद करें गया तो दूसरा ओपग्र क्या है आइन डिटी आर्फ चट्रवेशन सट्राइस लिए इस लिए इस सेट्न है यह त्याम पूरन इस तिद्ध भार्ती अंसरी बिज्ञान और प्रद्दोगी संस्तान आई आई एस्टी द्वारा कोलरेडो युनिवर्स्टी बोल्डर के सहयोग से एक निर्मित चाथ उपग्रा है जिसका उद्देश से क्या है आयन मंदल में आयन मंदल गतकी और सूर की कोरोना प्रक्रिया की समझ में सुधार करना यह स का है यह वनस्पति मान्चित्र के लाव है जमीन और पानी की सता के दाप्मान के आकलन में मदद करेगा इंसमाइल स्टिट क्या है यह आयन मंदल और सूर की जो को रोना प्रक्रिया है उनको समझने में सुधार करेगा अगली इंफर्मेशन देखते हैं अगली इंफर्मेशन हमारी क्या है संचार उपग्रह इंसेज्ट फोर्वी सेवामुक्त तेरह से संचार जनर जनर्वी सफलता पुरोग सेवा इसके पस्चाद इसको सेवा से हटा दिया अब देखते हैं अगली इंफॉर्मेशन क्या है राष्टपती कोविंद की राष्टपती कोविंद द्वारा नौशनीक बेड़ी की समिक्षा यह जो मतलब कि रिव्यू था यह नौशेना का बरहाव रिव्यू इसकी थीम क्या थी दोस्तों इंडियन नेवी 75 years in the service of a of the nation तो फिल्ड जो रिव्यू नौशेना का बरहावा था उसकी थीम क्या थी इंडियन नेवी 75 years in the service of navy आए नस तो चित्रा पर सबारों कर राष्टप वाना तसकरी को रोकने के लिए राष्ट बापी अभियान है जो किसके द्वारा शुरू किया गया इसमें क्या किया जाएगा इसमें आप्रेशन के था लंबी दूरी की सभी ट्रेने या रेल मारगों पर बीसेस बल को तैनात किया जाएगा जो पीड़ी बिसेस से महिलाओं और बच्चों को तसकरी के चंगुल से बचाने पद्यान दिया जाएगा क्या होता है तो इसलिए यह आप्रेशन आहट जो आर्पी अध्रों में चलाएगा जिसने महिलाओं बच्चे उनको बचा रहा जा सके है उन संदिक तसकरों के लिए यह सबसे विस्वस्नी वहां ग और पिएफ कमिस्ट इसके लिए महिलाओं और बच्चों कि इंडित कि इसमें अगली इंफर्मिशन क्या है भारत के दो नए रामसार इस्थल वर्वरी बाइस में बारत के जो नए रामसार इस्थल इस्थल खिजडिया पच्छी अब भ्यारत जो जामनगर गुजरात में अगर भारत का एडिया च्टो परसेंट उसमें चाज असंदोर शिक्स त्री परसेंट रामसार इस्थल वर्ड लेपल पर दुनिया के भगोली चित्का सिस्थ पॉइंट फॉर परसेंट है अगली इंफर्मिशन क्या है वन ओशिया समिट वन ओशियन समिट नव से ग्यारा करने के लिए उसका उद्देश है उसके लिए दुनिया बर को अवेर करना इसका उद्देश है इसमें क्या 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 है कि यूनिस को जो है कि वर्तमान ने 20 परसेंट समुद्री तल का मानचित्र हुआ है और तार्गेट है में लगबग 80 परसेंट का मानचित्र हो जाएगा जिससे हमें और जनकारी उपलब दो सकी और हम उस तरीके से अच्छे से जो समुद्री पास्तिकी तंद्र है उससे अगली इंफॉर्मेश से इसको जारी किया गया है कूंस अमबर उनकी गुध्दी होती है उसके लिए उनका प्रदान प्रत्ति को दिया जाते हैं जिसके जो अधिकार है उस बेक्ति को दिया जाता है और वो उसके एक सब्सक्राइब के लिए उस वो अधिकार को वो जीता है तो इसका क्या मतलब है उसके उसका क्या मतलब है और किस तरीका के होते हैं जैसे ट्रेड मार्क हो गया पेटेंट हो गया यह इनकार हैं कॉपी राइट हो गया और किस तरीके के होते हैं ट्रेड सीक्रेट डोमेन नेम इंडस्ट्रियल डिजाइन यह इस इतवाम तरीके के आई प्यार होते हैं इसमें होता है दोस्तों जो आदमी होता है और कोई भी परशन है वो अगर अपने दिमार से कोई चीज़े खोशता है जो उस चीज़ के लिए उसको एक अडिकार दिया जाता है जो एक मिस्ट्रियल प्रॉपर्टी राइट होता है कि कई तरीकी के लिए इस तरीके के तुमाव आई-प्यार के लिए जो इंटरेशन इंट्रेशन इंट्रिक्ट्य प्रॉपर्टी इंडेक्स है यह 2020 यह किसके जारी जारी यह चेंबर सोंब्स ग्लोबल इन्नोवेशन पॉलसी से जारी किया रहता है यह इसका दस्तान अगली इंफर्मेशन क्या है अफगानिस्तान को मानवी सहायता के ताथ 25000 यहों की पहली खित वह पूरत के द्वारत के द्वारत कर दी गई है 26 फरवरी 2022 को खा संकर संकर से जूज रहे अफगानिस्तान के लिए मानुवी आदार पर 25 राट टन गियों की खेप भारत ने पहुचा दिये तो इसमें क्या था भारत ने यूएन जो जईयुक राष्ट कारिक्रम है यूएन वर्ड फूर्ड प्रोग्राम है यह इसने क्या कि के अफगांडिस्तान के लिए अफगानिस्तान करें ब्हुर्ड ने सहाथता के पहले ही वैकसीन की पांचला ह्-कुराइए बहुत सारी चीजें अफगानिस्तान को पहले हैं अगली इंफर्मेशन क्या है नेपाल के मुख्य नायदिस जाणा के बिरुद्ध अभिस्वास प्रस्ताव प्रस्ताव पारित तो यह को ने इस हमशेट जेबी राणा है तो नेपाल समसे जेबी राणा यह कहां जो कारवाहक कमार कारकी बने अगली इंफॉर्मेशन क्या है भारत यूए इस तिखर वारता रुट और था चुछवर्ण के प्रामिनिस्टर और जो वहां के कर्उंड प्रिंस है मुहम्मद बिल जायर अल्नाहना इनके 20 में दिपच् मना रहा है वहीं यूए जो है अपनी स्थापना का पचासवी वसगाठ मना रहा है यह इसमें वारता हुई उसमें क्या बात निकल गई सेपा जो ब्यापार आर्थिक भागिदारी समझ होता है इस पर दोनों देशों ने हस्ताचर किया और जो दस्तावेज होते हैं उनको आदान परण किया इसका उद्देश के बीच में हुआ अब इसका उद्देश क्या होता है नए कारोबारी निवेश विविद शेत्यों में नौनमेश को बढ़ावा देना तो भारत यूए के आप इसके होगा क्या है दोनों देशों के बीच में लगबख सो बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा तो इससे क्या होगा हमारा जो व्यापार है दोनों के बीच में लगबख लेकर देश के प्रबाइब बंप्रोटर हुन वोkyo Imogen staying with बंगलूर्य नe fill ऊपरकमप्रवेग में दर्प्रवेग की क्यईयरों क Nie सब्सक्राइब बंगलूर ने च्ट्रिक संस्तान में इस्थांपित यह सबसे तो आप हुआ ने स्थाफित हुआ है इसके चंता यह Department of Science and Technology जो हमारा इलेक्टरनिक और सूचना प्रोद्दोग की मंत्रा ना है इसके दौरा यह संचानित किया जाता है इसके ताथ भारत में अब तक दस सूपर कंप्यूटर बड़े जो होते हैं सूपर कंप्यूटर उनको इस्थापित किया जा चुका है अगली इनफ़ोपृरिशन क्या है हमारी फ्रेंक वालटेर स्थीन मेशर्में के राश्ठीपति पूर्डक निर्बाचित तो तेरverse को 30 फरवरी do individuals को 5 वरक के लिए यह जो फ्रेंक वालटेर इस्थीन मेश्काज है इनको पूरा रास्ठीपति चुन और जिए घृक्यमे क přा प्रकूकर वहां के Chancellor के पास होती है he होगा वह भारत में होगा तो इसी के लिए शताइश में बनाए जाभा वह नए दिली नीए तो इसी लिए ये थोड़ा सा चार्चा में तो तब भारत जब इसकी अध्यच्ष्टा करेगा एक दिसंबर 2000 जब यहां पर समयलन 2022 वालजा समाप्त होगा उसके एक दिसंबर 2022 यह तीस की अध्यच्ष्टा करेगा जी टूंटी की भारत करेगा इसी के लिए नियु दिल्ली म क्योंकि बारत में 2030 में इसका सम्मेलन होगा अब जी 20 के भी से में थोड़ा सजान लेते हैं मतलब कि इसमें इसमें 19 कंट्री हैं और यह किसलिए काम करता है इस इसे इस्टेवल करता है उनके इस्टेवल्टी को देखता है इसका जो फॉर्मेशन मतलब इसके स्थापना कब होई 1999 में और 2008 की क्राइसिस उसके बाद से हाल साल इसका सम्मेलन हो लग एक दुनिया वर की एकॉनमी को बचाने के लिए कि विस्व की दो थर्ड जन संक्या इसमें निवाज करती है उन्निस और एक यू तो दो थर्ड जन संक्या निवाज करती है बैसुक गपार कांद और करता हैँ आप जो सब्सक्राइए 對不對 जो इन को भी काहां कहंज यह इंडोनेशा क्या मैं अप्जी 20 को दिंड थे हैं दोस्तों जो 19 देश उस इयू है इनको याद कैसे करना है आपको लगासी तो जैसे आपको पहले जाठ करना शेक wives के like कौन से हैं जी सेवन के आपके याद करना है एक तो इधर से जापान हो गया फिर इधर युए से कनाड़ा कि इस हो गए और बीच में युरूपियन देश हैं उसमें कौन-कौन से देश हैं जैसे इटली और इंगलेंड जर्मनी फ्रांस तो यह साथ देशों मिलके जी सेवन बना है और इसमें जब रसिया सामिल हो जाता है तो इसको जी एट बोल दिया जाता है तो आपको याद कर से करना है यह मैं ठीक बताना है जिसे ब्रिक्स को आपने इसके नाम से याद कर लिया ब्राजिया इंडिया चाइ उसको जी एट बोला जाता है तो अब आपको याद रिखना है देखें चीट वन्टी में कौन-कौन से देश हो जाए एक तो जी सेवन के पूरे देश तो साथ देश तो यह वह गए ब्रिक्स के पांच देश तो साथ और पांच बारा देश यह हो गए उसके बाद दो मुस अस्ट्रेलिया इधर से ही साउथ कोरिया और उसके बाद जो अमेरिकी महाद्यूप है उससे मेक्सिको और अर्जन्टीना तो टूटल जो देश हो गए यह पांच देश और साथ में EU तो इस तरीके से जी पूरा हो आपको इसी तरीकी यह ट्रिक आपको याद रखने है जी USA आई से इसी से कनाडा ए इसे इंगलेंड और जी से जर्मनी एफसे फ्रांस तुस फॉर फ्रेंड व्यूर्वे इसमें जाता है भिस आपको यादी है और जो जी टुंटी है उसको आपने जात कर लिए कि जी सेवन के तर्किया सुनें और साथ हो गये ब्रिक के वह 5 देस हो इसके इसे आपको यह पंच ये याद होड़ा उसे इससे इस्टी इंडोनेसीी आ में इक च्टीन इस तरीकसी आपको सॉथ कोडिक है कि 玩 सर्थक करोड़ी में अगली नोक तंस ङूचा लूरलिजम सरकार के काम काज functioning of government राजनेतिक भागेदारी पाँच अध्याज राजनेतिक संस्कृत्य जो आजनेतिक संस्क्रिति नाग्री स्वतनता सिविल लिबर्टिस इन पांच आधारों बाठ कर लोगतन सनुछकां तयार किया जाता है जिन देशों का मान आर्ट से अधिक है उनको फूल्ड रखा जाता है उनको इंट्रिटा से कम है उनको इस हिसाब से पहला इस्थान आया जो फुल डेमोक्रिसी के अंतरगद है उसमें पहला इस्थान नार्विक रहा इसका इसकोर किता था-9.75 दूसरा इस्थान न्युजिलेंड को जो लोगतं सुचकां 2020 में पहला इस्थान नर्वेका है भारत किस कर्टेग्री में आता है बारत जो है फ्लाइड बतलब कि दो स्पूर्ट लोगतं की कर्टेग्री में आता है क्योंकि इसको पॉइंट वन जो आट से चीके बीच में बारत का इसको इसको इतना 46 सारे जो पड़ोसी देश है भारत के वह बारत से पीछे हैं तो पहला नौरवे भारत के सबसे बाद भारत से पीछे हैं जैसे भारत के इस्थान तो गया स्रिलंका का हो गया बंगला देश का क्यासी भूटान का एक सो एक नेपाल का एक सो चार पाकिस्तान का वन फोटीए चाइना का इसी तरीके सिकरके सारे देशों का इस्थान है और लास्ट इस्थान इसमें एक टिटोरियल गिनिका नहीं दोस्तों 167 अट्री का टोटल का लगतबी है कि में अंतीम स्थान अफगानिस्तान का है पहला नौर्वे का भारत का 46 अगली olutions क्या है मार्या मार्या क्या मार्या्य का सबसे बड़ा दुनिया के सबसे बड़ा कारगो विमान जिसका रूर सी हमले में यह नाम है इसका चल यह नह थाप हो हुद हूँ हो इ कोड़ है इसका कोसो इसके इस रूप में जाना जाता है इसका जो जो युक्रेणी अर्थ है मारिया का इसका अर्थ होता है सपना पहली उड़ान इसने कब बढ़ी तो 1988 में लंबाई कितने इसकी 84 मिल प्रति घंटे कि इसके स्पीड हो जाती है दो सो पचास तन कार्गो परिवन इसके चमता है अब जो वहां की कंपनी थी जो इसको इसकी निर्मात्य कंपनी थी यूक्रो बारोन प्रोम उसने यह कहा है कि इसको अगर फिस्ट ठीक करना है तो कम से कम तीन अरब डाल से अधिक इसमें पैसा लग करम मतलब की सभी सुखाद करम इसने क्या कहा है इसने कहा कि जो हाँ आफ अफरीका है यहां पर तेरह मिलियन लोगों को गंबिर भूक का सामना करना पड़ा है तो आफरीका का इस तरह का मैग बनाए दोस्तों तो यह जो स्थिंग जैसी इस्तिति निकली है यह इसी को हाँ आफ और जाता है इसी कि देखने में लस्ता बॉखार को यॐ उनाइट कि में लस्ता बुखार से पệड़े टीन बब्यक्तिएं मैं से के संपर्क में आने से एक बग्वक्ति संक्रमीत हो जाता है इसके लच्षण किस तरीकी के होते हैं जो कोई ड़ाल लच्षण होते हैं लेकिन दो सप्ता में इसकी मृत्ति दोरह फैलता है मुखरूप से यह सियरा लियों लाइबेरिया गीनी नाइजीरिया सहीद पस्चिमि अफ्रीका के जो देश हैं वहां पर यह देखा जा रहा है कि किसी को आद्मी रूप देने के लिए सो किसान ड्रोन का उद्गाटन इसका उद्गाटन क्या खेतों में आवस तत्यों का चिड़काँ चिड़काव किया जाएगा इसका निरमाण कि द्वारा इसका निरमाण किया गया आगले दोवर्सों में एक लाख सुदेशी डून का उत्पादन हमारा टार्गेट है अगली इनफर्मीशन क्या है कच्छा इसपात उत्पादन 2021 मतलब कि कच्छे इसपात के उत्पादन दोजारीस की क्या आकड़े वो देख लेते हैं भारत सहीद अधिकान सबस्क्राइब क्या है चीन में सबसे ज्यादा कच्छे इस पात का उत्पादन हुआ पहली सेवा काहा से नहीं चला है यह मुंबई टू 2 मुंबई कि आपको यह याद है कि अट रह्या जोगा जो सुभारम हुआ वो कहां पर मुंबई में हुआ 17 फटवी 2022 को या मुंबई से नवी मुंबई के समुद्री मांक से जोड़ी इससे होगा क्या कि मुंबई से नवी मुंबई करने के लिए यह योजना चलू की गई है 18 फर्वादी को इंडियन गोर्मेंट और करनाटा गोर्मेंट प्लस उडिसा गोर्मेंट और वर्ल्ड बैंक इन सब ने मिलके एक नवन मेंसी विकास के माध्यां से क्रिसी लची लिपन के लिए वाटर सेथ का कायल कल्प करने के सब्सक्राइब करनाटा को उडिसा की राज सरकान ने इसके लिए एक सो पंदा मिलियन डॉलर का समझोता किया हो क्या रहा दूस्तों किसानों को जलवाई परिवाटन के प्रतलचील अपन बढ़ाने उत्पादक्ता बढ़ाने और बहतर आय को बढ़ावा देने के लिए य से अगली इंफॉर्मेशन क्या डिजिटल इंफॉर्मेशन ऑवाड 2021 करणाटाक बैंक को यह दिया गया तो इसको डिया गया इसको डी एक परियोजदा प्रियोजदा विकास उसी के लिए इसको डिपार्स्वार्ट दिया गया गूगल ने भारत में लांच गया प्लेपास सब्सक्रिप्शन तो जो कुछ-कुछ होते हैं उसके लिए गूगल प्ले स्टोर पे अब आपको पैसा देना पड़ा पड़ेगा 99 रुपए प्रतिमा या 889 रुपए वार्शिक सदस्या ले सकते हैं उनको आप तब डाउनलोड कर पाएंगे तो इसने पैसा लगा दिया प् या इसकी छंपता कितने हैं दोस्तों प्रत दिन 550 टन अलग अलग किये हुए गीले कच्रे का ट्रीटमेंट करेंट करेंगा इस सैयंस से प्रत दिन 100 तंजयविक खाद वालगबग 17000 किलो सी एंजी का उतपादन होगा और तो साटन जैविक खाद का उतपादन होगा इसमें जो सैयंस से उत्पाद सेंजी है उसका नियूंतम 50% की खरीद इंदोर नगर निगम द्वारग कर ली जाएगे और उससे क्या करेगा यह से 400 सिटी बसे चलाएगा और बाकी जो सेंजी बचेगे उसको खुले बाजान में बेचा जाएगा तो इंदोर में एसका लोकारपन क किया गया अगली इंफॉर्मेशन क्या है पटना पांडू जल मार्ग कनेक्टिविटी पांच फरवरी 2022 को पटना बिहार से पांडू गुवा हाटी के लिए खादान ले जा रहा है इंबी लाल बहादू सास्ती जहाद यह जो है पांच फरवरी को रवाना हो गया कहां से कह है इसमें कैसे कैसे यात्रा गए 25-30 दिन की यात्रा होगी किस किस के मार्ण सब्सक्राइब नेशनल वाटर वेस नंबर वां जो गंगा नदी पर है उसके तुरू जाएगा तो इसी के तुरू यह पटना से लेके पंडू गुवार्टी आसम तक पहुंचेगा और आप देख लेते इस महीने के जो इंपॉर्टेन बुक्स है उनको तो पहली बुक्स में दा इस्टागल फॉर इंडियन शोल्ड यह किसकी बुक है से तरूड की बुक है दूसरी बुक है चलमान हुंस के बुक है बोज दा अन्टोल्ड इस्ट्यूरी आप एंस्टोरी अगली नाम अगली क्या थो यह नुद्ण पुर्ण फोर्ण कोगी तर्म्स एंड कंडिशन यह किस जो और अपनी बटाचारी की बुक है दा हिंदू हिंदुत्व पारड़ीज़ पैर डाइमस इंटिग्राल ह्यूमेन इसम एंड डा इस्ट फ़र नाउन वेस्टें वेल्ल्ड विव तो दा हिंदू तो पैर दाइम इंट्रण डाइभ इंड़िडीम डैट्राइम्वेस्ट फ़र नान वेस्टें वालड यह जेमस क्लियर की बुक है तो आपको यह इंपउर्टन बुक हैं इस महिने की नियुक्तियों के भी सुबएंग के उपाध्याच किसको बनाया गया जो बविरसुब के भारत प्रमुक है एसस्टी का हेड किसको बनाए गया एसके सोर को जी एन्यू की नहीं कुलपति प्रफेशा शांति शित धोली पंडित को देश के उपराष्टी सुरच्छा सलाकर किसको बनाए गया विक्रम मिराधी को सेवी की पहली महिला चेयर परसंट किसको बनाए गया मादवपूरी बु इनका निदन हो गया नोबल पुरसकार विजयता थे इनका निदन हो गया पुरसकार देख लेते हैं इस वंत के गड़तन त्रीवर्ट 2022 में जो जहांके निकले उसमें पहला इस्थान प्रफम विजयता कौन था यूपी किस कौन सी क्या थी इसकी वन डिस्टिक वन प्रोड देख लेते हैं दादा साफ फाल के अंतराष्टी फिल्फ पूरसका 2022 इसमें फिल्म ऑब दे एर किसको मिला पुस्पाद राइस को मिला सरश्ष्ट अबनेता रणवी सिंग अबनेत्री किति सेननन और फिल्म सरश्ष्ट में किसका मिला स्थे साहकों मिलन 2022 यह भारती नो से अब्यास है इसकी थीम थी सवहार्द एक जूटता और सहयोग खेल कूद में क्या इंपोर्टेंट है बिहार के सकीबुल गनी बिहार के सकीबुल गनी प्रथम सेड़ी पदारपन मैच में इन्हों 13 सतक बनाले वाले पहले गेंदपाज बन गये हैं तो शकिल बुल गनी जो इन्हों पदारपन मैच में 13 सतक बनाया इन्हों यह जो सतक बनाया है इनों तेरा इमिजोरम के बिरुद रणजी ट्राफिक के अपने पहले ही मैच में 341 की पारी खेली भारत पांचवी बार आई सी सी अंडर 19 वर्ल्ड कप का विजएपता बना बिजएपता बना इंगले बारती टीम के अपतान कों थे अंडर 19 के सतना इस ढूल भारत के 16 वर्सी सतरंज खिलाडी प्रगर नंदा ने एक मुकाबले में 200 चैंपियन मैगनन कालसन को हराया अगली इंफॉरमेशन क्या है अंतारास्टी ओलंपिक समीती के बस 2013 के सत्त की मेच मेच बानी भारत को मिले मुंबई के जीओ वर्ड सिंटर में इसका मतलब के आयोजन होगा अंतारास्टी ओलंपिक समीती के 2013 का मेच मेच बानी के लिए भारत को चुना गया पिया स्रीजेस होन है यह भारती हां की गोल कीपर है इनको वर्ड गेम्स एथलेटिक ऑप दे ये 2021 का पुरसकार मिला अब भारत की एक मात इतलिट उद्गार्टन में द्वजवाग मतलब इन्हों अके लिए नहीं भाग लिया मुहमाद आरीफ इन्होंने अल्पाइनों में इसकी एक गेम होता है इसमें भाग लिया फर्स इसकार नार्वेज सोल आप सोन जीता 37 पदक इसमें टूटल जीते इसकी थीम क्या थी युवाओं को सतत किसी खाद प्रणाली को प्राप्त करने में सच्थ सक्त बनाने के लिए दलहन 21 परणाली को क्या मनाा जाता है अंतराश्टी मात्र भासा दिवस बहवाशी सिछा के लिए प्रणोग की का उपयोग करना चुनोतियों और और यह सेचक का अंत wurष्टी मात्र भासा दिवस tale kole. 27 भाविर इसकी तहीम क्या मना जाता है अंतराश्टी प्रोटीन तो आपको यह याद रखना है में इंपोर्टन को ने 28 परवरी राष्टी विग्यान दिवस सतत्भविस्थ के लिए विग्यान और प्रद्दुप्टी में एक रिष्टी प्रोटीन दिवस और विश्व आर्द भोमी दिवस यह आपके लिए इंपोर्टेंट है जागा वैस इसमें मारे जो पहली करेंटर के नियुज है वह पीम युवा योजना या किसके लिए 29 माई 2021 को युवा लोगों को प्रोशाहन देने के लिए इस इच्छा बंत्राले के द्वारा यह प्रारम की गई इसमें तीस वस से जो कम के युवा हैं उनमें लेखन शमता को बढ़ा इसमें इन से कहा जाएगा चुनंदा भी से उपार इनको भी से दिया जाएगा उस पर पांच जाजाव सब दिन से लिखवाए जाए जाएगा और जब जो चैन हो जाएगा उनकी बुक का प्रकाशन नबीटी दोरा किया जाएगा और उनको लेकों को 10% की राल्टी भी दे दी जाएगे तो प्रधान दूरी युश्चान देने के लिए कि यह जाए तीस वर्श से कम युवाएं के लिए हैं और इस पर फिर देख द्र पर इच्छा का आयजन्द किया जया और उननकी बुक अंबीटी दोरा चापी जाएगी उनको 10% भी दे जाएगी और छे महिने को दिल्ली स्थितिक टेंग है इसको इसके द्वारा यह रेंकिंग जारी कि गई यह रिपोर्ट भारत के विभिन राज्यों में पर्योजना इस तरी परणामों का अध्यन करती है इस इस रैंकिंग में क्या किया गया जो सबसे पहला स्थान स्थार में पहला स्थाथ जो एक से पांस तक की रैंकिंग इनको दी गए वह इस्टार के जिनकी रैंकिंग शैसे परफॉरर्में क्टेगरी में उपी और इस में इस पैस न्राज में परफोर्मेस क्टेगरी में यूपी किस रिब्लट विखार बहुत सारे तो सब्सक्राइबेगर तो इसको इसको तो इसको जय ऩर्क नागेस्वरम तो इसको जी अगर। इंफर्मेशन क्या है UP उत्राखध गोवा मड़ी पंजाम में चुनाओ के तो फर्वरी मार्च 2022 में इन पार्च राजयों के चुनाओ करा गए और इनके नतीजें दस मार्च को एक दिन मत गड़ना होगी इन चार रिश्चोट में पहले भाजपा की सरकार थी उत्रखण गोवा मडीपूर में और फिर से भाजपा की सरकार यहां पर बनी है पंजाब म कि सरकार बनी इंडिया मतलब कि BJP और उसके अलाइनस की सरकार मनी तो इसमें राश्टी लोग दल जो इनका सहयोगी दल ता उसको 8 सीटी मिली तोटल जो समाधवाइटी पार्टी ने गड़वंदा मना था उसको 155 सीटी मिली तोटल जो सीट है 403 सीटे है यूपी की बिदान सबस्टी कितनी है 403 यहां कि राजपाल को ने आनन्दी बेन पटे टोटल इ सब्सक्राइब किसको बनाए गया किशो प्रसाद मौरिया इन दोन लों को सब्सक्राइब इसमें क्या हुआ पिछली बार जो मंत्री बने थे चुना अपना जीत नहीं पाए थे तो किशो पसाद मौरिया को फिसर इप्टी सीम बनाए गया गया सपत काली लखनोप का सिर्य अटल विहारी बाचपी 111 स्टेडियम 25 माच अब अगले स्टेट के बारे में देखते हैं उत्तर खंड के बारे में उत्तर खंड का चुना हुआ वे एक चरण में हुआ टूटल सब्सक्राइब बनाए लेकिन यह बिदान सबाटीमा से लेने थे वहां से पराजित हो गए लगाता दूसरे बार मंत्रिया लेकिन अपना चुना वहार गये थे अब इनको क्या करना पड़ेगा जैसे यह बने गया मुख्यमति उसके चे मैंने के अंदर इनको विदान सबा गुर्मेश गोवा के देख लेते हैं तो गुवा के चुना हुआ वह एक चल्ण में टोटल सीट कितने चालिश सरकार बनें बीस प्लस सीट इनको बीजेपी को मिले इसमें राजपाल को नहीं के स्टी धरन पिल लई अगला सेट मडीपुर मडीपुर पे चुना हुआ पंजाब के पंजाब के बनाया गया और यहां के राजपाल को ने बनवारी लाल पुरोःत तो हमको मोटे मोटे इंफॉर्मेशन यह देख लेनी है कि यूपी को चुना हुआ तो यूपी के सीट किती विधान सबाकी चारसोतीन यहां कि राजपाल को ने आनंदी बेन पठ पंजाब के राजपाल को ने से धर पिल लाई मड़ीपुर में किते चाड़ में चुना हुआ दो चल्ड़ में चुना हुआ चुना हुआ पंजाब के जो राजपाल ने बनवारी लाल पूर हुए तो यह तो सीटी किती विधान सबाकी 117 अगली इंफॉर्मेशन देखते ह है 2012 के लिए 27 पुरुस और 17 महिला क्रिकेटर वी सीचाइब द्वारा अनुबन दे तो इसने किस तरीक से कटेगरी बाटी और साल बर के लिए किस तरह का अनुबन नहीं हम देखने वाले हैं तो 27 पुरुसों को यह इसने कर दिए बाटा जिसके लिए एप्लस कर दिए बना करीका क्तेरी करोड़ को दूसरी करेंं 5ल की इसमें इन्होंने दोता नहीं i Can Train T लाग के लिए इसमें कुंद सामिल है कि पांच महिला है हर्मन प्रितकाउन इसमें मंदाना पूनम्यादव दीप्ति शर्मा राजस्वरी गाय कोड़ इस तरह बी कटेगरी में तीस तीस लाग सुपह दिये जाएंगे तो उनका एक युद्धा अभ्यास है जो गोवा के निकट अरब सागर में हुआ यह जो सिंपोजियम है इसके स्थापना कभूई थी 2007 में और इस युद्धा अभ्यास में इसके जो सदस्त देश है पचीस सदस्त हैं इस आयोएंस के इसमें से 15 ने ही भाग लिया है इसका जो अब देखते हैं अगली इंफॉर्मेशन भारत की आइक नीटी 2022 यह किसके द्वारा जारी की कई 17 मार्च को प्रिथ्वी बिग्यान मंत्रा लोग्या बारत की आइक नीटी 2022 जारी की इसका सीर्षा क्या था इसका सीर्षा था भारत आर्क्रिक सतत विकास के लिए एक साज़ पार्टनर्शिप और पार्टनर्शिप और सस्टनेबल डिवलोप्मेंट तो यह इसका सीर्ष सकता इसमें अब देख लेते हैं कि यह क्या करेगी इसका उद्देश क्या है यह जो हमारी अर्क्रिक नेती है 2022 की यह च्छा इस्तंबू परादा लिए तो बहारत के बहारत के सब्सक्राइब करना जल्वाई और पर्यावार सरच्षण परिवान योवं कनेक्टिविटी सासन और अंतराष्टी सहयोग आर्क्रिक छेत्र में राष्टी स्थमता अंदिर्मार्ट तो यह आर्क्रिक नेती जो भारत की है यह इन 6 इस्तंबू पर टिकी है कुछ अन्य इं बहुति अगली इंफर्मेशन है आसम वा में घाले के बीश सीमा विवात के आंसी समादानि तो के इंद्री घ्राम अंतरी के उपस्तिती में इन दोनों लाज्यों के बीच में सीमा विवात था तो ये दोनों के वीज्य जो समझावता हुआ कि इंद्री ग्रह मंत्रि की उपस्तिति पे दिल्ली में हुआ दोनों देश्वाज्यों के बीच में जो सीमा आए हैं कि 884 किलोमेटर एक आगली इंफॉर्मिशन है दो जार इकीस में 6 रोग के मामले में 19% के बृधि के बाव जो देश को 2025 तक 6 रोग मुक्त बनाने के लिए सरकार प्रतिविद्ध है तो इसमें कहा क्या गया कि 24 मार्च 206 डिवस के दिन इंडिया टीवी रिपोर्ट 2022 की गई 24 मार्च 206 रोग मनाया जाता है इसी दिन इंडिया टीवी रिपोर्ट 2022 के इसमें यह कहा गया कि 2021 में टो ट्यवी के रोगी हैं वह 19,331,531 जो पिछली बार की तुलना में जो पिंसली जो आखड़े है दोजार वीस के उनकी तुलना में इन में 19% की बृद्धी हुई है, 19% की बृद्धी जरूर हुई है, लेकिन फिर भी हमारे स्वास्त बंत्री जो मनसुक मांड हुई हैं, उन्होंने ये कहा कि हमारा जो टार्गेट है 2025 तक 6 रोग मुक्त बनाना, इस पर हंटिके रहेंगे, कितने भी बृद इसको तत्रचक बल में सामिल कर लिया गया, इसका निर्माण किसके द्वारे किया है, गोवाशी प्याइड लिम्टे द्वारे इसका निर्माण किया गया है, 105 M क्लास जो एक हमारी पर योजना चल लए है, इसका ये पाच्वा संस्क्रप, पाच्वा अब तटी गस्ती पो इसका प्रदेश के सभी मदर्सों में राष्टगान पो अनिवार कर दिया गया है, इसमें और क्या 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 कर कि मदर्सा बुटकी पाठिकरम को प्रतिसपर्धी बनाने के लिए धिन्यात जो धर्म संबंभी शिचक्षए को कम करके, आजमिक बिसे को जोड़ दिया गया ह अब उनको बिज्ञान तक्निकी इंसत्थ की भी सिच्छा दी जाएगी इसमें इसमें सामाजी प्रश्ण पत्र भी इसमें सामिल किये गए कि अगली इंफोर्मेशन है एक इक जिला पर सिच्छा सुचना प्रणाजी 2020 केस तो नौ मार्च 2020 को सिच्छा मंत्राले ने भारत की स्कूली सिच्छा पर एक रिपोर्ट जारी की इस रिपोर्ट कर क्या नाम है यू डी आई एसई प्लस यूनाइटे इंफोर्मेशन सिस्टम पर एड्यूकेशन प्लस 2021 इसमें बहुत सारी बाते की गई लेकर हमारे लिए कम पाठिमीक से उच्छ माद्मिक सिच्छा में हमें सुधार गया है इसमें यह का गया मुदान का त् hat है सकतासी पसंट से cellstage नियान मारимся सब्सक्राइम सब्सक्राइब गर Incorporious ऊचतर में प्राइमरी के लिए 16 मादिमिक सिच्छा के लिए 26 है तो हमारे लिए क्यों इन्पोर्टन के यह टोटल बच्चे कित्ते हो गए दोजार बीस से किस तक पच्चीस पॉइंट त्री एट कच्छा आठमी तक के बच्चे त्री एट करूर अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं वर्ड हैपीनेस इंडेक्स दोजार उनीज से इक्टीस यह 18 मार्च 2022 को जारी किया गया तो दोजार नीज से 20 21 के बीच में यह रिपोर्ट जारी नहीं की गई अब उसी को कंबाइल करके एक रिपोर्ट जारी की गई जो 18 मार्च 2022 को जार इसके दौरए रिपोर्ट जारी कि इसको मिला यह पहला इस्टांट फिल्लेंड को मिला इसको था 78.21 दूसरा इस्थां डेन्मार्क को मिला भारत के संब्सक्राइब बहुत्तर है तोटल कितने देशों में 146 देशों में तो इसका मतलब भ़या है कि इसकी इसकी काफिस चि फिस लंका इक्सो जैना के इसथा इंडिया 136 वह लाच शेल्ट ऑफिसका अग्वानिस्तान का अब देखते हैं अगले इंफोर्मेशन अगले इंफोर्मेशन के विस्टुका पहला वन जीयो बांड तो पहला वन देजिव बांड लुट जारी किया गया तो तो तेष्मश यूज होगा यह अफरीका के जो काले गंडे उनके सलच्छन के रूप में यूज होगा पांच साल के लिए इस बांड का नाम जो दिया गया और इस बांड को खरीदने के लिए जो बैस्विक पर्यावाड सुविदा है इसके द्वारा यह बॉंड खरीदे जाएंगे और यदि काले गंडे जो हैं इनके संख्या नहीं बढ़ी नहीं बढ़ी तो निवियसक है उनको कोई रिटन है नहीं मिलेगा और यह काले गंडे के विसम देख रहते हैं यह केवल अफरीका में पाए जाते हैं और आयू यू स सब्सक्राइब की काटेग्री में कौन से इंडेंजर संकर्दग्रत सेल्डी में हैं कि पीपल्स पावर पार्टी के यून सुक्त यूओल दच्छिड कोड़िया के नए रास्ट पती बने वातमान रास्ट में कौन है मून जे इन अब यह अब इनकी जगापे कौन रास्ट सब्सक्राइब करने इसलिए इस लिए इसको गोड़ाने में रखा रहता है बहुत सारे देश्त है जिसमें यूए भी ग्रेलिस्ट में ही रखा गया यूए इको ब्लैक लिस्ट जिसको और खतंना के लिस्ट होती है इस लिस्ट भी कौन को डैस है नॉर्थ कोरिया और इरान इस लिस्ट में है और ग्रे लिस्ट में पाकिस्तन बढारा रहे उसमें बहुत सारी देसों घ्रकौन रखा गया है बिंटले फॉक्सवेगान जिसी लगबख 4000 लगजी कारे अमेरिका ले जार जारा जो यूद पोता वो नदी इसमें अट्लांटिक महासागर में दूब गया यह जो कंपनी थी जापान के एक कंपनी थी इस जहार में आग लग गए थी और जो कार थी इनके जो लीथियम बेट अगली इंफॉर्मेशन है भारत पाकिस्तान इस्थाइस सिंदु आयोग की वार्सिक बैठक का संपन इसलामाबाद में संपन इसके पहली वाली दिल्ले में संपन हुई थी और इस बार इसलामाबाद में संपन हुई एक सी तीन मास 2022 को यह हुई और यह कौन से नंबर गी पाकिस्तान के पाकिस्तान की तक्निकी आपत्यों पर आपत्य जताई है और कहा कि इससे वह उसका पणी है वह बाधित होगा पाकलदुन परियोजना कीरुपरियोचा और लोर कलनाई परियोजना जो चिनाब बेशन बनाई जा रही है उसमें पाकिस्तान ने आपत्य जलाई है इसमें और क्या चर्चा हुई कि बाढ़ के प्रवा के बारे में अग्दिन सुचनों के संचार सतलुज में पानी का प्र पर इस स्वाल लिए तो जो सिंदू जेलम और चिनाव हैं ये तीन नदियां इनकी इन तीनों नदियों का 80% पानी पाक को मिलता है 20% पानी भारत को मिलता है तो सिंदू जो यह मांसुरोग जील है तिबबत के पास वहां से निकली है और यह फिर पाकिस्तान में गिरती है उसी तरीकता जो झेलम नदी है तो झेलंदी आविकलते हैं यह कहां से निकलती है जो किनाजी निकलती है जिए मैंसि इस पाप्ण को प्राफ्ट होता है और जो ती नीचे के तीन नदिया है और जिती नदिया है और चिनाब इसिसको कोड इस तरह सियाद के लिजह लिए आप सिंदूस जे चे पूरी याद हो जाए इन एंडियों पर नदियों के पर योग्वाव को भी देख लिजिए हमसे सबसे पहला सी लिए देखें इस नदी पर भाक्रा नांगल पर योजना है और इंद्रागानी नहर ब्यास नदी पर देके लिए इसमाचल पर निहीं कोन सा बांद है बहुत बांद है आप अब रावी न करने पर निजिए्ट इसके बाद चिनाब नदी हमने सतलच के विसे में देख लिया चिनाब नदी पर चिनाब नदी हिमाच्छत तरजस के लाहौल इस पीति से निकलते हैं इस नदी को चंदभागा भी कहते हैं इस पर कौन से जल्विद्दु पर योजना है एक तो सलाल है और एक दुलहस्ती है पाकिस्तान के मिठान कोड्की मिल जाती है और कराची शहर के पास आरव साकर में विसे में पूरी इंफॉर्मेशन ले ली अगली इंफर्मेशन क्या है जापान के प्रधान मंत्री फूमियों किसीदा की भारत यात्रा उनीस से बीस मात दो हजार बीस को यह भारत आए चौदावी सिखरवाता थी और इसमें पीम बन जब फूमियों किसीदा पीम बने उसके बाद वो किसी देश में गए वो पहला द अब ब्यास मतलि इसमें दोनों में धर्म गाजियन और माला बार में जापान तो भाग लेता ही था अब मिलन अभ्यास में भी जापान की पहली बार भागी दारी का दो ने श्वागत कि इसमें क्लीन एनर्जी पाटनर्सिपों बढ़ावा देने तदा अगले पांच वोश भारत जापान फंड फंड भारत जापान फंड फंड यह भी बनाया जाएगा भारती अथ्रवस्तर जो बर रही है उसकी सहायता के लिए अगली इंफर्मिशन क्या है भारत वा अस्टेलिया सिकरवारता वर्चुल तरीके से संपन एक मास 2022 को यह वारता हुई कि दोनों देशों के बीच जो मतलग कि जो कॉंप्रेंशिव कॉंप्रेंशिव एकोनॉमिक कोपरेशन एग्रीमेंट है व्यापक आर्थिक सहयोग समझावता है इन दोनों के बीच उन्में जो उल्लेखनी प्रगति हुए उन दोनों का इन्होंने स्वागत किया इनकी के बीच में सहयोग पर हस्ताच चरू है म्यामार के मुद्धे पर इनों चाचागी और प्यम इसकार्ट मौरिशन जो स्वागत किया इन्होंने एक मार्च को समझोता हुआ के लिए काबिल और स्वागत के बीच में समझोता हुए में मारत के मुद्धे पर अफगानिस्तान के मुद्धे पर चल्चा हुए यह सब बाते अस्टेलिया और भारत की बीच जो सिखर वारता हुई उसमें हुए जाजिस्थान की 11 से 12 सदी की जैन मूर्तिया ती 13 से 19 सदी की चित्रगार अन्समें सामेल हुए की तस्वीर है इन सब में सामया हुए अगली इंफर्मेशन किया किन्जल मिसाइल 19 मार्च को रूस ने युक्रियन के बिर्धू यूज्ज किया रूस ने कहा कि यूद्ध और यूप्रेन में एक हत्यार हत्यार डीपो पर हाइपर सोने मिसाइल जाएपर सोनिक मिसाइल इसकी जो रफ्तार है दश गुणा अधिक है यह बैलिस्टिक मिसाइल पर मोड़ सच्छम हवा से लांच किया इसका अर्थ क्या होता है कि इनलता मारा खंजर मारा चंपता पंद पर इसका हमला किया है अगली इनफर्मेशन क्या है लिब्र डेमोक्रीटिक इंडेक्स दोज़ाइब इसके द्वारा जारी किया पर शिर्सक्राइब डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 और टोक्रेटाइजेशन चेंजिंग नेचर ये इसका थीम थी टोटल 189 देशों के लिए जारी किया गया देशों को चार प्रगार के सासन में वर्गी क्रित किया इस रिपोर्ट में कि वह उदार लोगतंत्र है लिबरल डेमोक्रेसी यह चुनाव चुनावी निरंख को नाउन और बंद निजेन ये इस सब देश कहा है निरन को कि चुनावी को स्थारी के बश्तार लोगतंति को अर्य च्छारी है से वहां के बस्ते हैं भारत निर्लेyet बटेमोडिक्रेसी में हो जह चाहर रही है पहले सिस्टरी के स्वीडेन देन्मार कोश्टारिका और न्यूजीलेंड अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं फ्रीडम इंद वर्ड दोहजार बाइस रिपूर्ट यह अमेरिका के एक गए संगाट से असलारी संगठन है फ्रीडम और इसको दोराई जारी की जाती है इसका सीर सक्किया था फ्रीडम इंद वर्ड वर्ड दोहजार बाइस ग्लोबल इक्सपैंशन ऑफ अफ यह सबसे पहले देशा सबसे यादा फ्रीडम है वह इनको तीन देशों को सब्सक्राइब नौर्वे और स्वीडेंट लास्ट इसन किसका था जच्छडी सूजान भारत पारत का सब्सक्राइब फिल्लैंग नौर्वेय और सुड़ दिया गया कि इन इन अऴीた टर्म इसे ऐसी भार्व टाप फिर्न जगह अंगे को में ग्यादर बश्तवाट नोग्या अगया दू दूना सब्सक्राणों में एक बना ढहले मैं यह इंवार्थ प्रड के यह हात्यारों के आयात निर्याद संबंदी एक रिपोर्ट है यह स्टॉक होम इंटर्णेशनल पीस रिसर्च इंस्टिटूट सिपरी इसके दोरह यह जारी की जाती है यह मार्च 2022 में जारी की गए यह 2017-2021 के बीच के जो आकड़े हैं हात्यार से लेटर उसको इसने जारी किय सबस्क्ताइब करता है नुर्च 2022 सबस्क्राइब का ब् hopping रहाँ थे और सबस्क्राइब है निर्यात करता है पर दुमें तो मतलब किभारत आयात करता है 0-18 । तो ऌंस बी 6.7 समय के चाह से चता है अपना हतियार है का। लिपसा से फिर यूससे सही करता है इस साथीयार कौन करने दिरानों knife को करता है अमेरिका से कि अगली इंफॉर्मेशन देते हैं बिस्ट में सरवादी सोर प्रदूशन वाली एक सब्सक्राइब भारत के पांच सामिल तो यूइन एपी जो उनाइट नेशन परियोड़ प्रोग्राम है कि फ्रंटियर रिपूर्ट दौज़ जारी की गई मार्च दौज़ बाइस में यह किंदित है इसमें यह बताएगे कि क्या दौज़ ब्रूशन कहांपे होता है तो सबसे जादा जो शोर प्रूशन वह धाका में हैं 119 डेसीबल है दूसरा नंबर है मुरादाबाद यूपि इसमें 14 अस्लामाबाद 105 तो एक सख सहर में सबसे पहला इस्तान किसका धाका दूसरा नंबर मुरादाबाद का दूस पर दूशन होता है इनको प्राप्त करने की दिशा में जो भारत की इस्तिती वह चिंता जनक है यह किसमें रिपोर्ट जारी की उस रिपोर्ट में यह कहा गया कि भारत के इस तरी जो स्टेवर्ट में है उसमें इस तरी इस मतलर की चिंता जनक है क्योंकि भारत को इस्तान प्राप्त हुआ तो मार्च 2022 में रिपोर्ट जारी कि गए SDG रिपोर्ट इसमें भारत का इस्थान 120 वा रहा हम इसका इस्कोर कितना था 60.07 इसका मांतर टूटल किते देश थे 165 देश से पहला इसको मिला फिल्लाइड इसको डप 85.9% 90 इसका इसको था दूसरा स्वीडन और लास्ट इस्थान रिपोलिक नहीं तो है तो एक सब्सक्राइण 310 नहीं पर विए स्था के सब्सक्राइण लवेभाख़ है एक सब्सक्राइण कि दोस्तों यह 25 स्प्टमबर कि दोजार 15 को जो यूएन महासभा के सत्रवे सत्रवे सत्रमे जारी किये गए थे स्विकार किये गए थे इन्होंने किसका इस्थान गयाता है तो यह सत्रा जो तो इनकी जगह पर यूएन महासभा की सत्रवे सत्र में सत्रा जो स्विकार किया गया था और यह कब से कब तक के लिए यह जारी किये यह एक सुटिरान में जो देश थे यूएन के उन सबने इसको स्विकार किया लेकि यह बाद्धिकारी नहीं है सब्सक्राइब नहीं है इनकी जब तक के लिए दो हजा से दोजाय तक के लिए अब देख लेकिता जो लच्छेंगों से पहला है नौ पावर्टी मतलब की किसे निया मतलब देलेटेड़ है दूसरा है जीरो हंगर भूख निवारण से तीसरा गुल्ड हेल्थ एंड विल बिंग चोथा क्वाल्टी एजुकेशन याद रखना है पूछा जिंडर एक्क्वैलिटी छटा ग्रीन से वाटर क्लीन वाटर एंड से लिए साथवा एफडेबल एंड क्लीन इनर्जी से लि एक क्यारवा सइस्टनेबल स्टी एंड कम्टी ञद्र यूद रस पॉंसिबल कंजम्शन एंड प्रड। औरट्चशन मतलब की उत्ता जरा हमुद्धार तेरहां किसी से लेटर है क्लाइमेट एक्सल से चोदा लाइव विफोर वाटर लाइव वाटर पंद्रा लाइव ओन लेंड शोला पीस एंड जस्टिस स्टॉंग इंस्टिउशन तो न्याय सांती न्याय वह मजबूर संस्ता हैं सब्सक्राइब पार्टनर से फॉर्ड गोल् सब्सक्राइब को याद रखने हैं अगली इंफॉर्मेशन निर्यास ततपरसा सुचकांग दोजार रिक्स एक्सपोर्ट प्रिपेर्नेस इंडिक्स नितिया उने इंसिटीट और कॉंप्टिटिवनिस के सहयोग से जारी किया तो जूसर पर दोसे में निर्याद पर दाजित है इसमें पैलेशन को रखता को इस्तान वहिए उत् train उ यूट में दिल्ली प्रकलाशी शुचकंग डोनेट एप इंसन यूजना यह कब जारी कि साथ मार्च को स्यम मंत्राले द्वारा जारी कि इसमें क्या है कि प्रदान मंत्री स्यम योगी मांधन यूजना के थाथ एक पहल है इसके तक जो नागरिक घरीलू कामगारों ड्राइवरों और सहायक सहीद अपने करमचारियों के सब्सक्राइब करते हैं उनके जो मालिक है उनके वह अपने मतलब की अपने पैसे कुछ दान कर सकते हैं इनके लिए तो उसी के लिए जारी किया गया है एक डूनेटेप इंसन यूजना सब्सक्राइब के लिए एट पॉंट वन परसंट आगे बंगलादेश के जल्मार के रास्ते बंगलादेश के जल्मार के रास्ते गंगा और रंबूत नदियों के बेच अमाद वहां कूत की यात्रा विए हमने पहले भी देख लिया है तो पांच फरवरी 2022 को मोटर वेशन अब देख लेते हैं तोटल कितना है तोटल दूट तो पचास किमेटर की यात्रा है तीस दिन में अन्द जहाद इसके साथ कौन-कौन से गया यह में भी राम प्रसाथ बिसमेल मालवाग नौका कौन सी कल्प्राचावला के नाम पर और एपीज अप्र कलाम के नाम पर इसम दोनों के व्यापर के रिए बनाया गया है उसके थुरू यह पटना के गार्गार से पांडू जो गवार्टी तक यह मालवाग जहाद पहुचा तो तुट पचास किलोमेटर की यात्रा के तीस दिन लगे इसमें अगली इनफोर्मेशन है स्रिलंका में तीन छोटी दीप प स्टालन करेगा तोटल कितने की साहतों ऑसे ट्लम pend 的 के साहट की एक अगया है करनाटक ब पुरस्कार भशायत ब्धेतला ये करनाटक बेंक के बना इसको कि तो destruction के तुरहरा करनाटक इंक्यूबेटर 2020 का पुरस्का किसको मिला टी याड़ी सी इस टिप को मिला यह उर्जा के च्छित में इनके युगदान के लिए किसको रहा दिया गया अगली इंफॉर्मेशन है यूपी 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 आई फीचर फोन का उपयोग कर गए एक नया यूपी आई बुक्ता 226 को परवसकार थे उनके बिसे में तो एक पुरसकार Messuna ilasi 2021 की महिला भारत की करी इह जो 25 में बाग लिया 222 कंटिस्ट में तो विजित को ने करो लीना विलावसका जाता है 2020 किसको है यह बजी परदं किया गया यह लुक्त diva क hilar मार्यमाना कि पुराइश कारे दिया गया इन प्र prints कारे तो कि सकुन Clone को निये गया stress करने वाले के लिए यह 8 मार्च को मिनिस्ट्र फॉमेंट चैल्ड उप्लेपंट जारी किया गया 2020 के लिए 2020 में अनिता गुपता बहुत सरे लोगों को दिया गया लेकिन हम को यह नहीं स्टेट का इजान जालता दिना होता है तो बिहार की अनिता गुपता को यूपी की आर्थी राणा को एंपी के लिए 2021 के लिए यूपी की जो नीरच मादों है इनको तता बहुत सरी अनमहिलाओं को भी दिया गया आसको पुरसका 2022 के विसे में देख सकते हैं 94 था यह जो पुरसका दिया गया यह नास इंटलिस के यूसे के डालविट थीटर में प्लान किया गया सब्सेश्ट डारेक जैसिका चेस्टन इनकी मुवी दा आइज आफ टेमी फाय इस मुवी के लिए इनको पुरसका पुरसका दिया गया तो तर्वस्यष्ट आसकर पुरसका 2022 सबसेश्ट दारेक्ट जन कैंपियन सब्सेश्ट फिल्म कोडा सब्सेश्ट अबने इसमित तर्वस्ट अबनेत्र कि इसको झया गैए विसेंशक वीफ्रयंट ऊजब्सक्ति इनको Mr. सिर्म को नोबल पस्कार में एक हम बिभान को शुरॉ्ट कर्ण कौन से हैं तो पहले से दगमेशनडर फा लस्ट कोगजिज दगमेशनर की किसी की बैबी यह नियों सोरी की बुक है ग्रो और बडी youleby not your you grow your baby baby are your baby not your weight ये किसी बूख है ये दूर्गँ सब्सक्राइब की बुक है लोग 這個 फार्गिट इंदाउ meer साइन-फे पर पिरामल की नियुक्तिया इंपॉर्टिंट कौन कोन सी आयलो के निदेशा कौन बने हैं नय महारी निदेशक गिलबर्ट एफ होगबो वाइट आउस के नए कोविड-19 प्रतिकिया समझने के नियुक्ति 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 राजकुमारी सिंगापुर के हैं लाजा कुमार आई आई डी ए इरेडा के नए चेयर्मन देवासिस पांड़या निदन किसका हो गया इसमें इने रमेश् सिलिनेक्स 2022 भारत वे जापन सेना के बीच में होता है और श्लीने सजुनेस जुट बहुतर भारत विच्ट विच्ट के बीच में नुवन था यह नुसेना के बीच में पहला चड़िसे का वबिशाखा पत्नमा बंगाल की खाड़ी में दस्तालिक थर्ड एकिन के बीच में और तक एक लामिक्ते 2022 बहरत सेजल्स के बीच में नवा जो अब्यास से सिसल्स में हुआ कि वरुर्भरू अबश्ड किसके बीच में बारत उनका फ्रांस के बीच में यह 222 संदिक अभ्यास के बीच में यह 201 संसकर्णटर और इस आरफ साकर में हुआ आप देख लेते हैं इस महीने के जो important days है और उनकी theme क्या गया है तीन मार्च को क्या मनाया जाता है दोस्तों तीन मार्च को विश्वन जीव दिवस मनाया जाता है इस मार्च को क्या मनाया जाता है अंतरश्टी महिला दिवस मार्च को क्या मनाया जाता है तो इस महीने के हमने जो current affair थी उनको पूरी तरीके से complete कर लिया है अगले वीडियो में हम अप्रेल के जो जून बंद के वीडियो होगे उसमें कवर करेंगे तो तीन मार्च को क्या मनाया जाता है जाता है इसके खेल से संब्सक्राइब उनको देख लेते हैं सबसे तो उसमें देखते हैं मिताली राज की मिताली राज च्छे वर्ड कप खेलने वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं ऐसा मतलब कि वह दो लोग हैं जो सचीन और जावेद मियदाद पाकिस्तान के जो हैं वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं ऐसे अन्य करने वाली कौन-कौन लोग हैं सचीन तैंदुलकर हैं जावेद मियदाद हैं टाइगर उट्स जो अमेरिका के युएसे के गूल प्लेयर हैं इनको वर्ड गूल्फ ऑफ हाल आफ फेम में सामिल किया गया तो टाइगर टेस्ट में आज सतक बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं अश्विन जो है क्यों भार्ती क्रिकेटर है यह टेस्ट में ऐसे प्लेयर वो दुनिया के बन गए हैं इन्होंने अपने जो 440 विकट लिया वो सिलंका के धनंजे को आउट करके लिया मांकरिंग खेल भावना के मांकरिंग कर दिया जाता है तो उसको बताया कि यह खेल भावना के खिनाप नहीं है और जो क्रिकेट में आगे से आने वाले जो मतलब की एक अक्टूबर से यह लागू हो जाएगा अगे जो खेल होंगे उनमें अगर इस तरीके से किसी प्लेयर को आउट किया जाता है तो उसको खेल भावना के दो नहीं माना जाएगा अभी तक मार्य से गस्रेजंगे माईला करते आँड करने की इस प्राक्रियात करने की लेकिन अब आगे आले वाली लुश्र게ण नहीं इसमें सायद न्यूजी लेंड रहा है आगे हम देख लेंगे दोस्तों इसी वीडियो में इसकी इन्फॉर्मेशन है भी उसको हम देख लेते हैं तो इसका जो उब विजिता रहा है वो न्यूजिलेंड रहा है कि ना कि इंगलेंड तो न्यूजिलेंड की महिला टीम इसकी उब विजिता रही है और अस्टेलिया इसकी विजिता रही है अस्टेलिया इसकी विजिता रही है यह महिलाओं का जो विस्वकपता है यह 12वे नं मार के हैं हमने इसको क्यों अपनी इंफॉर्मेशन सामिल के क्योंकि जो इसमें उप बिजेता बने वो लक्ष सेन है यह भारत के हैं तो आल इंग्लेंड ओपन बैटमिंटन 2022 टूनमंट जो हुआ इसमें पूरुस एकल की विजेता थे वह विक्टर नाम था इनकर देन मार के महिला एकल में विजेता कौन रहीं पीवी सिंदो यह आपको याद रखना है दोस्तों कि महिला एकल की विजेता कौन है पीवी सिंदो इन्होंने बुशा से जो थाइलेंड की महिला है इनको हराया अगली इंफॉर्मेशन है तेरहवा सीथ कालीन पैरा ओलंपिक खेल का हु क्या है तो खेल के लिए और शैने को मिला सबसु को को इस्टान इस नंजितर और 8ी% ने स्टान घिते से इसमें अ सब्सक्राइब को देख लिया अब हम आते हैं दूस्तों जुन 2022 के करेंड रफेर को लेखते हैं इसमें पहली करेंड रफेर की न्यूज है वह स्कॉर्पियन इसका नाम क्या है वाक्षीर का जला उतरण देश के रच्चा सचिव आजय कुमार भल्ला द्वारा जो पांच अन्य पंडूबिया है जो इसको फ्रांस की साहिता से बनाया जा रहा तो यह कौन-कौन से पहली आइनस कलवरी यह 2017 में इसको भारती नौसेना में सामिल कर लिया गया है 2015 में इसका जला उतरण किया था और 2017 में भारती नौसेना में सामिल होगी दूसरी को नहीं आइनस कंदेरी 2019 में सामिल तीसरी आइनस करंज यह 2021 में सामिल चौती आइनस वेला यह भी 2021 में सामिल और आइनस व वागीर का जलावतरण हुआ और 2022 में शामिल होगे इसी तरीके से जो छटी हुई है वागशीर इसका भी जलावतरण हुआ है और यह उसे नामे 2023 तक यह सामिल हो जाएगी तो वागशीर का जलावतरण हुआ यह है क्या यह स्कॉर्पिन सेलनी के छटवी यह अंतिम पंडुआ को सौपी जाएगी चलिए देखते हैं अगली इंफॉर्मिशन क्या है भारत की पहली कार्बन नोटरल पंचायत यह कौन बन गई है जम्मू कश्मीर के साबाग जिले का जो पल्ली गाउं है यह भारत की पहली इसके सभी रिकॉर्ड डिश्टल है तो यह क्या हुआ 24 अप्रेल को 24 अप्रेल को राष्टी पंचाइती राध दिवस मनाया जाता है इसी दिवस पर धामंतिर मोदी ने जम्मु कस्मिर के शाबाग जिले से पल्ली गाउसे देशबर को संबोधित किया और यहीं पर इसको पांसो किलोवार्ट के सोलर प्रांट का कारेपूरा गया तो भरत की पहली पंचाइट को ने जम्मु कस्मिर के साबाग जिले का पल्ली गाउं है अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं बिहार की साइक्लोपीन वाल इसके विसे में जानते हैं दोस्तों अप्रेल 2022 को बिहार क सब्सक्राइब नानलंदा का राजगीर है उससे 2500 साल तो फूराना 40 किलो मेटर की लंबी वाल यह दिवार इसका निर्माट किसलिए क्या गया था इसका निर्माट तीसी सतावदी इसापूर से भी पहले बाहरी दुस्मादों के आक्मर से बचने के लिए किया गया था ऐसा माना जाता है कि जो राजगी के साइकलोपियन वाल है यह मौर पूर यूग में एक साथ लगे हुए बड़े इसको एसाइए ने यूश्चो की वर्ड हेरिटेज लिस्ट में सुचिबद्र करने के लिए प्रस्ताव भेजा था अगली इंफॉर्मेशन क्या है मेगाले के जीवी तजड़ से तु मतल्ब लीविंग रूट्स ब्रिस्ट जो है उनको यूश्ची की वर्ड हेरिटेज सा मिखाले के मिखाले का पच्चसवां इस्थापना दिवस मनाएगा तो यहीं पर संगमा थे इनके दौरा यह रोट किया गया कि जो मिखाले की जिविंग रूट ब्रिज मतलब कि जीवी पुल बनाये जाते हैं एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए पेड़ों की जड़ भूज़ों कोम एक दूसरे संबदकर पुल का रूब देते हैं इस प्रकार मिशति प्रिवी प्रिद लाते हैं इधर निकमाल करते हैं पाल सव फिट द recommends. लंबे होते हैं पचास लोगों को वजन एक साथ सह सकते हैं यह पुल मेघाले के जीवित पुल है उनको इस वर्ल्ड लिस्ट में सामिल करने का प्रस्ता वहां के सीम ने भेजा को यह याद रखना है अगली में प्रणमंत्र संगरहले के स्थापना नई दिल्ले में के हैं जो तो प्रदानमंत्री संग्राहला इसमें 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 अब तक के जितने भी प्राइम मिनेस्टर हुए है उन्हें प्राइम सब बिस्तार से बताया गया है एक त्कालीन और नया भरण करो मिलाकर सँंग्राहले को सबुर सब्सक्राइब सब्सक्राइम सब्सक्राइब में बात यह है कि प्रधाल मंतर संगरहले सबस्क्राइब करें परदाल मंतरी बहुंटे के विए उनके कामों पूछ भूपने में को सवाल पूछा भी गया था परदाल मंतर ऑन जो यटे म suffra हम पर जा रायए जारा रहा हुए उन दोनों को इसको प्रदाल मंतर संग्रहले कहा झायगा अगली इन्पोर्मेशन है है मैं लिगे और ऑ्रोट वाइं इंद के दोरा साइक तुलोप से सब्सक्राइब किया घया फैल Neff hand self-s próxima Sehr लए अगली इंफनिशन देखें के पिनाका राकेट सिस्टम रॉक्ट सिस्टम है जिसका डिया डियो ज़ारा इसके नए संस्क्राण इप आज तथा पी एडियम का सफ़न परिक्षण किया तो मार्च अप्रेल 2022 में पोखरण फाइरिंग रेंज में डिया डियो ने पिनाका मैं या अगले ऐड्र लैं state या एडिया व्म्याट का सफ़न परिक्षण गया यह जो है पिनाका राकेट सिस्टम का उन्नस तनकरण है तो आपको बस मोटा मोटा यह आद रुखन है दोस्तों कि पिनाका वैक रॉक्रीर की इसको है जारिक पाहड़िया पर सब्सक्राइब करें दस केबल कार्ज होती है यह हवा में ऐसे लटकती रहती है इनी के दुदारे एक जगह से दूसरे जगह जाए जाता है तो यह दस केबल कारें आपसमें टकरा जाएं तक लोग कार में फचे रहे हैं फिर अंडे आरफ को टीमें उनको बचाए गया लेकिन फिर भी उसमें तीन लोगों की मृत्ति हो गई और यह जो केबल कार संचानल एक निजी कमपनी द्वारत किया जा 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 था और जैसे दुरवट्टा हुए वह केबल कमपनी वाला भाग गया सब छोड़ चाड़के तो हमको याद रखना है कि त्युक्त जो पहाड़िया ह है इसी तरह बिहार में विदान सट्वी से लिए चुना हुआ उसमें से तेरह सीटें इंडिया मतल्य मतल्य तो हमको मूटा-मुटा याद क्या रखना है कि उप में विदान परिशत के त्युक्ति हैं पच्छत्त सीटे है विदान परसत की अगर इंफॉर्मेशन क्या है बिहार में मेयर डिप्टी मेयर वा मुख पारसत के चुनाओ अब जनता द्वारा प्रत्च मद्दान से नहीं होते थे लेकिंगे 18 अफ्रेयल 2022 को बिहार सलकार ने बिहार नगर पाली का निर्वाचन किया गया है तो अब आपको इतना ही याद रखना है कि बिहार मेयर डिप्टी मेयर मुख पारसत और उप मुख पारसत के चुनाओ अब जनता द्वारा हो गया है अगली इंफर्मेशन क्या है देश में बिभिन नियायालो में चार करोड 70 लाग मतलब 4.70 करोड़ मामले लं में जाता है इंब दीवानी दोनों मामले होते हैं इन में 4.1 करोड के करीब मामले सबसे जदेख पारसत पारसता है में इसमें लोब कोड़ में यह करोड में अगली इंफर्मेशन में दिखते हैं इसका संचानन किसके द्वारा किया गया है यह संचानन इसका एलाइंस एया गया है सब्सक्राइब आशराल और्णाच्न प्रदेश करें मतलब मतलब के बिमाने वाली देश की पहली कंपंणी बन गई है तो सुदेश निर्म्य तयात्ति विमान डो नियर 28 की पहली बहुसाई कोड़ान कहां से कहां के बीच में आसम से उड़ाचल प्रदेश के बीच में संचानल किसके द्वारा किया गया एलाइन से यह द्वारा और इसके द्वारा बनाये गया हिंदुस्तान अर्टिक्स लिम जोड़ी दे दिये एक अपरेल 2022 से 31 मार्च 2026 तक इसको पचार बस के लिए बढ़ा दिया गया है जो यह राश्टी ग्राम सुरा जवियान दोस्तों यह पंचायती राज संस्ताओं की शासन संबंदी शमता को विक्सित करने तथा उपलब्द संसाद्मों के अधिक्तम यह प्योग करना इसी चीज़ को ध्यान में केंदित करते हुए समय वैसी साहतन को बढ़ाना इन सब ध्यान में रखते हुए यह राश्टी ग्राम सुरू किया गया दो हजार अठाव निसमें इसको दोनों का हिस्ता है इसमें जिसमें इसका बजट है पांच हजार नोसो ग कांगो इससे लाब होगा तो राश्टी ग्राम सुरा जभीया ने दो चाहर निसमें शुरू किया गया इसमें जो पंचायती राशन स्थाय इनको मजबूत किया जाता है इनको संसादनों का अधिकतम उपयोग करने के लिए प्रोसाहित किया जाता है सांवय श्यासन को बढ पहचान बिधेख है प्रोसीजर एडिटिफिकेशन बिल है इसको बंजूरी दे दी गई और राष्ट पती ने इसको पहले संसत से पार उपास हो उसके बाद राष्ट पती ने बंजूरी दे दी गई और यह कानून अंग गया इसमें कहा गया यह जो अपराधी प्रक्तिया पहचान बिधेख है इसमें इसमें यह है कि अगर पुलिस चाहे तो यह पुलिस और जेल अधिकारी को रेटिना और आइडिस इसकैन से बहुतिक और जेविक नमूने को एकातर करने संग्रहित करने और बिसलेशन करने की अनवती देगा मतलब इसमें यह है कि कोई द्रेशन के लिए उसको यह ले सकते हैं और इसका डाटा बनाया जाएगा जो यह नमूने होंगे इसी के अधार पर कौन क्रिमिनल है नहीं है उसका भविस में रिकार्ड कैसा रहेगा उसके अंतर जजच करने के लिए यह एक भंधार होगा डाटा का और यह 75 वर्स तक इस जो अपराधी होते हैं उनकी भी सलेशन में अंको मदद मिलेगे तो अपराधी प्रक्या पहचान विद्यक है यह पारित हो गया है अगर इंफॉर्मेशन क्या है भारत का पहला अमृत सरोर तो उत्तप देश के रामपुर की ग्राम पंचायत पटवई में भारत का पहला कि लिएवे यहां पर भारत का पहला अमरिट्स सोरोर बना कर दियार हो गया है तो तो अजादी के अमरित्ट महस्तों के हिस्स्टे के रूप में इसको विक्सित किया रहा है तो यूपिका जिले में एक जो तलाब होगा वुगा उसको अच्छी तरीके लुए नहीं पेशना गैया तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब के लिए तरीके का और पूरे कि पहला है यह पहला बना यह रामपूर को पतवई जो बन चाया तो वहां सांस अभियान सांस अभियान है क्या दूस्त कर नाट्वरेयंट द्वारा किया गया है sit also उ diva करनाट। defense के सवास्त उच्षा मंत्री है कि सुधाकर इन्हों ने एक अभियान शुरू किया गया करनाटा क्या है क्या मुद्वा जाने लिए इस जो चार्गेट है इसको ऊटियों कैनाटा में आधियान चुरू किए तो यह बिमारी से संबंदने तो है शाक्या क्या शुक्त की गज्यानया करना होकि करना ह Hi हमारी राश्टी सवद्वात्स का लख्ष है कि अगछी इंफोर्मिशन लेखते हैं Light tobacco सवाद नई दिल्दि ने तो ये 25 से 27 सप्रेल को महत्पूर्ण बैस्विक मुद्दों पर बिचार करने लिए भारत वारत वारा आज़ुद किया जाने वाला ये एक वार्सिस सम्मेलन है जो राइसीन सम्वाद है ये कब हुआ ये 25 से 27 सप्रेल को नेजली में हुआ ये किसके किसके द्वारा मतल इसमे सभा तो इसकी ठीम करें झतीए इंपessäण इंपेशंड इंपेशंट इंपेशंट इंपेशंड एंड इंपेशंड इे यह इसके मुक्य आती थी कों ते यह सातवा जो राइसील सववाद वह इसकी यह इसके मुक्य आती थी तो साथ वाध सववाद होने दिल्ले में अपरायल में 25 से को इसके मुक्य आती थी को ते उसके मुक्य आती थी थी और साथ नब्बे से अधिक दिसों के मंत्री से चाविदी वह सरकार के प्रत्निद्यों ने इन में भाग लिया यह जो पहली बार मनाया गया था राइसीनडाइला कि फस्ट बार 2016 में मनाया गया था तब से लेकर आप तक यह सत्वा हुआ तो यह किसलिए था यह जो यह जैसे सिंगापूर का संग्रीला डायलोग होता है जो वहां के जियो पॉलिटिकल जियो एकॉनमिकल जो डिलेशन होते उनके लिए होता है उसी की अधार पर इसको बेड़ी जान किया गया कि जो हमारे पड़ोस के जियो पॉलिटिकल जियो एकॉनमिकल जो मुद्धे है उन पर चर्चा करने के लिए यह जाई सीना सववाद संग्रीला डायला जो होता है संग्सिंगापूर का उसी की तरज पर इसको मतलब की मनाया जाता है अगली इंफॉर्मिशन क्या है नेपाल के जो पी- पर चर्चा करने मिलकर अन्य उद्गाटन किया और नेपाल जो है इंटरनेशनल सोलर आलियांस है अंतराश्टे सौरगट बंदर उसमें सामिल होने के नेपाल ने घोशना की इसके साथ ही 105 देश आएसे में सामिल होने वाला नेपाल बन जाएगा यह भारत के भारत और फ् की बिच बारत ब्रॉपय काड़ की शुरुवात नेपाल में ब्हारत की अब नेपाल में भी चलेगा यहां पर ही इस सबकी में मुद्दे थे बाकी और बीरादनिती कार्थ ब्वाड़े संबनी पहल उपच्छा हुए लेकि में मिए इसमीं यही थी कि शोलु का आईड़ो तो भारति लेधर दिखाई गई नेपाल में चलेगा उन इसमें देखने एंगली इनफयर्मिशन क्या है, बुरियस जॉंसन यूंसन की भारत यत्टर बोडश जॉंसन भारत के में ब्तर्फिन का फिर्फिन की नियुक्त कई भारत में वह जुद। ज्मी तो सामिल हो चुक है भारत लेकिंग्त सामिल नहीं हुआ तासे मदलब विच्टेन जो नगातार भारत को सपोट करता रहा है यह मदलब उसका समर्थन है हमेशा देता रहा है तो नियुक्लियर और णिब्सक्राइब और ये कब लाया गया था ये 1974 में मैंई ने सो चाहटर में लए गया थे ये यह अंड़ी खिलाफ ही लाया गया था भारत ने जब इस व την अपना जो किया जब इसमाइल गुद्ध या प्रण में परिच्र किया था तो उसी को रोखने के लिए जो यह प्रेंट यह प्रसार नहों पाए इसकी वज़ा से यह लाया गया था उन्हीं से सदस्देश तो पहले तो यूसे हो गया यूसे सार हो गया और क्यों सब फ्रांस हो गया जर्मनी जापान कि अर उसकी सदस्देश बाद में इसकी संक्या होगही इसकी संक्या बारत वे समिल 2 यह उन्हार ये नियंतिर्जिक करने के लिए यह लाया गया तो इसके लिए बिटेन ने हमेशा भारत का सपोर्ट किया कि भारत को सलस्स का बनाया जाए अगली इंफॉर्मेशन क्या है पाकिस्तान में इम्रान सरकार के बिदूद अभिस्ताथ प्रस्ताव पारित होने के पश्चात सहबाज शरीफ वांके प्यम बंगे है पाकिस्तान के 23 पीम बंगे हैं इम्रान खान के सरकार को गिरा के यह पूर पीम नवाज शरीफ के छोटे बाई है पाकिस्तान की इतिहास में पहला उसर था जब किसी पीम की विरुद अभिस्वास पस्ताव पारित हुआ वहां पे महंगाई बढ़ रही आवश्यक वस्तों पहली बार पाकिस्तान में ऐसा हुआ है जब किसी पदाल मंतिय के खिलाब अब इस वाल प्रस्ताव लाया गया वहां के जो राश्ट्रपती है वह आरिफ अलवी इन्हें को छुट्टी के हावादा देके इनको हटा दिया गया था नहीं तो फिर यह सरकार ना गिरती इसलि आगले इंप भारत वा अमेरिका का टू प्लस टू मंतिरी वारता वासिंग अटन में संपन तो बहुत के बीचे जो चाहले बाते बाते गरते हैं तो हमारी तरब से जो विद्यस मंत्री थे जेल संकर पसाद और अच्छा मंत्री दादना सेंग इनके जो पहली जो तीन बार मंत्री इस तरीवारता हो चुकी है वह तब वहंके प्रेसेडंट ट्रम्प थे और किया किन तिन मुद्दों पर बात हुई यूकरियन की इस रूप पर बात हुई वहरत बार बार कहे है घुर तो भारत ने यहां पर साफ साफ ने सम्सेंत्म बहुत है बदने बरे मारे इस तक्राइब्स इस तक आखिए और 25 के लिए प्रस्ताव इस तरह के Bible प्रालिद के यहीं पर भारत ने और क्या कहा है भारत का तक कलच बढ़ा है सुन कार्बन उस्टाजन का यूएसे ने इसका स्वागत किया कॉप 26 जो हुआ था दोस्तों स्वेडन में कॉप 26 ग्लासगों में हुआ था तो वहां पर भारत ने अपना लच्छ पेश किया था कि स्वागत किया दोनों के बीच आया यह जो इन्वेस्टमेंट के लिए चल देवारता की प्रगीज़ी पर संतोस्वेक लिए गया चीन के विरुद भारत को पूर्ट समर्थन अमेरिका देगा अगर मुद्धे पर पारकिस्टीन किसी तरीकी का अतिक्रमण करता है या उस बात होई हमको यह याद रखना है कि तु प्लस टू अमेरिका से वही चौथी अमेरिका से वारता थी वासर गटन में रहा और इस्पे अच्छा मंतरी मंत्री पर बाहन ने उसको प्ज़ाग लिया वहां से रास्टपती आप छोड़ों के भाग दिये तो समें क्या थी आर् आठारा अप्रेल को सिर्लंका में समस्त मंत्री प्रंटर के बस्टा जो गूटा बॉया राजपच्छे ने ब्यवस्था परिवत्रन के रताहत 17 नए मंत्री अपने सरकार में सामिल किये जिसमें अपने बड़े भाई महिंदर राजपच्छे जो की पीम है इनको पीम के अत्र सब्सक्राइब और यहां पर जो मंत्री मंदल ने इस्तिफा दिया अभी तो फिर अभी के इस्तिति फिर आगे डिसकस करेंगे राश्ट्रपती कोविंद की तुर्कमेनिस्तान वा नीदरलंग की यात्त्रा तो अगली हमारी क्यान दोस्तो राश्ट्रपती कोविंद की तुर्कमेनिस्तान वा नीदरलंग की यात्त्रा एक से साथ अप्रेल 2022 हो राश्ट्रपती कोविंद ने तुर्कमेनिस्तान वा नीदरलंग की यात्त्रा उसमें से जो एक सी चार अप्रेल को पहले वो तुर्कम इसमें यह जो अंतर राश्टी उत्तर दच्षे परिवहन कोरिडोर है इनस्टी सी में सामिल होने के लिए अपनी तत्परता को तुर्कमेनिस्टान की राश्टरपती है उन्होंने पिन तत्परता को से अउगत कर आया मतलब कि वह इसमें सामिल होना चाहर है तो अब हम देख एंदिया उसके बाद इरान फिर अजर्विजान और एंदिया उसके बाद इडान फिर atoms और रश्या यह चाट जब देस सामिल थे शुरुआव और रश्या यह चाहर यूशली में इसमें मतलब की ओफने सामिल कर्द इसका रूट घुजिobject है अंबादे इसका रूट यहां से गुमा कि इसकी यूरोप से भी इसको जोड़ दिया गया है तो यह जो इस्टेंडर्ड रूट सा उसमें पहले सुरुवाती देश में सामें थे इंडिया इरान अजर्बिजान और रशिया यात्र की जाएगी यह जो परिवान सादर परिवान होगा उसको भेगा जाएगा अब इसमें क्या हुआ कि इंडिया इरान अफगानिस्तान अजर्बेजान शेंट्रल एसिया और यूरोप अब यह सारे के सारे जो मतलब की इस रूट से होगे इन सब को इससे जोड़ दिया गया है तो अब जो इंटरनेशनल नौर्ट साउट च्रांसपोर्ट कोईडोर है इसमें कौन-कौन से मतलब की देश सामें लोगए हैं इंडिया इरान अफ जान अजरवेजा नसीया थे इसका जो साउट है इसको नौर्ट सब्सक्राइब को बनाएं गया था बाद में इसमें इसको इस तरीके से भी जोड़ने का प्रयास किया तो कॉने स्कावाइब निदेलन्ड की आत्र चार से साथ अप्रैल को इसकी कैपितल क्या है मस्ट्रड प्रसिद्धी क्यों है प्रसिद्ध की जो क्यों कि आफ ट्यूली गाइटेंट का उसका आउलोकन गिया यहीं पर फूल का नाम करन मैं तरी रखा गया जो भारत और नीटलेंट के मतलगों मित्ता पूर्ण सहयों का प्रतीक होगा अगरी इंफोर्मेशन क्या है अंतर राष्टी अंत्रेशल इस्टेशन के लिए प्रड़ी पूरता निजी याथ था आठ अपरैल को जो अमेरिका के हूस्टेंट एरो इस पेस फिंद इस पर्म है एक एक मिश्यम स्पेस स्पेस इसको बूलते हैं कि न ड्रेगन क्रू में सव लोग थे तो लेरी कानोल यह कौन थे यह अमेरिका के प्रद्रोगी जो उद्धमी है वो थे मार्क पैथी यह कनाड़ा के करोबारी है यहां इस्टिब से इस्राइल के थे और यह माइकल जो लोपेज एलेग्रिया है यह नासा के पूर्म अंत्रिच यात्री एक जियों के अगली इंफॉर्मेशन क्या है लगाता दूसरे कारिकाल हो लिए तो इमैनुवल मेक्रॉं फ्रांस के राष्टपती निर्वाचित हुए है तो जो इमैनुवल मेक्रॉं थे यह दुबारा फिर राष्टपती के लिए चुन लेए गए 10-14 अप्रेल को वहां पे दो चुना तो 2022 को यह मारिसस के जो पीम है प्रविन जंगनात इन्होंने भारत की यह गुजरात के जो जामनागर में डबली यह जो ग्लोबल सेंटर फॉर्ट ट्रेशनल मेडिसिन इसकी आधा सिला रखी जाने से जुड़े कारिक्रम में इन्होंने भाग लिया इन्होंने ग्लोबल आधा ने भाग लिया हम अहमदाबाद में भारती प्लान देसे नजीमों देख साथ इपच्ची संबंदों में मतलब की संबंदों पर उनकी वारता भी जो पर जगनात यह पुछा जाए सकता सवाद कि कौन सैसा इसका इसका प्यम था जिन अपने मतलब पूर पीम यह आप इस तरीक के सवाल आए जाते हैं तो आपको याद रतने हैं वो मारिसस के पीम थे अगली इंफॉर्मेशन के आए ब्रस्टाचार के एक मामले में म्यामार की जो अब्दस्त नेता आंग शांग शूकी है इनको पाचवस की कारवास के सजादी के दीगी यह पिछले भी हमने पाच चार पांच के रूसी जापान युद्ध में हुई थी इसमें जापान ने रस्यों को हरा दिया गया था और तब यह प्रूर्जा कर लिया जो उत्त्री शेति इसको यह जापन अपना बोलता था वहीं दर रूस क्या दावा करता है कि सिकंड वर्ड वार्ड के संदी है इस इन डीपों पर रशिया का दिकार है तो अभी यह जो दीप है जापान इस पर अपनी ब्लू बुक निकाल है इन्होंने डिप्लोमेटिक ब्लू बुक उसमें यह बताए कि उसको अभाद रूप से कब जगल लिया है इसकी इस्तिति कहां पर तो यह चार दीपो सागर है उसके बीच में इस्तित है अगली दिखेते इन्फोर्मेशन क्या है जो युक्रियन के राष्टपती जो ब्लादमीर जिलिस्की है को लोगतंत की रच्छा के लिए और रच्छा के लिए करवाई है तो जॉन इफ कनेडी प्रोफाइल इन करेज आवार्ट से किसको संबंद के गए युक्रियन के राष्टपती ब्लादमीर जनलिसकी को अगली इंफॉर्मेशन क्या है तो यह सिपरी की इस्टाउक हों इंटरनेशनल पीस इस इंस्टूट द्वारा यह रिपोर्ट जारी की जाती है इसका जो अपरेल 2020 में आक्रे जो प्रकासी तो उसके प 2022 में जो 2021 में जो टोटल खर्च हुआ सबसे ज्यादा किस देश ने खर्च किया उसके बाद चाईना ने फिर इंडिया ने फिर रशिया ने फिर मतलब की चौथा नंबर यूके का है उसके बाद रशिया का है इसमें भी जो अगर रशिया को चाईना को ले लिए जाए तो इन दोनों ने मिलकी कि टोटल जो विस उसनब्या है उसका 22 परसंट अके लिए इनों ने खर्च किया है अगर इंडिया को वी समिल कर लेते हैं तो तीनों दिस मिला के बाद रशिया इसमें इसी तरीके से जो इंडिया का जो ब्याए था 2020 में उसमें 0.9 परशिया के साथ ज का इन्दोनेशिया का लंग उन्ग ऐसे रुब सब्सक्राइब करते हैं इस वाज़ा से जो अन्य देशों को जो मिर्यात होता ता उसमें कमी आई इस वाज़ा से अन्य देशों में इस संक्रत को देखना बढ़ा कि अब इसकी कुछ आकड़े हैं वो देख लिते हैं दो स्बसक्राइब कि इंडियोंसिया वाज पाधन में पहला इस्थान है तो दुनिया विए जो इंडियोंसिया है कि अगया है या इस पाधन में इंडोनेशिया करता है और ये पामायल की उत्पादन में इसका इस्थान पहला है और ये दुनिया का सबसे बड़ा निर्यातक विदेश है पामायल का निर्यातक में भी पहला इस्थान है दूसरा इस्थान अगला सबसे बड़ा इंडोनेशिया हो गया दूसरा मलेशिया तो तो दूसर नंबर मलेशिया है यह कित तक है तरह 8,107 million that का मतलब की उत्पादन करता यह और निर्यातक में भी ए सेकर्ण नंबर पर है भारत क्या है। भारत ऑफ़ारत दुन्या का पाइस्ट नंबर है मलेशिया जो उत्पादा को निया तक में सेकंड है भारत दुन्या का सबसे बड़ा वनस्पति तेल आया तक देशा है इसे लिए है तो सब्सक्राइब दोनों देशों के संबंद और अधिक गहरे होंगे तदर दीपच्ची ब्यापार में भी विद्ध्य होगी और जो भारती कंपनिया है उनकी पहुंच लिथुवानिया तक आसानी से हो सकेगी है अगली इंफ्रमेशन क्या संब्सक्राइब संब्सक्राइब करने में जो मतलब रोकने के जो भी संसादन होंगे उनको यह पार करने में सच्छा में है एगली इंफ्रमेशन क्या है एसटी एपसी लिम्टेट का है इसके सबसे बड़ी आवासी विद्ध कंपनी है इसका मार्केट के पिलाज़ेशन कितना 4.44 चांच ट्रियान है और जो एपक इसका मार्केट किप्टिलिज़ेशन कितना 8.35 चांच यह उसमें HDFC Limited का HDFC जो bank है इसमें इसका बिले होगा तो आपको पस इतना या रगना है और जब बिले हो जाएगा तो इसकी जो bank होगा ये मतलब कि इसका जो market capitalization है ये TCS से भी अधिक हो जाएगा मतलब कि रिलाइंस के पस्चाथ ये फाहिदा नंबर पर रहेगा दूसरे पर HDFC रहेगा तीसरे नंबर TCS आ जाएगा तो भारत के GDP का 20% भारत पर रणा है और दो तरीके से होता है जो भारत को रप्राप्त होता है ये एक तो दिर कालिक जो होता है जो है ये मुद्रा की दिसे सबसे जादा होता है और रुपए के मूल में 32% सब्सके वाइद में जादा होता है इसे करके आपको यादखना है त्वर accurate आपकानी 18% करीब होता है है अगली परजिए क्या है WPI के आखड़े मतलब की होल स्प्राइस इंडेक्स जो कमुद्ध सुचकंग है तो यह वाड़ी जो समर्दन और अंत्रिक प्यापार विभाग के आर्तिक सलाहकार कार्याला प्रतिमाह 14 तारिक को यह याद रखना है कि कौन जारी करता है बस तो यह वाड़ी जो मुद प्रतिक को जोड़के बताते हैं तो इसको आधार वस्त क्या लिया जाता है दोजार ग्यारा बादा नोटाल उत्पाद इसमें किया है कौन-कौन से 6972 उत्पादों को थोक मुल्स उत्कार करके यह इंडिक्स जारी किया जाता है इसका आधार वस्त क्या है 2011 वारा अगली इंफर्मेशन क्या है 2022 में मांसून समांद रहने का मौसम विभाग का पूरी अनुमान तो तेरह अपरेल 2022 को चालीव वर्स में 2022 मांसून जो जून से सतंबर तो खोता है कि दोरान देश में दच्छड पस्टी में जो मांसून के संबद में पहले देरकालिन पूर अ मांसून के जो मानक होते हैं कैसे कैसे होते हैं तो देश में जो होने वाली कुल वर्सा पच्छतर प्रसंट प्रसंट में मांसून का ही होता है मतलब कि जून से वर्सा होते है जुलाई की शुलवास से तो जो मांसूनी वर्सा होती है तो भारत की टूटल वर्सा होती है उस स्थिति के मानक वर्षा की संभावना वर्षा की संभावना अगर कैसी वर्षा होती है तब इसको हम क्या कहेंगे वर्षा की संभावना और मानसुन अगर वर्षा दिरकाली का उस्था का 90% से कम है 90% से कम है जो दिरकाली का उस्था है उसका मतलब कि 90% कम है तो उसको कहेंगे नियुन मतलब कि कम वर्सा हो कं मान सोन रहा कमजोर मान सुन जाए डिफिशियंट बोलेंगे इसको कि आगर यही जो दिर काली मुद्धध है इसका 90 से 96 परसंट रही है 90 परसंट चले रही है इसको बोलेंगे भी लो नोर्मल पीलो below normal इसको क्या बोलेंगे सामाने से कम सामाने से कम 90% से कम तो उसको noon और 90-90 तो उसको बोलेंगे सामाने से कम अगर यह 90-90 से अब किता हो जाए 90-90 से 104% के बीच में तब इसको बोलेंगे normal तो इसी के बीच में 99% रही है वर्षा तो इसी लिए इसको normal बोला गया अगर 104 से 110 परसंट तक हो जाए तो इसको बोलेंगे above normal मतलब समाने से अधिक above normal और यही वर्षा अगर 110 प्लस हो जाए 110 परसंट प्लस हो जाए तो इसलिए इसको Normal वोला गया है अगली information left सब्सक्राइब करने के लिए जो मिशन कर्मयोगी है इस सीविल सेवा चमता निर्माड के लिए एक राश्टी कारिक्रम है यह बिसु बैंक की यह पर्योजना केंदी मंत्रालों विभागों और एजंसियों के लिए एक करने के लिए चमता धाचे का विकास करके मिशन कर्मयोगी करेंगा मतलब की इस सीविल सेवा चमता निर्माड के लिए गारत का राश्टी कारिक्रम है इसको वर्ल्ड बैंक ने मतलब सहायता के रूप में 7 troubled कि मुनजूर दिये है कि अगली इंफ्रमिशन क्या ओसार योजना क्या है एयर पूर्ट यार्पर्थ आउस्वा सब्सक्रायर के सब्रस्विए और गुर्ण गूल मिला कि यह리ं घ्रकावर दोचारे तीयस और फ्रम्यशन को प्राधिकण कई एस्थ को एयरपोर्ट में जो जखा होती है उसको ये जो वहां के लोकल इस्थानी उत्पाद होते हैं जो एस जी उसे बना के बेचते हैं वहीं उनके लिए स्टॉल के लिए जखा दी जाएगी तो 100-200 वर्ग फूट का इच्छेते अबंटित सब को कर दिया जाएगा इसमें 100-200 वर के लिए सब लोग को इसका मतलब के अबंटन किया जाएगा पंदा पंदा दिन पहल इनको पंदा दिनको ऐसे करके अबंटन किया जाएगा और इसमें जो इस्थानी उत्पाद होते हैं मुर्मुरे डिबबा बंद पाड़ा चार बांस लेडीज बैग इन सब का प्रदसन इसका नाव लखा गया है और यह कि इसको किस ने सुरुवाट किये एरपूर्ट अथर्टी आफ इंडिया ने इस तरह मतलब की कुछ जग जो आउटलेट हैं जो हवाई अट्डियो पे आउट्डेट कुछ जगा पर चालू भी हो गए हैं जैसे चिन्नाई अगर तला देह कि आफ इंडिया दोर यह चालू की गई हैं अगल इंफर्मेशन क्या है बिस वे अरब पत्याओं की संक्या घटी जब कि भारत में बढ़ए यह सबसे ज्यादा मतलब कि ऐसे में सबसे ज्यादा पईए इस बसे हैं जे चाइनआ सबसे ज्यादा भात में संक्या बढ़ी है जो है 2668 दुनिया में इनकी संपत्ती किती है बारत मुसाथ ट्रिलियन डॉलर है सबसे ज्यादा यूएसे में उसके बाद चाइना में फिर भारत में सबसे ज्यादा अमीर कोने मस्क्राइब दो सो 19 मीं कि संपत्ती है इस बनाड बरनार्ड ऑनाड ये फ्रांस के यह तीसे नमबर पर सबसे भारत में देख लेकाने हैं सब्सक्राइब नंबर पर फिर नंबर पर स्यून आड़ अगली इंफर्मेशन क्या है ट्विटर के बारे में तो अभी जो उसके इस पेस्स कंपणी के जो मालिक अरल मस्त हैं उन्होंने क्या दाव किया था कि 44 बिलियन डॉलर में ट्विटर को खरीदने वाले हैं तो हमको हमारे लिए यहीं इंफ्रमेशन जरूब है कि इसके तुटर के संस्तापक कोन है जैक डोर सी और इसके सी यो कोन है पराग अग्रव कर दें सबसे जादा कर पर कम कंपणी करण हुआ महाराष्ट में फिर यूपे फिर दिल दें में किन सबसे जादा जो कंपणी यह हैं पंजीकित होई में अग्ली इंफ्रमेशन का है चालू बित्वस में भारत की जो ग्रोथ रेट है आट परसेंट रहेगी यह वर्ड बैं इसका नाम है साथ एसिया एकॉनमिक फोकस इस प्रिंग दो हैज़ाइस इसका साथ एशियन एकॉनमिक फोकस प्रिंग नूर्म फोर्वर्ड यह सेव सकता है इसका और इसे में इनों ने बता है कि भारत के जो ग्रोथ रिट है जो एक वर्ट परसेंट पहले होने वाई थी अब उसकी गुरूथ एट परसंट रहेगे और तो हजा थेश चोबी में फित्ति रहेगे थेश चोबिस का इनोंने अन्वान लगाए कि बात की गुरूथ है साथ परसंट साथ सम्झे परसंट के करीब रहने वाली है अगली इंफॉर्मेशन का है हेली काप्टर सेवा कंप से मजूरी प्रतान का दिया कर दो हुआ तो हुआ की इस कंपणी में कंपणी में सरकार के हिस्सेदारी ओंजीच की है कि पुर्टी 9% चैसेदारी परसंत हैं तो सरकार की 40 51 परसंत हिस्थाइट की इस्टानन आन मोबिल्टी को बीचने के लिए मार्च अप्रेल 2022 में प्रसस्स दोचुबा था इसके लिए जो कॉछ नियुक्त की गई गई है इसमें सरोच जो निजीषित की स्ताफित मोबिल्टी परदान किया गया है इसके लिए इनकी कवितर संगरा है मैं तु यहाँ हूँ इसके लिए प्रवार्नियारी प्रवांश को प्रतिए्प्र this प्रतिटुन्स करने, इन्टेप्र लई यिए उन्हान क संथर और प्रतिए्प्रस्कार дमिर्त भृृंट वाइन्ट को बढ्लाफिया घया, नाज़ियक को प्रसकार को पार इसको प्रदान किया गया है कि एक युद्ध महिला के लिए एले थामसन हरार इले थामसन हरा यह जमाइका कि है सब्सक्राइब को और महिला में एलेस थांसन को परण किया गया पहला लता दीनानात मंगेश का परण किसको परण किया गया पहला नंत्री मोधी को विजडिन के कर्कईल हों ऑच कर्कईल के बैला भीक गया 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 परण का वग है कर दोकिए यह को पादन किया गए है चेंपितन अचेंपन आट्ट hält की संगिजभी इसको परण किया गया है चेंपियन आपser ने यह दिवार दिया जाता है और देख लेते हैं इस महीने की इंपोर्टेंट एपॉंट्समेंट है उनको देख लेते हैं तो भारत के नए विदेश सची किसको बनाया गया गया है बिने मोहन सफॉन परमुक जंदरम राडले मनुष पांड़े ऐसे नाम इनका अमरीकी रा उपराष्ट पती कमला रिस का कारेकार युट के सच्छी नियुक इनको अमेरिकी उपराष्ट पती कमला है डिस का कारेकारी के सच्छी वह सच्छा निधन किसका हुआ इस महीने कि रोडी सिंग बैंसल ये कौन थे गुजर आर्चल संगर समिती के नेता थे पूर जर करनल थे और ये राजस्तान के थे इनको मतलब इनका निधन हो गया इंका निधन हो गया ब्लकी सब्सक्राइबूज गईई नई दिल्लीके परकिती मैंदन में अनतरश्टि खाद देव्म आतिटी की एसे यह सबसे बड़ी प्रदसनी यह उज्यक्र मतलब इस ऐी जिस जिसा ग力 मतलब इसाथ खाद शी कि के कि यह सबसे बड़ी प्रदस नहीं आउजित की गए इसी को आहर 222 वो लगया है यह ITPO के सहयोग से यह प्रदस नहीं लगाई गई थी इंपोर्टें्ट बुक्स कौन से है इस्पैरिंग पार्टनर्श यह कि इसकी बुक है जान्सुियर्ण की बुक सब्सक्राइब भी सब्सक्राइब स्टेसे 7G मनाे बिस्ट Mannet 20 स्वास्थ वर एकिसद अपरेल बावरे-चांप hazards healing सब्सक्राइब नीटी अठाला नीग कई बिरासत सलगाय एक की साथ यौरेश्ट शेवारे लिए इसकी थी ऑफ्रीजुट इसकी थीम क्या थी मैलेरिया के बोज को कम करने और जीवन बचाने के लिए नवाचार को प्योंग करें इसकी तीम क्याती आई पी आंड यू यू इनुवीटिंग फॉर इनुवीटिंग फ़र बिटर फुच्र अखेल सम्मधिर जो इसमें महिलाओं का जो ICC World Cup हुआ इसमें विजेता को रहा चार चार मां से तीन अप्रेल को बीच में ये बारवा जो महिलाओं का विश्वकप हुआ वह जीता साथ में बार जीता उपीजिता कौन था न्यूजिलंड तेराओं का कब होगा दो हजार पचीस में होगा इंडिय यूगल में दीपका पलिकड़ वज्वशन चिनपपा जीते हैं मिश्वकप यूगल में दीपका पलिकड़ पलिकड़ अवास औरत घुषान ये विश्व इसव चैंपियंसिप 2022 में जीते हैं पुरुष की सीनियर राष्टी चैंपियंसिप ये जो पुर्षों की थी ये अगली इंफर्मेशन के एसी आई कुस्ती चैंपियंसिप 2022 को ये 32 जो एसी चैंपियंसिप है इसका मंगोली के उलान मटोर में किया गया एक प्रस नंबर पिस पे कुन रहा जापान इसने दस सौन पदक के साथ टूटल 21 पदक जीते दूस्ता इस्तान पर इस्तान पर भार होने वाली इतियास के पहले खिलाडी बन गए हैं 2023 में भारत करेगा स्टीट चार्ड विसुकप की मजबानी 16 देसों की 22 इसमें इसमें इस्ता लेंगी तो यह आपको यादा कि इसमें हिस्ता लेंगी 2020 में भारत में होगा स्टीट चार्ड प्रतनेदी की रूप में नियु इंगे इन को सब सब्सक्राइब करेंगे दनेवाद दोस्तों पिछले वीडियो में हमने जून 2022 के करेंट अफेर को देखेंगे इसमें माई सबसे पहली करेंट अफेर की जो नियुज है वह एक स्वधिस निर्मित युद्ध पोथ सूरत वा उदेगीरी का जलावरण तो सूरत और उदेगीरी जो सूरत और उदेगीरी का बनाये गए और इसका जलावरण कब हुआ स्वधिस निर्मित युद्ध पोथ है जिलका जलावरण सत्रा माई 2022 को रख्षा मंतरी राजना सिंग दोरा किया गया अगले इंफॉर्मेशन क्या है सुखोई 30 MKI से विस्तारी छमता वाली ब्रंभोस मिसाइल का पहला परिक्षण किया गया तो यह कब किया गया बारा मई 2022 को जो विस्तारी छमता वाली ब्रंभोस मिसाइल है तो 2.8 Gंक का मतलब मैई नखिक से 2.8 Gंक का मतलब है उसकी घंच से 2.8 Gंक क्या है उसकी इसकी रिंज एंट्यू वर्जन है इसकी रिंज है 350 KM लेकिन यह दिखाया जाता है कि केवल इसकी रेन 350 किलोमेटर है अगली इंफॉर्मेशन है तमिल नाडु के देवा सहायम पिल्लाई को निदन के 270 बाद संतका दर्जा यह इसको पहले के वीडियो में कवर कर रखा तो वही अब पहले इनको मतलब कि एनौंस किया गया था कि इ दर्जा इंपिल्लाई जो है भारत के पहले आमजन है यह दर्जा बतान किया है हिंदू से इसाई बने देवा सहां में 2.12 को इनको ब्लेस्ट किया गया इनका जन्म कहा था इनका जन्म 13-1712 को तमिल नाडु के कन्या कुमारी जिले के नट लम गाउंक में हिंदू नायर पर बाद में 1745 में इसाइय धर्म अपनाने के बाद इसका अर्थ होता है देव सहायम इनको नाम क्या लख लिए ले जारूस इसे हिंदू जो लोग थे वह इंसे चिड़ गए और 1752 में इनकी हत्या कर दे गए तो अब जाके इनको 270 वसबाद इनको संतका दाजा दिया गया तो य अल— को सेना के लिए शाया को शर्विषण पूर्ट निर्देशक के जलावरन तो आप से होब यह इसेना का इक इसका जलावरण किया गया चब्विस मई को जन्दवी के निकट कट्टू पल्ली में इसका सरविच्छड जो सरविच्छड पूद है निरदेशक इसका जलावरण किया गया अगरी इंफर्मिशन क्या है 28 मई 2022 को मुंबई के नेवल डाक याड में एक भब औप्चारिक समारों में भारती नौसेना के बहुत सम्मान के साथ सेवा करने के बाद आइनस गोंती को कारेमुक्त कर दिया गया है और इसके बहुत सारी उप्रेशन होते हैं उन्हें भाग लिए जिसे का असपर अक्राल इ नदी के तट पर ही इसनाफित किया जा रहा है जहां एक संग्रहाले में जीवन के रूप में इसको दखा जाएगा संग्रहाले में अंगली इंफॉर्मेशन क्या है रामगड राएगड विसधारी अभ्यारन देश का बावनवा बाग या बैरल मना तो यह जो इसको बाग तो पहले बाग बैरन कौन सा राणथमबवर सरिस्का मुकंद्रा और रामगड विस्दारी तो राजिस्थान के चौथा ब्यारन है जिसको भारत को जिसको भारत का बावनवा बाग बैरन तो रूप में दर्जी किया गया तो आप से पूछा जाएगा राणथमबवर यह भी रजिस्थान में और रायगर विस्दारी जो है कि कहा है यही राजिस्थान में जो एंसी यह है मारा राष्टी बाग इससंद्च्षित बाग बैरन बनाने के लिए सद्धांतिक मंझजूरी पिछले वस्ट जुलाई 2021 में ही प्लांद कर दी थी लेकिन आप जाके र तो 24 माई 2020 को यात्रा और परहेटं जो विकास सुच नहीं को यह जारी किया गया इक तो विल्ड एकॉनिक फोरम बिस्व आर्थिक मन्च दवारा यह जारी किया जाता है जाए कि यह यात्र घ्लूर्ट सूचपांग that रहा यहात रुबसें है इसको किते दिसों कि वह कॉपूर 105 को सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो यात्रा और प्राटन भीकास तोच गंगवे पहला इस्थान जापान का भारत का 54 चोगवनवा इस्थान और नास्ट इस्थान 117 चाटगा अग्ली इंफर्मेशन के आट टोमेटो फ्लू तो यह टोमेटो फ्लू माई 2022 में तो माई 2022 में केरल और उडीसा में टोमेटो फ्लू के मामने सामने आए यह फ्लू है क्या दोस्तों यह फ्लू जो बुखार है यह पांच साल से कम उल्रों के बच्चों को प्रभावित करता है संक्रमित बच्चों के सरीर पर टमाटर किता च प्रभावित करता है और इसमें प्रभावित करता है और इसमें बच्चों के सरीर में लाल दंके टमाटर जैसे चक्ते बन जाते हैं सबसे पहले मामले इसमें माई 2022 में केरालों उल्डीसा के तर्पे आया इसके मामले अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं दोस्तों जम्मु कस्मीर बिधान सभा सीठ ही तो सीटों का पुनर परिसीमन तो आप सीटों की संख्या में साथ की व्रिद्धी हो गई है जब जम्मी कस में परिसीमन आयोग किया गया और उसी ने जब यह रिक्मेंडेशन दी रिपोर्ट दी अपनी सरकार को चुनाया आयोग को कि जम्मु कस्मीर की विधान सभा है उसकी सीटों में साथ की व्रिद्धी की जाए तो यह जो परिसीमन हुआ यह हमारी 2011 की जन संक्या है उस जन ग कर दो तो जब इस अब क्या हो गया है ताजा 2022 को जो पर सीमन दोजाद गया कि जन लड़ना के अदर पर हुआ आप जम्मु कस्मीर की सीटे थी पहले तो यह जो इसमें पाक अदिक्रित जो कस्मीर की 24 सीटे उनको सामिर नहीं किया गया है अभी जो नब्वे सीटे है इनमे साथ तालीस हो गई और यहां पर शाव पहले जोड़ा गया तो यह प्रसीमन आयोग में सुझाया है कि विस्तापित लोग है उनके लिए कम से कम दो सीटे आरेचित की जब्वे सीट हों गी कर दिए पर इसाथ कि लिए नौक सभाय के जूटत्र एंगी है वंतोल तो टोवक्तिर पांच Uh तो टोटल लोगस्वा की सीटे कि इतनी है पाँच और विदान सभा की सीटे जो परसीमन आयोग के अब बढ़ा के तिरासी से अब नभे कर दी गई है अगली इनफॉरमेशन तिरिपुरा की भाष्पा सरकार के नितियुत में परिवर्दन हुआ है इन को अब यह दनुन बढ़ा है घृष्भा के इनको तो तो यह रिक्या को पंदरा माई को यह जो वहां की गवर्नर स्न आघे इनको मैंट को को सपत दिलाई और 14 माई को इनों अपना इस्थीपा दिया था पंदर माई को सपत लिए तो नए सियम बने हैं वह कौन बने हैं डाक्टर मनिक साहा अगने इंपॉनमेशन क्या है सर्वोच नियायल ने अकिल भारती फुटबाल महासंग कामकाज प्रसासक समीति को सौपा तो इसने सुप्रेम कोट ने क्या कि एक तीन सदस्ति समीति बनाई जिसमें नयायमूर्थी एयायर देव इनको अध्यच्छ बनाया इस सर्वोच नियाले के पूर नयारेस है और एस्वाई कुरेशी जो पूर्चुना आयुक्त थे इस सदस्त है और यह एक भारती फुटबाल कि जो मामले हैं उनमें कमी आई है तो एक वर्स 2020 में देश में हुई सड़क दुरगटना के संबंद में सड़क परिवहन और राजमार मंत्राले टांस्पोर्ट रिसर्च विंग की एक वार्सिक रिपोर्ट है रिपोर्ट का नाम है रोड एक्सिडेंट इन इंडिया 2020 यह इस ही में यह बताए गया कि देश में जो सड़क दुरगटना है उसके मामले में कमी आई चैनल इसमें क्या राश्टी राजमार पर अनमें 43 तिराजी सजाद 412 दुर्गतना है कुल दुर्गतना को 35 बातल सबसे ज्म सब्सक्राइब १ं अज़त जाए उनने गाव वालों को प्रषेंटेज ज़्यादा है सहरु कट गाव कि तुलब कि दो कण के रहें कम है तो सारु को पर दो उसमें भी 18-25 वर्ष्क हैं सबसे ज्यादा इनमीं पूरित हैं उसमें भी कामगार्स जो लोग है जो सबसे ज्यादा में यह बताया कि किस इंडिया इसमें सब्से ज्यादा मोट होती है उसमें हैं जो वयस वाली लोग जीूद्य यही रिपूर्ट चियों कि अगली इन्फॉर्मिशन क्या है राजदोह कानून पर सर्वोच उन्याले की अंतरिम रोग तो ग्यारा मई दो हजार बाइस को सर्वोच उन्याल ने एक इतिहासिक फैसला है इसमें इन्हों ने ये बता है कि जो एक सो बासट साल पुराना हमारा जो अंग्रेज के जमाने म किया जाएगा आई पीसी की जो धारा है एक सोचोबिस एक सुचोबिस एक स्वतंता आंडोलों को कुचलने के लिए 1870 में सामिल किया गया तो एक सोबसक्ता कुराना है और इन्हों ने कहा रहा है कि इस कानून का दूर पयोग हो रहा है इसीलिए सूप्रेम कोड ने कहा कि पुणर्बिचार जाए और जब तक पुणरविचार नहीं किया जाता तब तक इस पर अंतरिम रोग्य है जो सुप्रीम पुड के नियाजियर से एव तो पिस्थ की साफ्टि के जब तक सरकार तेरा हजार तीन सो छैंड लोगों पर जाज़ दो के आठ तो शर्षट के दज़ हुआ इस में से सिर्फ तेरा लोगों को सज़ा यानि एक परसेंट से भी कम लोगों को तो यहीं पर सुप्रिम को नेगा तो मतलब की इतने केस दज कर ले रहे हो लेकिन सज़ा एक परसेंट स जिपोर्ट जो वह चार्सोपांच चार्सोपांच केस यहाल नेताओं की खिलाब बोलने पर दज़ लिए गए इसलिए अब सुप्रिम कोट ने कहा है कि इस कानून पर अंतरिम रोक लाग जाती है और जब तक इसका कुनर मुल्यांकर नहीं कर लिया जाता तब तक इसके ख इसके जो प्रकार है यह चार प्रकार कांटिरिया है शिगेला बॉडी और इस टे रिया इसके लच्छन क्या है यह भोजन और पानी से होता है और दूशित पानी से इस्ञान करने रोगी के मलमूत के प्रत्यच या प्रत्यत संपर्क म्यान में से होता है लचन क्या है अधिकास रोगी में दस्त कभी कभी खून दस्त में खून आता है प्रेट में अभी तो कुछ नहीं है लेकिन वह यह कि लगाता रहां दोया जाए जैसे 70 परसंट तक इसकी बिमारी से बचा जा सकता है तो सब्सक्राइब करने कारण होता है यह कहां पाया गया क कि यह फूड परड़निंग में सिग्रेला नामे बुक्किरिया पाया गया अगरी इंफॉर्मिशन क्या है राष्टी उपलब्दी सर्विच्षड 2021 रिपोर्ट तो यह पचीस मईए 2022 को पचीस मईए इस स्कूली शिच्छा और सच्छा बिभाग शिक्षामंत्राले ने यह राष्टी उपलब्दी सर्विच्षड 2012 की रिपोर्ट जारी शाया जारी के जाती है इस प्रति तीसरी से पाच्वे कच्छा के लिए मतलब करके रिपोर्ट जारी की गई है आठमी पकच्छा के लि तक के लिए मतलब तीसरी पाच्वी तक फिर शटी से आठी तक और दस्वी तक फिर बात में नौई दस्वी के जो छात रहे उनके लिए यह रिपोर्ट उनको मतलब के मानक बनाके उनका अध्यन किया गया उसी के आधार पर जारी की जाती इसमें यह बताया गया कि 80 पर संट है और घर से सीखने को बोज मनते हैं मतलब कि ऑनलाइन जो सीखना है उसको इन्होंने बोज मना 45 पर संट ने क्या बोला कि घर से सीखना आनन दायक है 38 पर संट है घर में पढ़ाई में कटनाई का सामना करें 24 पर संट के पास डिवाइड नहीं है इसमें यह भी बताए गया लेकिन बीचान को मुझान को इस तरह की जुसें को पिछाति एक जो जो पासी हो Vallahi ale अगली information क्या है एक information दोस्तों कि सुप्रीम कोटने से वरकर को पेसे की रूप में मानता दे तो अब सुप्रीम कोटने 25 मई को क्या कर दिया कि सुप्रीम कोटने से छूट गी दोस्तों आकडों में मतलब सूखा रिपोर्ट कि सूखा रिपोर्ट 2022 यह किसके द्वारा जारी की गई यह जो यूएन सी सीडी की का जो पंदरहावा सम्मेलन हुआ तो यूनाइट नेशन कर्वेंशन और जो कामबैट डिजर्टिफिकेशन है अभी समय है इसकी पंदरहावी जो रिपोर्ट है पंदरहावा जो सम्मेलन हुआ कॉप 15 यह आबिद जान कोटे डिवाईरो में वहां हुआ कोटे डि आईवरी में यहां पे हुआ तो इसने एक अपनी जो सूखा रिपोर्ट जारी की इसका जो आप इन नंबर्स नंबर्स रिपोर्ट जो जारी की इसमें यह बतायागा कि हमारे परस्तर की तंत्रपास सूखे के प्रभाव पर जो सूखे का प्रभाव है उसी के आंकड़े इसमें बतायागी कि 2000 के बाद से दुनिया भर में सूखे की संक्या और आवदी में 39% तक क पहुच जाएगे अगर यहां तक पहुच जाती है तो सूखे का नुक्सान आज की इसतर से पांच गुना अधिक हो जाएगा भारत भी बारत की कई हिस्ते उस सूखे की चपिट में आएंगे तो यह जो सूखा की जो डॉट इनमस रिपोर्ट 2022 थी यह किसके दौर जारी कि इसका जो पंद्रहावा समकॉप 15 जो सम्मेलन हुआ यह कहा हुआ अबित जान कोटे डिया इसी में यह सूखा रिपोर्ट 2022 जारी कि इसमें यह बता है कि 2022 के बाद दुनिया भर में सूखे की संख्या और और अवाधी में 29 परसंट की बिद्ध हुई है अगरी इन फॉर्मे के जीविट सेनिकों को सम्मानित किया गया तो यह जो मई 2022 को जो ऑपरेशन दुद्धी पहले हुआ था उनीच सो बानबे में 1989-1992 के बीच में उसमें जो जीवत बचे लोग थे असम राइफल्स के इसा बिदार पदम बहुद्ध शेत्रू के नित्रों में दुदी कूप बड़ा जम्मू कस्मिर में असम राइफल्स की साथी बटालियन के पंदर सेनिकों के एक दल ने पांच मई उनिस दुद्ध के लोग थे अभियान के बाद जो जीवत बचे लोग थे उनीको सम्मानित किया गया उस अभियान का क्या नाम था दोस्ताओं आपरेशन दुद् एक मही 2022 को चतिस गड़के सीयं भुपेंद्र भुपेश भगेल ने मुख्मंत्र मितान योजना का सुबारम किया इस योजना के ताथ बुजूर्गों दिव्यांगों निरच्च्छों को घर बैठे आसानी से सोब प्रकार की सेवाई मिल सकेंगी इस इसमें है कि दूस्तो करना इन सब चीच के लिए मुख्मंत्र मितान योजना जाड़ी की गई है नागरी मितान से नंबर 14500 से संपर कर सकते हैं और इनको मतलब कि किसी विभाग से आप सुचना मंगते हैं या आपके लिए इन सब की जरूवत है तो आपको इस मितान योजना के ताहत जो जैसे न बुख्मंत्र मितान योजना बनाएं इस जोजना कि ताहब बुजोर्गों दिव्यांगों निरच्कों को घर बेटे आसानी से स्वप्रकर करके सेवाए मिल सकी कि अगली इनफर्मेशन क्या है 200 प्रेसस वतनता सुचकांग वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स तो वर्ल् नाम है reporters sense frontier जिसका इंग्लिस नाम क्या होता है reporters without border इसके दोलह यह जारी कि जाती है 180 देशों के रिपोर्ट जारी की गई इसमें पहला स्थान नार्वे को मिला जिसका इसकोर बांगे 0.65 है सिकेंड इस्थान दर्मार को मिला भारत का स्थान एक्सक्षाइं है इसका स्कोर करता है फूर्टीवन पिछले साथ मतब इस बाद दौजार वाईस में भारत का स्थान कौन सा है 150 ऑच्छा नहीं है पहला अगली इंफ्रमेशन है सब्सक्राइब को चीन के जिंजियांग प्रांट की राधदानी में हंग जो प्रस्तावित था मतलब कि जो इस एक रहे इनका अगली इंफॉर्मेशन दोस्तों क्वाड सिकर सम्मेलन टोक्यों में संपन तो चार देसों का जो क्वाड होता है विडियों के लिए इस अपने पिछले वीडियों में बता चुका कि वेते सकते हैं तो सबस्ते हैं यह दोसरा चीछा सिकर सब्सक्राइब वाला यह दूसरा सिखल सम्मेलन था जबकि दो सिखल सम्मेलन को रोना के चलते ऑनलाइन संपन्न हुए थे चौथा सम्मेलन था इसमें जो भाग को से लोग लिए तो यह प्रहान मंत्री मोदी जो इंडिया की तरफ से बाइडन USA की तरफ से एंथनी अल्बनीज यह अश्टि और समग्द हिंद प्रसांद शेत्र को पुशान मिला है इस पूरे शेत्र में सांती इस्तेता सम्रिद्धी सुलिषित हो रही है हम सभी का साजा उद्देश भी यह ही है और किस बादे में बन दिया गया कि जो क्वाड है यह जो यूनाइटे नेशन के जो लॉज होते है य वीच में डिपच्षी वार्ता संपन होए है इसमें भारत और यूसे के बीच में इंसेंटीव एग्रीमेंट पर हस्ताचर किया गया तो भारत अमेरिका के बीच में निवेश परोस्तान संद्वाइब अब इस समझोते के तत्त होगा क्या दूस्तों अमेरिका का जो डिवलाप्मेंट फाइनस कॉर्पोरेशन दीफ्सी ह इन में पैसा लगा सकता है तो इसी भी 24 मए को ही भारत और जापान के बीच में भी दिपच्ची वारता होगी तो इसमें क्या-क्या बाते होई तो दिपच्ची सुरच्चा और अगे बढाने के लिए अगली दू प्लस तो मंत्री इस्तरी बाटेक्सिक जापान में आजु कि अब दोनों नेताओं ने मुंबई अहम्दाबाद जो मुंबई अहम्दाबाद हाई स्पीड प्रयोजना के कार्योंकर में कोई प्रगिती की भी चाचा की सेमिकंड़क्टर्स यह ब्योंड 5G इन सब चीजों पर भी चाचा की गई यहाँ और अस्टिल्या के साथ क्या क अच्छे हो जा इन सब बातों पर चाचा होई तो आश्टिली के जो नए पीम बने हैं आपको याद रखना है नए पीम 31 पीम बने हैं लेबर पार्टी के इन्थनी अल्बनीज अब अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं दोस्तों मंकी पॉक्स के बारे में एक काफी नूज में हैं मंकी पॉक्स तो इसमें अभी भारत में भी चार मामले पाए गया और लेटेस्ट अभी दिल्ली में मामला पाया गया तो मंकी पॉक्स युनाटिट किंगडम स्पेन ॉक्स पॉक्स बा या वायरस पॉक्सी राइडी परिवार के और फॉक्स बारे से संबनुदत है वायरस इसकी पहचान इसमें बंद्रों में की गया तो सबसे पहला मामला कहा है डिमोक्रिक रिपप्लिक अप कंगो में 1970 में मंकीवाइस की पहचान सबसे पहले का हुई 1988 अभी यह मंकीवाइस वायरस भारत तक में अपने परपस आ चुका है 200 से ज्याद आधिक मामले तो इन देशों में तब मई 2022 में ही आ गए थे और अभी ज कि पाक्स आपकर बुखार दाने और गाट के जरी उबरता है और इससे कई प्रकार की च्विस्ता पैदा हो सकती है यह अपने या बहुत ज्यादा खतरनाक नहीं लेकिन यह बहुत सारी जो जटिलता है वो पैदा कर सकता है यह बीमारी जो है संक्रिमित जान्वा से मनुसम हो सकते हैं कि अगली इंफोर्मेशन है राष्टपती स्री रामनात कुमिंद की जमाइका तथा सेंट विंसेट वा ग्रेनाडीस की यात्रा तो हमको बसे मोटा-मोटा याद रखना कि पंदा से किस मईड वजर बाइस को भारते जो राष्टपती है रामनात कुमिंद इन्हों तो खेल के मागने में बहुत आगए है इसमें कोविन ने का कि भारत को इन जमाइका से जरूरत है तो राजनाइक संबंदु के स्थापना की सथभी वर्षगाट को चिन्नित करने के लिए कि इक सड़क का नाम डाक्टर वी आर्ट अंबेटकर के नाम पर अंबेटकर एवि अगर आप से सवाल पूचेता है तो उसका जमेका होगा अगला जो कंटी जहां बाहर के राष्ट्रपती के वह है सिंट विंसेट वा ग्रेंडी इस इसकी कैप्टिल क्या है किंग्स टाउन यहां पर जो काल्डर रोड है इसका नाम बदल के इंडिया ड्राइव कर दिया ग प्रोजेक्ट के पूरा दर्माड़ के लिए सब्सक्राइव के अपन पर हस्ता चर गिया बस हमारे लिए इतना ही इंपोर्टेंट है कि 15-21 माई को भारत के राष्ट्रपती इन दोने देसों के यात्र पर गए यहां पर यहां पर यह मेंन में काम होए अगली जा जोगे देनी के चंसलर कोने उलाव सोल्स यहां पर एकित मुद्व पर चाचा होगी जो छठा इंडिया जर्मनी इंटर गोर्मेंटल कॉंसुलेशन है चाट भारती जन्मनी अंतरजास्ती विचार भिमासाइव कॉंसुलें कॉंसुल्टेशन है कंसल्टेशन है इस पर दोनों मतलब कि इसका नाम है इस इंडिया जर्मन इंटर गोर्मेंटल कॉंसुलेशन इस पर चर्चा की गई इसकी अधर्चता किसने की प्याम मोदी बार सुर्स दोनों ने मिलके कि यह आई सी जी है क्या दोस्तों आइसी जी अंतर सभ्सकारी विचार विवास दिपच्छ देश से बारी बारी करते हैं भारत और जर्मनी की इस विवस्ता की सुरुवाद 2011 में हुई थी तो एक ऐसी विवस्ता है जो जर्मनी की आई जी सी जिसके अताहत वक्त अपने कुछ मित देश हैं उन्हीं के साथ करता है उन्हीं के साथ यह प्योर्टी से व्यापार या अग्या जो देश से देर मार के यहां की आत्रा तीन माई को पियम कोपिन हगन पहुचे वारता में दोनों पच्छों है ग्रीन इस्टेटी पाटन से अच्छे उर्जा स्वास्त पत्तन नौ वहान इन सब मुद्दों पे जल्प्रबंदन इन सब्दों पे चचागी कोपिन पे निए तर्फ जो इसमें जो और देश जैसे नार्वे फिनलेंड शुड्यन और आइसलेंड इन सब देशों से भी प्रियम मोदी ने अलग अलग से बाते की तो हमको यह यह यातक ना है कि इन सब जो देश है जो यह सकंडिनेवियन कंट्री है इनके पी एम के नाम यातर अगला देश है फ्रांस चार माई को यहां के जो राष्ट्रपति इमैनल मक्रों है यहां के राष्ट्रपति तो चार में मोदी ने यहां मतलब की फ्रांस की यात्रा की यहां पर इंपोर्टन बाते क्या निकल रहे सामने फ्रांसीजी राष्ट्रपति ने अस्वन सब्सक्राइब की भारत का जो आत्मिर्भत प्रोग्राम है उनकी मोहिम में फ्रांस एक प्रमु साज़ेदार बनेगा अच्छा शेतर बढ़क चलकर स्व कि जो अगली जी सेवन की बैठर होगी वो कहां होगी जर्मनी में नार्वे की पीम को ने जोनास घार फिल्लैंड के पीम को ने सना मारिन सुडेंट की पीम मार्क देलना एंडर्सन आइसलेंड की कर्टीन जैकब्स डाटिर और फ्रांस मतलब अगली जो प्रकिती मैदान मे मोरिस बेकर इनको डाइवर्स की कारवास की सजादी इन्हों किया क्या था जून 2017 में जूट बोलकर सुम को दिवालिया घोसित कर लिया था कि इनके पास यह मतलब की कुछ भी पैसा बचा नहीं है इसलिए इनके पैस पैसे थे सब कुस्ता बैंक बेलेंस था इन्हों सब्सक्रावास की सजादी इनको अगली इन्फॉर्मिशन क्या है पीयम मोदी की नेपाल यात्रा July मईhouse 2022 को नेबाल के प्धान मत्री सीरे मोदी ने नेपाल की आधिकारी की यात्र थी यात्रा की और प्टातां में बुद्र के जन्म स्थी बुद्र का जन्मस्ता लंबनी है इंटेनल conspiracy center and meditation hall में आयरे ऑग जो पचीस सो चाचटवें जिनती समहार हुँआ हव 9-inté हल बुद्ध की जम ने तो यहींपर एक चैन सिन पमरी मैं रेखिंगा लुंबनी मठ चत chap और है से संक्री निर्माड के लिए मिसली कना कर दाब है कि है इसरह निर्माड कोन कर रहा इसका अंतराष्टी बहुत संग जो आई भीशी नई दिल्ली में है इस्थित्य वह इसका निर्माड कर रहा और इंफॉर्मेशन क्या है इसमें भारत और निपाल के बीच में च्छेब समझोतों पर समझोतों ग्यापन पर हस्ता चलिए इसमें तीन समझोतों कोन से लुंबनी बहुत विश्वध्याल है जो निपाल की के विकास कार्यानन में भी भारत और नेपाल के बीच में अगली इंफॉर्मेशन क्या है अगरे इंफॉर्मेशन नाटो की सदस्ता ही तो आवेधन तो 18 में 2022 को फिल्लाइंड और सुड़न ने नाटो की सदस्ता के लिए अपने औचारिक आवेधन ब्रुसेल्स बिल्जियम की राजदानी इस्तित जो नाटो का मुख्याला है कहां इस्तित है ब्रुसेल्स के बेल नाटो कैसे सब्सक्राइब करने के सब्सक्राणी के सब्सक्राइब तो यह देखते हैं तब ही यह देश नाटो के सदस्ता बॉस्त बन पाएंगे अब देख लेते हैं थोड़ा सा दोस्तों नाटो के भी से में तो नाटो का फुल फॉर्म क्या दोस्तों नौट एट्लैंटिक टिटी और्गनाइजेशन या एक इंटर गुर्मेंटल मिलिट्री अलियंस है बिट्विन सब्सक्राइब करता है कि अगर किसी देश को पर हमला होता है तो यह उन पर कलेक्टिव रूप से हमला मान जाएगा और सभी देशों के जिम्मेदारी होगी कि उस देश की रच्छा की जाए इसका फॉर्मेशन का हुआ था चार अप्राइल 1949 को इसका फॉर्मेशन हो इसके हे सार के जो कंट्री थे उसके जो सदस्देश थे उन्होंने अपना मिलिट्री जो एलियंस मनाया था उसको वार्षा प्रैक्टि कहा जाता है दोस्तों देख लिए अगली इंफॉर्मेशन क्या है प्रधान मंत्री मोधी की जापान यात्रा तो 22 मैं 2022 को नए दिले से प्रधा जो सराना भी की यहीं पर भारती समदा को भारत चलो भारत से जड़ो भारत चलो अब्यान में सामिल होने तता आगे बढ़ने के लिए उन्होंने प्रेद किया यही पर मोधी जी ने जापानी उद्दमियों के एक बिजनेस राउंट टेबल की अध्यच्टा की जिसमें जा कंपनियों के माली हैं उनसे बात की और यहां पर जो तेरा देशों के इंडो पैस्पिक एकॉनियों फ्रेम फ्रेमवर्वर्ड फॉस्परिटी एफ इसके संवारम संबदी तारकम में भी मोधी जी ने भाग लिया अगली इंफर्मेशन क्या है दोस्तों की जो में फोप्स म इनकी कमाई 121 मिलियन डॉलर है तीसे नंबर को ने किस्टियान रोनाल्डो जो पूर्टगाल के एक फुर्वाल के लिए इनकी कमाई के कितनी एक सूपन्दा मिलियन डॉलर तो सबसे पहले इस्तां पे कमाई करने वाली खिलाडी कौन से हैं लियोनल मेसी आजिंटीना के फ वाडी मन्त्राले के लिपोर्ट है तो 20 मैं 2022 को बिदेशी प्रतिच निवेश के इसमें बताया कि जो 83.5 बिजन डॉलर का निवेस भारत में 2021 में हुआ जो अब तक सरवोचिस तरह है अब यह देख लेते मैक्सिमम एफडीयाई जो भारत में आता है कहां से आता है तो मैक् सब्सक्राइब करता है तो कंप्यूटर सब्सक्राइब करता है महाराज सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है तो पिछले वस्ट से इसमें 60% की अगली इंफर्मिशन क्या है वर्ड एकॉन्मी फोरम डावोस में संपन तो 22-26 मई 2022 को सुटिजन लेंड में दावोस में बारत की कम से कम सब्सक्राइब यहां पर गए थे तो दुनिया वरेके 2000 से आधिक लोगों ने यहां पर भाग लिया था सब्सक्राइब यहीं पर होती है सुटिजन के दावोस में अगली इंफॉर्मिशन क्या है पहली पहला खाद उत्कृष्टता केंद्र ग्यारा मई 2022 को नए दिल्ली में मिनिस्टर जो मिनिस्टर हमारे स्केंदी सूच मिलगों मद्यम उद्दम मंत्र जो नाराय राड़े है सब्सक्राइब करने के लिए की इंफर्मिशन क्या है खाद मुद्र इस्पिति में भारी वृषद के के चलते गियाघों के तीम्छान उप्रति देशं के बिद्र, उन्हीं को निर्याद के वन्यद लागों सबसे बड़ा उत्पादक और साथ ही यहां पर बहुत ज्यादा उचाल आया इस कदम की जी सेवन आश्टों ने भी निंदा किया था तो 2022-2023 में भारत के जो निर्यात का जो लच्छ था वो कितना था एक करोंटन लेकिन अभारत ने अभी प्रदिबंद लगा दिया तेरह अगली इंफॉर्मेशन है कि विद्यों से संप्रेशित धन प्राप्तियों में भारत का पहला इस्थान बरकरार 11 में 2022 को विभिन देशों के लिए इस संबंद में विस्तित आकड़े 20 सुभाइं की जो रिपोर्ट आती है माइग्रेशन और डेवलप्मेंट ब्रीफ रिप मतलब की भारत का इस्थान पहला बना हुआ है तो संप्रेशित धन प्राप्तियों के मामने भारत का है पहला एक इनन प्रप्र करना विडरेशन के लिए अगरी इनफॉर्मेशन है ड्री रूपैस के लिए रूपए 30307 क्रोन लाबान सरकार को हस्तान तलिच के गए के लिए 30307 करोन का लाबांस सरकार को सबसे कम है तो अब तक लाबांस की या राशी बिगत दस वसों में सबसे कम है अब यह कहां से होती है अब यह को आई का प्रमुक जरिया जो है सरकारी बांड तथा बिजेस मार्केटिंग में फारवर डेंवं बॉंड ट्रेडिंग तो उन सब चीजों से पैसा आता है तो आरब याई उस चीज का लाबांस सरकार को दिया तो साल बन में जो इस बाल ने ल जो दो चलती जो मैं डाक के चलती टी इसको फिर से चाल में और यह लेकार है आप 1-2 कारि ने जीता पी इफ आई पुरसकार तो तेरह मई 2022 को न्यामक विखास प्रादिकर्ण जो PFRDA है इसने करनाटक बिकास बैंक ने करनाटक बिकास गामिट बैंक ने PFRDA का ये पुरसकार 6 स्टेवों में जीत लिया है अगली कि पन्म गायनो वेदा की ब्रांड इस किसी पन्म को बनाए गया जापन के म्यूजी ए्पक्त को मिली लिडिक सीटी से में साकक ख़लने की मंजूरी तो जापान का जो एक प्रेंगा है इसको 26 माई 2022 को गुजरात के गिफ्ट सिटी है इसमें अपनी साखा खोलने की अन्मती प्राप्त हो गई है भारत में इसकी च्छटी साखा है वरतबान में मुंबई उसके बाद दिली चिन्दी बंगलूरी और निम्राना में इसके साखाए है तो गिफ्ट सिटी में इसको इसको गया कुट पर्शंच जिनका निधन हो गया है उनके में देख लेक्षण दोश्ट थे विस्ट वेकिन ह्ट राष्ट पती है क्या नाम है है सेख लीफा बिफय जए ल् ल्याष्ट पती थे 63 मं इंका निधन हो गया दो बिन जायद अलनान ये युए के दाश्ट्रपती थे इनका निदन हो चुगा है स्यूकुमार वर्मा ये संतूर वादक थे पद्म भूशना सम्मानी थे इनका निदन हो गया आगे इंफॉर्मेशन जिल बर बर्ग जिल बर बर ये संगीत के डिस्को थेक्स के जनक माने जाते सुपर हेट गाय का हरेशन के इनका निदन हो गया मोदी सिठमी नधन निलकणी इनके दिल बुख है इनकी बुख है इसकी लिविंग माउंटेन किसकी लुखाया मिला सिरी की मुखाया टूद रिस्ट एं आटो बैयुग्राफी यह किसकी है इसके बुखाय विछवनात की कि इंदिया वे इस्ट्टी वर वर्ल्सॉटार की बूखाया फोलिटिकल पावर अगली बुक कुन सी है यह किसकी बुक है दोस्तों पुलिस रिफॉर्म इंडिया किसकी बुक है यह पूर आईपियस ने प्रकासिंग यह उनकी बुक है तो आपको यह इंपर्टन बुक याद रखनी है सब्सक्राइब बुक है यह प्रकासिंग है यह पूराइपस्ट इनकी इस महीने के जो में पांश्मेंट है उसके मिसम्यись देख लेते हैं ए इंडिया के ए एंडिया के नयak Turn र दिया के नए चीलार कमें हैं इटीजिव और फुम क्मार वह today को सुछ को कॉर्व और यूड़र यशिक कॉमट्व दिल्ली चर्वह इसे। CBDT जो केंदरी प्रत्य चकर बोर्ड है इसके चेयर परसंट कौन बढ़ी है इनको अत्रिक्ति प्रभार्द दिया गए संगीता सिंग को भारती उद्धु परिशंग के अद्धिक परिशंग के मौदिक में किसकी नियुकती हुए है? यह बिटेस में भारती मूर की सिचाविद है इनको बैंक आफ इल्लाड के मोदिक परिशंग को है? अब पुरसकार के भी से देख लेते हैं इसमें महीने के इंपॉर्टन पुलिजर पुरसकार 2022 यूसे के जो कुलंबिया भी सुविद्वाले हैं इसके द्वारा पत्रकारता साहित ड्रामा वासंगीत आज शेतों में 2022 के लिए पुलिजर पुरसकार की घोश्रा की गई हमको के इसका उन सेवा पुबलिक सर्विस पुरसकार है वह किसको मिला वासिंगटन पोष्ट को अगरी इंफरमिशन द्वी ये चो का ग्लोबल है लिडिर सभी इक टिविस्ट इट्रूशल हमें अप्टिवेस्ट कुष चैजट करता है इनको गो आए आप अगला पुरसकार को न सब्सक्राइब द्यानियाता है कि तेडिया जाता है उसता अंग्रेजी अनुप सेंडुर इंसों के लिए इनको अंतराष्टी बुकर पुरसकार मिला और यह पुरसकार पचास दर पौंड पर दिया गया इनको यह राशी इन्होंने आधी-आधी जो अन्वादक होता है और जो उरिजिनल लाइटर होता है उसके बीच में बाट दी आती है अर्यां बुकर पुरसकार वासिकर उसके पुस्तक को प्रदान किया जाता है जिसका अंग्रेजी में अनुआध किया गया हो यह यूके आयालेंड में प्रकासित की गई हो तो यह बीधिया अगला जो अग्ला वाड वाड वजूद्ध फिल्म महुश्व 2022 ईक पच्छतरवा क कहां पे हुआ फ्रांस में 17-28 माई को जो कान फिल्म महुस्ता हुआ यह कहां पर आजूत हुआ इस महुस्ता होता है इस महुस्ता में भारत को कंट्री आफ आनर का दाजय मिला गया और जो जूरी बनाए गई इसमें आवाड बाटने के लिए उसमें दीवका पादुकों में सिंधिया रोसं जवेगं इसको कहा जाता तो और सिसका नोबल किसको कहा जाता है विद तो फुकाद परसकार को यह किसको दिया गया गया है यह सिंद्रिया रोसिंजबेक को दिया गया यह पुरसकार एक अंतराष्टी पुरसकार है जो उन लोगों को दिया जाता है जिन्हों दुन्या में भोजन की गुणवत्ता मात्रा या उपलवृता में सुधार करके मानव विकास में योगदान दिया हो अगला वाड देखते ह इसमें बहुत सारी आवर्ड दिये गए तो लेकिन जो एक विजिता हुआ उसमें वेस्ट जो फ्रेंड फॉर इवर इसका विजिता को ने बेस्ट फ्रेंड फ्रेंड फॉर यह है क्या यह दूर दरसन पर पालतु जानों की देख देख पर अदायत एक विपसीज है इसको इन बी अवर्ड दोहजार एकिस से नवाज अगया कि खेल कूट के भी सेम जान लेते हैं पूर्सों की पांच हजार मीटर की दोड़ में बहादूर प्रसाद द्वारा तीस वस्पूर उनिस सो बांबे में बनाएगा रिकार्ड आश्टी रिकार्ड अविनास सांबले ने साथ में 2022 को लंबी दूरी के दावक अविनास साल्बे ने साबले ने अमेरिका में सांजुवान में एक एथलेटिक मिट में 5000 मिटर की दोड़ में 13 मिनट 25.65 सिकंड में पूरी करके इस परदा में नया रिकार्ड इस्तापित कर दिया गया है तो भारत के जो रिकार्ड था में नया रिकार्ड तो यूपी की अनुराणी ने जम्षेद पूर्थ में फूर्थ इंडियन ओपें जविलीन थो प्रत्योगता में 63.82 मीटर दूरी का भाला फिका जो जेविलीन थो में एक नया रिकार्ड है महिलाओ का T20 चैलेंज कब 2020 जो आइपल की तर्च पर होता है इसको किस ने जीता आइपल सूपर नोवा तीसरी बार इसकी बिजिता बनी इसका चौथा संस्क्राण था यह महिलाओं का जो आइपल होता है इसमें चार टीमें बनाए जाती है इसमें तो मनीला फिलिपिन्स में यह संपन होई इसमें पीवी सिंदू को कांस पतक निला भ पुरजवी सेकल के विजिता कौन था ली जीजी या जीजी आ जी मलीशिया के थे इन्होंने जो इंडोनेशियक जोनाटन थे उनको हरा दियाता मियला एकल वी बिजिता कौन ती वांग शी यह चीन की थी इन्होंने यामा गुची अकाने जिनको मतलब हराया और वह सब्सक्राइब करनादा को भारत इसमें चौते इस्तान पर रहा जो तीन पता जीता एक फ्रण दो कांस चोथे इस्तान पर भारत रहा तीन पता जीता जो प्रिस्ट मुक्यबादी चंपियन समय तो निकाथ जरीम नामिन का ये 25 वश्की ते लंगाने की होती है इनों बावन पीजी में फाइ पहली भारत ने इसमें जीता है कुछ आई पील 2022 के में देख लेते हैं तो 26 मार्च सब्सक्राइब का पंदरावा संस्क्रण देश के चार प्रमुक्सारों मुंबाई पुड़े कुलकत्ता और अहमदाबाद में संपन हुआ तो टोटल दस्टी में भाग लिए इसमें लख बने प्लेयर अब दसी जो बने जो एस बटलर जाजस्थान दाल के हैं यह मोस्ट विल्यूबल प्लेयर ऑप दस्रीज बने इसी में जो नरेन मुर्विक क्रिकेट इस्ट्रीम में फाइनल जम उसमें आईप्यल में दुन्या की सबसे बड़ी क्रिक जैसी लांच करने के उसको परकल करें दिया जाता है उसको में जुसको दिया जाता है जो सबसे यहादा बनाता है वह किसने बनाया वह ऑड़्यू में अगला सब्सक्राइब कर दो नहीं सक गेम्स चोबी सप्रेश से टीम में 2022 को सेकंड संसकन जो का आयोजन खेलो इंडिया इनिवर्श्टी गेम का आयोजन कहां पर हुआ बंगलोरु में विजेता कौन थे इसमें जैन चैन डीमट्य टूबी टीम टूबी इसके जीता थे सेकंड नंबर पर कौन थे लवली प्रोफेशनल यूवर्श्टी यूवर्श्टी तो खेले यूटिया यूश्टी गेम्स में पहला स्थान जैन डीमट्य तूबी का इस्थान है और सेकंड गूहाँ यह इंपोर्टेंट एक माई को क्या मनदा जाता अंतराश्टी समिक सीद्स ही थी मई की ती सफ नाय जाता है शोसाराश्ट प्रदेक्चंटuta क्याल ती मैं को मैं को अन्योजное two to दी दो इस चाहल ़्हें में interesting season Yearalts results भी प्ररवावशी थी तीम थी लाइट प्रोट फोलूशं लाइट प्रोडूशन मतलब कही प्र्राश्जी प्रदोश्ण की लिर्फे मैं को लाइट उपरओ और देम सब्सक्राइब Winger कि को मना जाता है इसकी तीम करती लोग शांती प्रगती साल इदारी की सकती 21 मई को 202 और इनवार मेंक्ट इसको खत्म किया अग्ली वीडियो में हम अगस्त महिने के करेंट अफेर के दोखेंगे जिसमें जून महिने के करेंट अफेर होती है धन्य बाद दोस्तों इस वीडियो में हम अगस्त 2022 के करेंट अफेर को देखेंगे तो इसमें जो हमारी सबसे पहली करेंट अफेर की नियूस है तो यह जो अगनी पत यूजना के बारे में चोद़ा जोंको भरती इसना के तीनों अंगों में जवानों के वरती एह ढनी पत नाम के दिस नहीं सुरूँट ऐगी इस जो इसकी हम है इसके जो मुख मुख प्राउधान है वो क्या है हम देख लेते हैं इसमें ये प्राउधान है कि प्रतिवस 46,000 सेनिकों की भरती इस योजना के तहट की जाएगी यह भरती अखिल भारती चैन समिती के तहट की जाएगी एक अखिल भारती चैन समिती बनाई जाएगी और फिर इन चार साल के लिए होगी जो अगनिवीर होगे सुरुवात में इनकी निक्ति चार साल के लिए होगी और इसमें छे महिने का प्रसिचण होगा और 3.5 साल की सेवा दे जाएगी इनका मासिक वेतन कितना होगा तो 30-40,000 ब्थोसाहित होगा और फिर जब यह लोगे जो चार साल की नोकरी के लिए जाएंगे इसमें से बहतर परदर्सन करने वाले जो पचीज परसंट अगनी विर हैं जो उसमें पचीज परसंट अगनी वीर को अगले 15 वर्स के लिए सेना में नीमित किया जाएगा जबकि 75% अगनिवीर हैं मतलब अगर एक लाख अगनिवीर भरती हुए तो उसमें 75,000 अगनिवीर हैं को आकर सक सेवा निदी पैकेज के साथ उनको सेवा निर्वेत कर दिया जाएगा तो इस यह स्कीम क्या है दोस्तों हर साल मतलब वेक राजयों मतरानों की नवसकारी में प्राथ्मीक्ता दिजाएगे और क्या है जिसमें पूर्ष सेनिक कोटे का भीलाद मिलेगा इनको एज क्या रखे गई इनकरी वीरों के भरती की तो 17.5,17 से 21 वर्स की आई के दस्वी बरावी कच्छा मतलब उत्रेड कर चुके हों दस्वी बरावी दस्वी वह बरावी दोनों कच्छा उत्रेड कर चुके हो 17.5,17 से 21 साल की उम्रों महिला पूर्ष इसमें दोनों सामिल है कि महिलाओं की यही मतलब की पूर्स के भी और जो आवस्यक मेडिकल फिजकल स्टेंडर पूरा करके इस सेवा में समलित होना चाहते हैं वह जो आवस्यक मेडिकल स्टेंडर उनको भी पूरा करते हों और 17.5 से 21 से आई हो दस्वी बरावी क्या अच्छा उत्रेड हो चुके हो और अधिकल अन्फिट न चूटी यह सब नहीं दी जाएगी और वर्स 2022-23 के लिए इसी अगनीवीरी स्कीम किता 2022-23 के लिए जो 5200 जो रच्छा बजट होता है हमारा जो 223 के निदाजित है पांच करोण 256 करोण जो बजट है इसमें से जो अभी पिंशन में चला जाता था पैसा वो कितना जाता था तो अब अगर यह पिंशन हटा देते तो इतना बजट जो बचेगा वो दूसरे कामों में यूज होगा जैसे सेना के लिए एक्क्यूपमेंट्स खरीदने में इन सब कामों में यूज होगा तो यह हमारी पूरी कंप्लीट अगनीवीर योजना के विसे हमने जान लिया जो इनफर्मेशन पिछले दी गए थी वो क्या क्या थी जिस दोस्तों प्रदबिंदित करने के लिए गजट अधिसूचना बार आगस्त दो जाड़ी की गई इसमें प्लास्टिक कच्रा प्रबंदन संसोधन नियामावली जिसको प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट अगर प्लास्टिक वाले हैं यह सब काटे चूरी चम्मच यह सारी के सारे प्रदबंदित हो जाएंगे एक सितंबर यह भी नियूज बता चुका हूं एक सितंबर दोहजार इकीस से पहले से ही जो पचार माइक्रॉन के 75 माइक्रोन के जो पनिया होती थी यह मुटाई वाले पॉल्थीन होती है वो पहले से ही बंद 25 माइक्रोन से कम वाले जो मतलब की मुटाई वाले पॉल्थीन थी वो पहले से प्रतिबंदित थी और एक दिसंबर 2022 से 120 माइक्रोन इश-120 Mm से प्लास्टिक पर पूर्ण प्रतिबंद लगा दिया गया है, अगली हमारी निज्स क्या है, National e-governance service delivery assessment 2021, ये इसका दूसरी संस्क्रणा है, पहरा संस्क्रणा जारी चुक था पिछले साल, और ये दूसरा संस्क्रणा है, ये है किस चीच के लिए दूस्तो की नागर केंदरी मंत्रालों की प्रभाव शीलता का आकलन करने के लिए ये रिपोर्ट जारी की गई इस रिपोर्ट का कहा नाम है दोस्तो नेशनल इगवर्णन सर्विस डिलोवरी असेस्मेंट तो इस रिपोर्ट में साथ छेत्रों को कवर किया गया है बेत्र श्रम योग रोजगार इस में पहला स्थान के यूट को इग्री इसको मिला हूई एगली इन्फोर्मीशन है निस्टनल फूड सेफटी इंडेक्स दोहजार बाइस इस्टेट फूड सेफटी इंडेक्स दोहजार बाइस हाँ देखे इस्टेट फूड सेफटी इंडेक्स दोहजार बाइस ये किसके दोहरा जारी किया गया ये साथ जून दोहजार बाइस को जो FSS AI है भारती खाद संद्चन और मानक्स पादिकरण है इसके द्वारा State Food Safety Index 2022 राज खाद सुरच्छा सुस्कांक 2022 जारी किया गए ये पांच मानदन्डों पर आधारित है इन पांच मानदन्डों के आधार पर जो इस्टेट होती है उनको तीन कटेगरी में बाटके सेना क्ता अधिकारता का क्या है उत्ति बड़ सद्धाब ग इसकार उत्टे पांच में लिए उद्धव ठाकरे ने जो सेना के प्रमुक है उन्होंने महाराश से के सियम के पत्सर त्याग पत्त दिया इन्होंने कप त्याग पत्त दिया 29 जून को आपकों सियम बन गए है एक नाश हिंदे सियम बन गए बीजेपी के सहयोग से तो नम देखो इसकी पूरी डेटेल महाराश में सियम ने भाजबा का साथ चोड़का 54 सीट वाली राकपा और 54 सीट वाली कांग्रेस के साथ गड़बंदन करके सरकार का गठन कर लिया और मुक्क्यमंत्री कौन बन गए थे उद्धव ठाकरे उसके बाद क्या हुआ इस गड़बंदन के साथ ही सियम जो बोलते जब देखा गया कि और वो अलग हो गए बोल दे हैं हम ही असली सियुसेनिक है और सियुसेना पार्टी से उन्होंने मतलब की जो उद्धव ठाकरे उनका साथ छोड़ दिया तो फिर जब उद्धव ठाकरे के लिए बोला गया 30 जून को उससे पहले एक दिन पहले ही पार्टी कोई नहीं बनाई है यह अगली इंफोर्मेशन क्या है देखिए अगली इंफोर्मेशन का है राज जाले होसे जमके उद्धेटां हो जाते हैं तो फिर अब 15 राज्यों के उन्हें पन्दरा राज्यों से लिए उसमें भाजबा आठ सीटे जीती और सपा समध्थी जो दल थे वह एक एक सीटे बिहार में पान सीटों के लिए उसमें बाजबा दो सीटे तमिलाड़ू में चेट के लिए चुना हुआ इसी तरीके से अब हम देख लेते हैं चतिस गड़ में औरी सांद पते जिन सब्सक्राव का उस सब्सक्राव को धास पूले के लिए सब्सक्राब का इस सब्सक्राइब करने में हैं यूपliers लिए गया है और दोहजाशबिस में जाकी चेंज होगा देखते हैं आगी चेंज होगा कि बढ़ाया जाएगा जब फिर से जंदकरना होगे उसके अदास सीटों का बटवारा फिस होगा कि नहीं लेकिन अभी तक जो राजसबा की सीटे हैं यूपी में वो कितनी 31 है सारे सी तरीकी से बिहार में जो राजसबा की सीटे कितनी है सोला जोग सबा कितनी सीटे है चालिस हां सब्सक्राइब में लुक सबसेड़ा की सा साथ लोग सब्सक्राइब अगरते बियुके 3 गाज एस परकट जाइन दोप सबसेश भाट द सudi 10 और सबनाट disconnected सä लमज़ाब प्रश्राइक में राजसभा की बारा लोग सब्सक्राइब इस तरह महराष्ट में 19 और 48 जारखन में 6 और 14 एंपी में 11 और 29 और सब्सक्राइब 5 और 10 तो आपको यह सारी चीज़े याद रखने दिए आप पढ़ेंगे कई बार पढ़ेंगे तो आपको याद रखना है अब अगली इंफॉर्मेशन दिखते हैं अगली इंफॉर्मेशन किया दोस्तों विश्व के लगबा 1539 संस्थानों में भारत के 41 संस्थान यह क्यूएस रेंकिंग 233 जारी की गई जो लंदन इस्थित लंदन इस्थित जो क्यूएस एजनसी है क्यूएस के क्या नाम है क्यूआकरली क्यूआकरली साइमंड तो यह इत्तं इत त्च्रेइन और या तुन्य वर्के पूरे पंद्रहंसों में तुन्य तुन्य और जो कि लिए उसमें कीवल तीन भारत के सथान आते हैं जैसे आ या ये इसक्ती बंगलुरू जो है इसका एक सो पच्पनवाइस्थान है आई एक सुबहटे तरवाई स्थान वाई इसमें मतलब कि जो मानक बनाए गए वो क्या मानक बनाए गए इन ही मानकों के आधार पर इन सच्छल संस्थानों को ranking पदान की गए इसमें जो academic reputation है उसको 40% वेटेज दिया गया employer reputation क्या है उसको 10% वेटेज दिया गया citation क्या है citation per faculty citation per faculty इसको किता वेटेज? 20% फाकेलटी च्ट्यक्टे रेश्यू यसको 30%比ेटेज और कि इन इंटरम्सक्राइश Mun….a पहिले अमेज़ इसके उन फॉंड्रड में 25 सैंफंथ सर्थान जो ο छो ऑन फूनुरर्ड में चणानमें um दूसरे स्थान पर इस टेंट फोर्ड यूवर्स्टी जो यूँवसे किये वह तीसरे स्थान पर इस तरह ऑक्सपड चौते स्थान पर हावर्ड पाच्वे स्थान पर है तो पहला स्थान को या दखना है MIT है कि यह complete information हमने लेग ली अब अगली information देखते हैं यूपस्पेस कंपानी के राखट के जरी है संचार हुपघ्रा जीचट 14 का फ्रेंच गुयना से परिछण किया गया है तो तेज जुन 2022 को इसरो के एक नए संचार हुपघ्रा GZ24 का प्रच्छेपण किया गया यह कि için तो किसके द्वारा किया गया है इसका वजन कितना है दोस्तों यह वजन कितना है कि इस लो के 24 के यू बेंड वाली इसु पग्रा का प्रच्चेपड अंत्रिच्छेतों में सुधार के पश्चात इसमें क्या हुआ कि यह इसे द्वारा यह कंपनी है इसके दोरा यह इसरो कापग्रा अद Ó आयल पनाए गया और उसी इसी वीन मतलब की जो European Space Company है उसको भेजा और उसी ने ये जी सेट 14 को मतलब की अंतिरिश में भेजा तो इस उपग्रा की पूरी चमता एनसाइल ने पंदरा वसो के लिए टाटा प्ले को लीज पर दे दी है जी सेट जो 14 है को प्रिथवी की 250 km पेरी जी मतलब सबसे नज़्दीक होती है कच्छा वा ती पैंती जहरा 825 km अपोजी वाली आकार के मतलब जो जो जी ये स्टी ओ जो जी यो सिंक्रोनस ट्रांसफर ओर्डिट है उसमें भेजा गया यहां से इसका नियंता करनाटा के हासन इस तिन मास्टर कंट्रोल फेसल्टी ने अपने हाथों में ले लिया तो इसको कहां भेजा गया दोस्तों इसको जो जी ये स्टी ओ में मतलब जिससे ये प्रिथवी है तो एक बार जो ये उपग्रा होगा एक ये जो ऑर्डिट होती इस पर भेजा गया उपग्रा को और फिर बात भी इसका जो नियंतन है करनाटेक में हासन इस ते जो मास्टर कंट्रोल फेसल्टी उसने अपने हाथों में ले लिया तो ये किस चीज में सहायता करेगा ये उच्छी तरी टेली वीजन में संचार यहों प्रसान सिवायों इस सबसे आमीघ्र आदमी है इनके पास पॉइंण डॉलर की संपत्ति है तो इसमें आपको यए आद रखना के ब्लूंबर बिलिनियर्स इंडेक्स में पहले संगनी का और नवा इस्थान गोता मढानी का अगली इंफोर्मेशन किया सिपरी एर बुक एर बूक रिपोर्ट सब्सक्राइबर जाए व्यक्तिम कैश्ट method है कि अधाय की सब्सक्राइब एंस्चार को अधायर धाया कि आधि भारत बाकिस्टान की पास भा संथ सब्सक्राइबर ऑन चल्टाइब साथ भारत का सिपरी है इसका स्कापना कप की गई है उनिसे स्टाफना की गई है इसका हैट कोड़क ग्लोबल ब्रांड रिपोर्ट दो हजार वैस यह जो Contar Brand, जो 1242 वेल गजलोबल ब्रांड रिपोर्ट के अनुसर भारत की चार कंपनिया, बार्त की चार भारती racis तो जो 100 बड़े ब्रांड हैं दुनिया भर के उसमें केवल बारत की चार कंपणिया सामीन है पहला इस्थान किसका है जो वर्ड लेबल पर एपल के इस्थान है यह इसकी ब्रांड वैलिवल ब्रांड में भारत की चार है पहले इस्थान पर गूगल इस्थान पर अमेजन है बालिका पंचायद यह क्या है दोस्तों 17 जून 2022 को बालिका पंचायद सुरू करने वाला गुजरात देस का पहला राज़े बन गया है तो पहला राज़े कौन सा हो गया बालिका पंचायद सुरू करने वाला गुजरात हो गया है इसमें जो बालिकाए होगी बालिका पंच पर बात की जाती है महिलाओं से लेटेट और यह जो यह चालू किया गया है गुज्रात स्टेट द्वार शुरू किया है अगली इंफॉर्मेशन क्या है पहला लुक्विड लिक्विड मिरा टेली स्कूप तो यह कहां पे खुला गया है उत्राखंड में उत्राखंड के लिक्विड मिरा टेली स्कूप को स्थापित किया गया है इस टेली को मतलब की भागीदार है तो बिकास में भारत बेल जी आम कनाड़ा पोलेंड और उजबेकिस्तान जिससे देश सामिल है इसका पूर्ण पैमाने पर बैग्यानी संचालंद अक्टूबर 2022 में सुरू किया जाएगा मतलब अक्टूबर 2022 में इसका पूर्ण संचालंद शुरू होगा इसका उपयोग करके सुपर नौवा गुर्ट अकर्शन लेंस अंत्रिश मलबे और छुद्र ग्रहों जैसे चडिक या परिवयतन सील वस्नों की पहचान करने में मदद मिलेगी स साथ ही कई आकास गंगा और अन खगोली सोतों का उलोकन करना संबह होगा तो जो पहली लिक्विड मेर टेलिस्कोप है बारत में उत्तरा खंड के दिवस्तली पाड़ी में लगाई गया है यहां टेलिस्कोप खगोल विज्ञान के लिए कमिशन किया जाने वाला दुनिया क पहला लिक्विड मेर टेलिसकोप बन गया है तो यह दुनिया का पहला लिक्विड मेर टेलिसकोप है अगली इंफर्मेशन के लिए अगले पांच वरसों के लिए IPL के मीडिया अधिकार्यों को निलामी की गई है तो 12-14 जून को भारती क्रिकेट कंट्रोल वोड बीसी सी सब्सक्राइब के लिए अपने लीग टूर्णामेंट इंडियन क्रिमियल लीग इसके मीडिया अधिकार्यों के निलामी की गई तो पहले भारती उप महादीप में टीवी अधिकार जो मिले एक पैकेज बूला गया इसको यह किसको मिले डिजनी होट इस्टार को 23,575 क्रो में इसी तरह बिजस में टीव अधिकार जो डीपेकेज है इसको मिला वाइकाम 18 को एक हजार अठावन करोड वाट वाइकाम 18 वाट टाइमस इंटरनेट को मिला यह एक हजार अठावन करोड में तो यह बीसी से जो अगले पांट साल के लिए मेडिका इदकारों के निलामी की गई चार्श रडियो में अगली इंफर्मिशन क्या है राष्टी पुरसकारों के नामांका नहीं तो राष्टी पुरसकार प्रोटल जो है जारी कर दिया गया इसकी एक वेपसाइट गया है कि जो सरकार होती है अपने चेहते लोगों को या उन्हें उसको जो लोग पशंद होते हैं उन्हीं को प्रदान कर देती है तो इसी में पारदर्शिता लाने के लिए वह नाग्रिकों की भागेदारी बढ़ाने के लिए सरकार ने क्या कि एक उटाजी कर दिया गया इसमें एक सरकार ने कहा कि जुर्द मांतारले बढ़ागाब इजन्सिया हैं इनके जो फुरसका दिया जाते हenne इनम में पार दशिता लाने के लिए इक डिजिजिटल पॉर्टेल की इस पौर्टेल में जो आम नाग्रिक हैं वह किसी भी आदमी का मांकन कर सकते हैं और उसक पहले बार हुआ है कि 15 जून 2022 को भारत को DRDO ने सता से सता परमार करने वाली इस इस अगली इप VLSR SAM का सफल परिश्चन तो इसका फुल फॉर्म क्या है वर्टिकल लॉंच सौर्ट रेंज सर्फिस्टु एर मिसाइल ये सता से सता में सता से हवा में मार करने वाली जो वर्टिकल इसका परिश्चन के दिया गया है तो 24 जून को डियाडियो और जो तीनों दियाडियो और नौ से नाम मिलका स्वधेश निर में सता से आकास में कम दूर मया तक मारं करने वाली मिसाइल का परिश्ण किया है मतलब की चांदी पूर के परिशन सी डिया डियों के एक फॉल यह घट है कि जी है कि बतनों कि relação त्रकिलों कहां इनका नाम इद में त्यों सतीष पर इनका और कि अगनी फोर मिसाइल है को अगनी फोर मिसाइल इसका परिछन किया गया है लेकिन अभी तक यह कि नौ से न में target अभ्यास का परिछ्चर किया गया है तो जो high speed expandable target है इसका क्या नाम रखा गया है heat इसका नाम रखा गया भ्यास भ्यास ऑभ्यास एक चोटा बिमान है जो परिछ्चर की जाने वाली मिसाईलों को target बनाना आता है तो य sûर। परिछ्चर क dzi men के Aeronautical Development Establishment द्वारा इसको विक्सित किया जा रहा है यह एक च्छोटा विमान है जो परिछड की जाने वाली मिसाइलों को टार्गिर बनायता है हीट इसका नाम है इसका नाम हीट मतलब की इसका कम्प्लीट ने में इसका नाम जो डिया डिया इसका नाम दिया अभ्यास सफलतापुरों के स्थापित कर दिया गया इस लोग की जो वाडिजी साखा एंसाइन है इसका यह दूसा समत्पित वाडिजिक मुसंता है यह इसे प्रिद्वी की 570 क्लिमिट्र की चाहिवाले लोगर में स्थापित किया गया इन उपक्रा कॉन-कॉन-कॉन-कॉन-कॉन- सब्सक्राइब इसका परिच्छा गया गया अब इंटरनेशनल जो न्यूस है उनकी बिसे में देख लेते हैं ब्रिक्स के बारे में पूरी मतलब की इस्थापना से रिलेटेड है उसकी कहा कहा सम्मेलन कपकप कैसे हुआ यह सारा कुछ मैं पिछली वीडियो में बता चुक सब्सक्राइब इसकी बिकास के लिए एक नए यूग की शुरुवात ये इसकी बिक्स का जोगदावासी का सम्मेलन था इसकी थीम्ति किन कि मुद्धों पर चचा हुई यहां पर ब्यापार आतंकवाद के बिरुद संगज स्वास्थ परंपरागत आज के आपसे स्योग आ जाने का स्वागत गोंटापत्र में किया गया मतलब कि एंडी भी है इसमें चार और देशों को दी जाएगी और इसका चेत्री का भारत में होला जाएगा इसके लिए बात की गई आगला जो बिक्स का सम्मेलन होगा वह कहां होगा शाउट अफरीका में 15 में ब्राजी रसि जंपन संब आओ अध्यू को संपन 7 देश हैं समय्फी से शवत है इसका अनतल आथन स्क्राइजंबन संपन जर्मनी के जूच्जर चं स्क्राइज अन सोल्ट फसीbak 25m में जो स्लास एल्मो है जर्मनी की एक जगह स्लास वहां पर हुआ इस जो सिखर संभेलन में भागी दाथ देशों गुरुप में आजिन्टीना इंडोनेसिया सेनेगल दच्छिन अप्रिका के साथ भारत को भी आमंतित किया गए इसमें भारत को आमंतित किया गया है मतलब की प्रद्वें और बीट ल हेसे चाइना के चाईना की जो औwn बिल्ट वन रोड रोड बिल्ट एंडर डिनीटिव है इसटीन के जवाब विद्वाब में जी सेवन ने क्या च्छे सो बिलियोंड डॉलर की धाचगत प्रियोजनाओं में खर्च करने के लिए दुनिया बर में 600 करोड की मतलब कि धाचगत प्रियोजनाओं में 600 डॉलर की कारेक्टरम की घोष्णा की यहां पर अगला जो जी सेवन होगा फूटी नै प्रेटनम जुबली समारो मनाया गया तो छे फर्वरी निसुबावन को बिटेन की महरानी इलजयाबेद दिती राज्य सिंग्रासन पर आसीन हुई थी दो जून उनिस तिरपन को इनका को इनका कोरोनेशन जाज्याबी से हुआ अब दो जून दो चारबाइस को सत्तर पू मतलब की तो इंडिया का मेंबर है तो वहाँ पर हर जगा जुबली समारो मनाया गया और इसमें के इंफॉर्मेशन है जो पहली समराठ जिन्होंने प्लेटनम जुबने मनाई है तो सबसे ज्यादा दिनों तर शार्षन करने वाली महिला मतलब की शार्षक बंगे हैं इनका क करेंний मतलब की बदल चुके हैं बि techina के पंदर जोड़ामंतियंद की कैल में रहें हैं तो अगली इंफोर्मेशन किया है हंगरी की कसाब को रोषी राषन करोशन का नाम है तोटल में चाहिए पांच अलग अलग जो शेत्र आफरीका एशिया प्रसांद पूरी यूरोप लाइटिन अमेरिका वा करिभियाई शेत्र तथा पश्मी यूरोप हैं इनसे बारी-बारी से ब्यक्तियों का चैन होता है तो इस बार जो यह हंगरी के कसाप करूसी इनका चैन हुआ है अभी तक चाह के वल चार महिलाओं को संयुक्त राष्ट महासंग का महासभा का अध्यच के रूप में अब तक के वल चार महिलाओं को चुना गया है उसमें भारत की एक हैं बीजेल अच्वी पंडित उनिस्तों तेरपन में यह आठवे सत्रहें तो चुनी गई थ माल्टा मोजांपी को सुट्जर लेंड है यह कब से एक जनुरी दो जाटी से एक तिसम्ब दौज़ाइस तक के लिए पांच देश यह भारत आइलेंड कीनिया मैक्स को नार्व है इनका स्थान लेंगे इनका कारेकाल 31 दिसम्ब 2020 को पूरा हो रहा है यह कब से थे एक हो रहा है तो यह भी आप से पूछा जा सकता है याद रखना है और यह पांच जो देश हैं यह इस ताइस हैं यह पांच देश और देश जो मतला दस आइस थाई पांच जो अन जो है है जो 23 तक हर साल के लिए कर दिसम्ब बने देश बारत को बंदे शेते को और यह उससे पहले ही पांच अन जोड़स और दिसम्व गाना और यह है जैसे ही WHY तरीुस तब मतलख dużo एक टाइम पिरिएट पर दस आई स्थाई देस मने रहते हैं अब अगली इंफॉर्मेशन क्या है रच्छा संबंदों के विस्तार है तो बारत की किस देस से वारत हुई तो यह मलेशिया से वारत हुई अगली इंफॉर्मेशन है यूक्रेन वा मल्डोवा यूरोपी संग की सदस्यता है तो सदस देस है यूके उनको ने सहमती दे दिये तो 17 जून को यूरोपी संग की सदस्यता के लिए यूक्रेन वा मल्डोवा के आवेदन को संग की कारकार्णी ने संसुती परदान के जिसका अनुम्दान पेस जून को बुरुषजेल्स में यूरोपी संके सबी देसों ने कर दिया जॉर्जिया ने भी प्रस्तुत किया था लेकिन जॉर्जिया के मामले पर अब कोई निर्णाय नहीं लिया गया है तो मतलब कि यूरूपी संके जो नए सदस्देश बनेंगे यूकेन और माल्डोवा है ये तो मतलब कि इनको बिचार कर लियागा सामती प्रदान कित कर दी गए लेकिन अभी इनको लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा तो यू की जो अधच कोन है उर्सूला वन डे लेता है ये यू की अद्रक्राइब का कर देच ही यू की विच में जाल देते हैं यूरूपी के बारे में तो सक्के 27 योंबर है alive यहां से कोई आ जा सकता है कहीं से कोई समान करें सकता है इक सिंगल मार्केट की तरह से काम करते हैं प्रसाशनिक साजयधारी भी है बहुत तरीकी काउंसल बनाई गए ऑर इस बाड़ी बनाई गए जो इनका मदब देखने करती है इसका उद्भव कब हुआ एक जनवरी लिस्बन समझोता है यू के बारे में कि इसके 27 मेंबर कंट्री है बिटेनिस पर सदसने पॉलिटिकल और एकॉनमिकल यूनियन है इंटर्नल सिंगल मार्केट है प्रसास के दिश्कॉंड भी इसमें मतलब कि बहुत सारी बॉडी बनाई गई है उद्भाव कब हुआ इसका एक दोना सांथ हे इनका नाम था फाडिनांस फ्रिनांड मार्कोस फडिनांड मार्कोस थे उनीके यह बैटे हैं विलिए अनिक्व भागा दिया रहते देश्ट शोट भाग गये थे मैं उसके बादी पान्स साल पहले इनका बहुंग मार्कोस लोटा और इसने सोल मिल्ड़े मा प्रचार किया और फिर जो अपने पार्टी बनाई जिसका नाम पीफपी पार्टी है और उसके बादन से भाग लिया एलेक्शन में 8% मत पाकर यह वहां के राश्टपती बन गए है वहां के राश्टपती निर्वाज चीत हुए तो यह गुस्ताव पिट्रो कहा के राश्ट दिलका रूप दिया और फिर अब यह वांपन्ति निता थे गुस्ताव पिट्रो अभी राश्टपती निर्वाशित हो चुगे आप देखतें अगली इंफॉर्मेशन अगली इंफॉर्मेशन है ग्लोबल लिविबिल्टी इंडेक्स 2022 कि किसके द्वारा जारी किया जाता ह दिलका केकल टूटाल 173, के लिए तो यह जो रैंकिंग का आधार था आधार क्या था अधार ग्लोबल लिविबिल्टी इंडेक्स रैंकिंग का इसमें जो आधार था उसका अधार इस्टिबिल्टी क कुल्चर एंड इंवर्मेंट हेल्थ केयर एजूकेशन और तर सेरों्स जारी के बारत केस्ट में दोशाय सामिल हुए डिली जिसका स्थान एक्सू रायमार्णावा मुंबै जिसका स्थान एक्सांगरा सब्सक्राइब एंदेग्स में वियंक का अग्ली इंफॉरमेशन Global Peace Index 2022 किसके द्वार जारी किया जाता है IEP द्वारा जून 2022 में Sydney इस ते जो इंस्टिटूट कि फॉर एकॉनिक्स और पीस है इसके द्वारा ये Global Peace Index जारी किया जाता है टोटर किते सार है 163 कि मिला इसолнistrated को लास्ट इस्थान कि मिला इस फाने संटा है आइस्टम किसका कि सार Hai पाकिस्तन के वोट 47 अफगाइस्तान लास्ट इसना तो हाई यह तो वंस 73 हो जाएगी इसकी और बाकि भुटान नेपाल चाइना सिलंका बांगलादेस यह हमसे आगे है अगली इंफॉर्मिशन क्या है इन्वार्मेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 तो जून 2022 में जो वर्ल् तो यह वाई प्रदूशन प्रफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत रहा है पिछले वस 180 इस्तान पर इस वार 180 इस्तान पर है भारत तो यह आपको याद रखना है कि भारत में एयर क्वालिटी बहुत खतरना के इस ततर पर तता ग्रीन हाउस जो गैस हैं वो तीजी से बढ़ प्रफॉर्मेंस अंडेक्स में भात्राइस्तान लास्ट है पहले स्थान दिनमार का दूसरा इस्थाल युनार्ट के इंगड़मका अगली इंफॉर्मेशन पावसन वाइरस के बारे में यूएस्यमें इस पेसीज़ की स्पीज़ के संक्रमन से प्रक्रमन पस्पीज है हो गई यह एक स्लैभी वारी सो प्रती के दर फिलता है पहचान इसकी पहले वाग नांटेने Honnerio टेल obligations का मैं अग्सी सैनल गए इस इसनी एपंकितर्ण जिफलते हैं गरी बुखार सेयर इस सब कांट दोरी यही से लच्छन दिखते हैं और कोई इस्पेसल लच्छन नहीं दिखता है इसमें अभी तक इसके कोई विस्ष्ष्ष्ट दवा नहीं है चाइना दोरा यह अब तक सबसे बड़ा है तो चीनी जो बैग्यानिक इससे क्या होगा जो यह बनाया गया वह बैग्यानिक मांचित इसको बनाया इसका यह किस तरीके का मांचित है उच्छ रेजूशन इस्तला के मांचित है मतलब कि इसका रेजूशन बहुत आई है जूम करके आप एक बहुत चोटे-चोटे इसके माइनूट चीन्जों को भी देख सकते हैं 2020 में प्रच्छेपित किया गया जो चांग E5 प्रोजेक्ट है 2020 में प्रच्छेपित किया गया इसका नाम किस पर रगा गया है चंद्रमा पाजात्मक सुचकांग जारी किया गया 2020 को तोटल कि तेरेसों के लिए पहला स्थान किसका डेनमार का भारत का इसका 37 लास्ट इसका विनुजुए लगा यह अर्थभास्ता के निस्पादन आधाय संद्चना सरकारी दचता है उनकारोबाई दचता इन सब कुछी दो को आ जून 2022 सिंगापुर यूए भूटान नेपाल इन सब्सक्राइब भारत की अपना लिया था अब फ्रांस ने भी भारत की यूपीयो रूपी कार्ड को अपना लिया है अगली इंफर्मेशन है WTO का बारहावा मंत्री संब्सक्राइब जिनेवा में संपन तो जून से 12 जून 2022 को ब्यापार यूम निवेस की निगरानी करने के लिए जो करने का जो मतलब की एक संगठन है WTO उसकी मंत्री इस तरी वास्ता जिनेवा में संपन होई हर दो साल में ह जी जारी शूट किसे सब्सड़ी इन सब्सक्राइब पर चाच होई लेकिन सबसे बड़ी जो इसमें सफलता हासिल हो वह सब्सक्राइब नाइंटीन के निर्माड के लिए पांच वास्तों के लिए अस्थाई पर छूट दीगे कि मजिस्ते अब क्या होगा कि जो गरीब द इलावा एन थोजी ओकोंजो इवोला यह कहां कि नाइजीरिया की महिला है यह पहले ऐसी महिला है जो डॉट्यों के अधर्च बनी है डॉट्यों को डॉट्यों को 1947 में 1947 में संपन रहे गाट जन्रल एक्डिमेटर ट्रेड ट्रेट एंट टेरिफ गाट के इस्थान पर लाया गया तो 1947 में जो संपन वह था गाट उसी के इस्थान पर वारता चल दए थी 1986 से 94 के बीच में उसी वारता के दोरान माराकेश समझाओता हुआ तो आप से इस इंफॉर्बेसन पूछी जाती है कि माराकेश समझाओता जो है किस चीज से लेटेड है तो आपको बताना है कि जो ब्यापार में है को ये रिलेटेटि इस उलेटेड इस का है इसको है वन inewa सब्सक्राइब है अब यह हमने की पूरी कंप्यूट इंफॉर्मेशन ले लिए और इंफॉर्मेशन हमारी क्या है दूस्तों फैक्टर ऑफ ऑफ ऑथेंटिकेशन यह च्छोटी से इंफॉर्मेशन है और ने कार्ड प्रिपेट पेमेंट इंस्रूमेंट और यूप आई पर प्रति लेंदेन के लिए अत्रिक्त फैक्टर ऑफ ऑफ ऑथेंटिकेशन के सीमा को 5,000 रुपए से बना कर दिया गए इसका फाइदा क्या हो दोस्तों अब प्रति लेंदेन 15,000 रुपए के बुक्तान के लिए अत्रिक्त प्रमाड़ी करण के आप सकता नहीं होगी अगली अगली इंफर्मेशन है भारत रुस का सबसे बड़ा तेल आप पूर्ति करता बन गया है तो इसने मतलब की ही सौधी अरब को पीछे चोड़ दिया है सबसे बड़ा पूर्ति करता था अब भारत अब यह मतलब सबसे बड़ा पूर्ति करता था अब अन्दन गया रशिया तो में 2012 में लगव 25 मिल्याइन रोसी तेल खरीगा और अब देख लेते बहुत के जो तेल आप पूर्ति करता है उन्हें पहला इस तन किसका इराग का दूसरा सथी अरब करता का असी परसें स्यादा तेल आया थी करता है तो सबसे बड़े बगता कंट्री कोने पहले स्थां पर इंडिया तो सबसे तेल को कुं करता है यह से फिर चाइना फिर इंडिया अगली इंटी साथ का अमेरिका भार्त का सीर् सथ व्लियाथ वां घर बन गया है 2022 मिन अमेरिका चेंघ Iya को पदन गया है दूसरा थैंटर सर्था ज़्या पहे नहीं है को यह पुघ比較 सफ हeft इसको आर्वियाई ने इसका लाइसेंस निलम्बित कर दिया खारण क्या बता है एक टोपोजी कमी है कमाई की छंपता का भाव है इसलिए इसका महिलत जो जो लाइसेंस नाज जाता है यह इंफॉर्मेशन है अगली इनफॉर्मेशन है अओधिक संबल सर्वेश्चर 2020-21 तो इसका क्या मतलब आवधिक संबल सर्वेश्चर पीरियड प्याडिक लेबर फोर्स सर्वेश्चर 2020-21 यह संख्र की युँद कार्यानों मंत्रा दर जारी किया गया इसमें यह बताया गया कि दर है वह घठकर अ कितनी थी मतलब कि उसमें 0.6% की कमी आई है जो 1922 थी उससे 0.6 कम होकर अब रह गई है 4.2% पुरसों में कितनी रहे हैं 4.5% महिलाओं में 3.5% ग्रामील चेर्टों में 3.3% और सारी चेर्टों में 6.7% कितनी है 4.90% रिवर्स रिपोर रेट कितनी है 3.35% सबसे सर्वोच इस्तर पर है अगर हम 2045 के आधार बस को लेके तुलना करें तो तो सबसे सर्वोच इस्तर पर कितना है 14 15.88% और इसी तरह CPI कितनी है अभी 7.04% CPI या जो मुद्रह स्विती है 7.0 के करीब है और WP होल्स प्राइस इंडेक्स जो पर आधार मुद्रह स्विती है 31 वसों के सर्वोच इस्तर पर अभी वह 15.88% है अब देख लिते हैं 2021 के दौरान देश में telephone connection की संक्या में भारी गिरावट आई तो ट्राइड ने आकड़े जारी किये तो अभी लेटेस्ट आकड़े में क्या कहता है यह तो अभी लेटेस्ट आकड़े में क्या कहता है यह टेली फोन टोटल जो है 116.69 करोन है इसमें सहरी जो कनेक्शन है 24 करोन है और ग्रामिट करेंशन हम 52 करोन है तेली देंसिटी यह कितनी है 84.88 है मैक्सिमन तेली देंसिटी कहां पर है दिल्ली में 200 सर्शाट पॉइंट इसमें 138 परसंट के करीब और सबसे कम कहा है बिहार में 22.88 उसके बाद MP में 667 और UP में 267 है तो सबसे जाए तेली दें 25% और UP कि कितनी है 9% अगली इंफॉर्मेशन है हमारी कि भारत पेट्रोलियम के निजी करण की प्रक्रिया फिलहार होगी तो सारवजिनी छेत की जो हमाई तेल विप्रन कंपणी है बीपी सेयल भारत पेट्रोलियम कोर्पोरेशन लिम्टेड में सरकार की जो हिस्सेदारी ह इस प्रक्रिया पर रोक लगा दी है उसने यह कहा कि जो हमारे पास तीन कंपणिया आए थी इसके इन्हों पर सुरवात में रुची दिखाई थी वेदान्ता ग्रूप ने अपोलो मेंजमेंट ने और तिंक टैंक्स ने इसमें बाद में अपोलो ने और तिंक्स टैंक्स न अब मुद्रा इस्विति वा रूस युक्रीन विद्वा का शाया 20 बंक रिपोर्ट में अभी दिखता है मतलब कि इसने यह बताया कि ग्लोबल जो व्रोफ रेट होने चाहिए ग्लोबल लेबल पर यह का हाथ दिसों की उनका पर पर उनका असर अब अभी उनकी ग्रोफ रि इस साल दोजाटेस में सेवन पॉइंट वन रहने का अनुमान होते हैं आप देख लेते हैं जो माई संशिप्त कियां होती है उन से लेटे चीज़ें तो आवार्ट की भी से पहले देख लेते हैं आईपा अवार्ड 2022 जो हुआ यह 222 वा यह अबुधावी में हुआ इसको दिया गया यह खुशी पतियल है इनको दिया गया अब जो इस महीने जो इंपोर्टन लोग है जिनके मित्त हो गई उसके विसिन दिखते हैं तो पहले हैं जो पल्लोन जी मिस्ट्री इनको फिंटम आव बंबे होसका आ जाता है यह एक उद्दोग पती है इनकी मित्त एनकी महीला रिज्यमेंट जो लच्मी जांसी के राण लच्मी बाइच रज्यमेंट ती उसमें सामिल थी तो उनिस तो इने ती अधिर आपन्यों स्वामी इंता एक्सोदो वस्की निर्दिन हो गया विद्ध सुतंता सेंग्राम से नाने थी है इंपोर्टन्ट बुक्स द याद रखना है दा पावर आप दबाइलेट ट्रविल एंड ट्रेम्स इन इलेक्शन ट्रेम्स इन इलेक्शन इसकी बुक है यह हमारे जुस्ट मुख्ष चुनाव थे शुनी लरूब ना उनकी बुक है दा इस्टेगल फॉर पुलिस रिफॉर्म इन इंडिया किसी बुक है लिसें टू यूर हट लंडन इड्वेंचरी किसकी बुक है यह दस्किन बॉंड की बुक है तो यह बुक्स आपको याद रखनी है अब देखते हैं जो इपॉंटेंट एपॉंट्समेंट्स हैं इस महीने के उनके विसे में नितिया के निश्यों कॉन है परमेश्वर अईय सब्सक्राइब के नए निदेशक कौन बन गए हैं कि शसी निवासां यह भारत के हैं सीबुटी डीटी के नए चियर्मेंट कौन है नितिन गुपता शैयूंक तो राष्ट ग्लोबल कामपैक्ट यूए जीसी की द्वारत जल प्रबंदन के लिए ग्लोबल एस्डीजी पा बहुराष्टी सेनब्यास खान क्विस्ट दौजर बाइस यह चैसे उननीस जून को मंगोलिया में संपन हुआ तो बहुराष्टी सेनब्यास था इसका जो उद्देश था प्रतिभागी देशों के बिस सहयोग का विकास करना तर सास्त इसाथ इन देशों के सशस्त बनों क करना है अगला क्या है अंतराष्टी साहित उस्तव कहां पर हुआ है सिमला में हुआ इसमें सोलह सटार जून को दोचार बाइस को हुआ था इसमें देश मिद्देश के 400 से अधिक साहित कर फिल्म कर पत्रकर वा अनवादु को ने इसमें भाग लिया था अगली इंफॉर्म अब महरा अउरंगाबाद का नाम संभाजी नगर तथा उस्मानाबाद का नाम अब धाराशिव अगली इंफॉर्मेशन है बाल्टोप नौसनिक अभ्यास दो आजर बाल्टिक सागर में शुरूब बंदरगार में समप्थ हुआ यह बाल्टोप नौसनिक अभ्यास है अब खेल कूद के बिसे में इसको देख लेता है तो पहली स्फींड एंफॉर्मस्ट साथे जविलिन घ्रमें लिए चोपला की अरिकार्ड उग्रक्रण में धिसको मिला गूजस में 9.7 पूरा नाम भारत के चाहत्तरवे ग्रेंड मास्टर रहे लंगा लगा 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 लोगों ने भारत की तरफ से पहले स्थान पर रोई शर्मा रोई सर्मा जो चार सब्सक्त लगाएं दूसरे सांगे केल दाहुल दो बाल लगाया है इन्होंने और तीसरा सुरेश रहना इन्होंने एक बाल सतक लगा अब यह दीपक जो हुड़्डा है यह बन गया है चौते खिलाड़ी जो अंतराश्टी क्रिकेट में से सन्यास ले लिया तो इनके विसे में जो इंफोर्मिश सब्सक्राइब को मिल चुके हैं 2017 में यह विज्टर लीडिंग वुमेंड क्रिकेटर ऑफ दे एर भी मनी थी अगली इंफ्रमिशन जणजी ट्रोफी 2021-22 MP पहली बार इसका बीजिता बेना है मुंबई प्रिकेट में एक ओर में सरवादिक 29 बनाने जस्पीद बुमरा का बिस्वरिकार्ट तो इन्हों ने जो इस्ट्वर्ट के एक ओर में 29 बनाए इस बालर इंडिया के बाइन ने विजिता कुण बना इसका दच्छल को रिया बना भारत तया नंबर पर इसको कास्ट पर प्र इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है इसका मैच होगे आपको यह तीम की संक्याद रखनी 32 नेक्स्ट जो फीफा होगा करें राफेन लाड़ा निश्पेन के वजिता कुण रहें कैस माहिलाव माहिलाव मोगाव प्रहार और महाराया का दूसरा इस्तान आःका गर्याना का था अवा गूसके में करने के लिए बन गई है जो उसके लिए क्वालिफाइए कर लिया है तो यह कौन बन गई आउने लिखारा बोलट तुर्ली खानों कप यह कहां हुआ कचाकिस्तान के अलमाटी में आई जित हुआ इसमें पहला इस्तान के कौन रहा इरान रहा उसके बाद सिकेंड स्थान पर भारत रहा इंपॉर्टन डेश देख लेते इस महिने के तो एक जून एक जून को क्या मनाया जाता है इसकी तीम क्या था डेडी नेट जीरो पांच ज हुठ सस्केंदेट को नाया जाता है से निर्माड करना करने क एक साजइधारीं को बढ़ा देना ना तो क्यिकांत है। तो याद रखना है। तो यह को याद अगने के इता है कि इस वीडियो में पूरी तरीके से ख्तम नहीं पूर इसके बाहर कुछने के आप इसको download बनेकों परहुटा करनेकन मेगेन होती है ये एक घंटे का वीडियो होता है आप लोग इसको पढ़ लेंगे तो सारी इंफोर्मेशन आपकी कवर हो जाएगी धन्यवाद दोस्तों